हलो बच्चों, कैसे हो बेटा तुम सब लोग, क्या हालशाल हैं आप लोगों के भई, मन्जिल सीरीज में आप सभी का वापस से सौगत है, जल्दी से बताओ एक बार क्या मेरी अवाज तुम लोगों तक पहुंच रही है, बिलकुल क्लियर और वीडियो वगेरा सब बिलकुल awesome है की नहीं है, जल्दी बताओ, हाँ, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, गूड इवनिंग अल फ्यू, गूड इवनिंग, गूड इ indefinite integration हाँ indefinite किया था उसके बाद तुम्हारा calculus जो है खतम भी हो गया काफी सारे बढ़िया बढ़िया chapter सर लोग ने तुम्हें करवाए जिसको बेटा तुम लोग ने I'm sure बढ़िया तरीके से कर लिया होगा comment section दिखाओ ये एक बर हाँ आप कैसे हो सर मैं बिलकुल बढ़िया हूँ बेटा मैं भी बिलकुल बढ़िया हूँ एक दम बढ़िया हूँ तुम बताओ कैसे हो काफी दिनोबाद मिल रहे है हम लोग है ना भई खुब मज़े कर रहे हो तुम लोग आज कल मैं देख रहा हूँ है ना भई विश्वास दिवस में खुब comment section और चारो तरफ हर जगा तुम लोगों ने आग लगाई हुई है लेट ओपी हाँ बेटा तु लेट तो हो गया दो मिनिट लेट आया है तु कोई बात नहीं चल हो जाता है कभी कभी पेपर कैसा गया आज का गाईज अच्छा आज CBSC का पेपर था उसकी बात कर रहे हैं ये बोर्ड का बढ़िया सर बढ़िया बहुत बढ़िया बिटा नाइस तु मीट यू अगें सर अपनी अपनी दशा या दुर दशा जो भी चल रही है जो भी परिशानिया चल रही है या अच्छा लग रहा है जो भी चल रहा है जारा बताओ देखते हैं moderate था सर पेपर अच्छा very nice sir motivation हाँ motivation भी देता हूँ बेटा तुझे अभी अभी देता हूँ motivation भी stressed काफी सारे लोग stress लिख रहे है कुछ लोग chill भी लिख रहे है कुछ लोग chill लिख रहे है relaxed लिख रहे है very good very good हाँ sleepy एक लिख रहा है sleepy वा बेटा वा तु जाके सो ही जा फिर frustrated अरे भाई ऐसा भी करोगे क्या frustration किस बात की है यार हाँ तर basic से पढ़ाना हाँ बेटा बिल्कुल basic से पढ़ाएंगे बिल्कुल basic से पढ़ाएंगे बिल्कुल basic से करेंगे don't worry और basic से बिल्कुल tough level तक लेके जाएंगे chapter यार असान है इसमें कुछ खास है नहीं मुश्किल तुम समझ जाओगे अगर तुमने बिल्कुल भी नहीं पढ़ा हुआ chapter और अगर तुम यह सोच रहे हो कि यार या बोर्ड लेवल भी पढ़ा है school level पढ़ा है और तुमें लग रहा है कि यार क्या जेई का question फोड लूँगा answer है बिल्कुल yes ज्यादा इसमें महनत करने की कोई जरूवत नहीं है 4-5-6 घंटे जितना मैं तुमें कराऊंगा इतने में अगर तुमने कर लिया ढंक से सारी बातें सुन ली समझ ली पुद से कर ली तो उसके बाद बल्ले बल्ले है बिटा जेई का सवाल तो फोड़ी देगा तूँ हाँ हाँ जी जी 3D हाँ 3D भी होगा आज पहले vectors होगा आगे 3D भी करवाऊंगा मैं भी करवाऊंगा don't worry दोनों चीजें कराई जाएंगी आपको गुसा भी आ रहा है सर अरे गुसा क्यों कर रहा है यार भुसा ना कर यार क्यार से रहा है यार कोई बात नहीं हाँ सर थोड़ा motivation दे दो देख यार सबसे बड़ा motivation तो तुझे YouTube पर नहीं मिलेगा सबसे बड़ा motivation तेरे घर पे बैठे हैं तुमारे माबाप सच में ये बात सच है तुम बोलोगे सर ये तो बहुत जादा मतलब आपने तो वैसी बात बोल दी जो बहुत obvious है बट ये fact है वेटा जिसने भी जो भी कोई tough काम बच्चों ने किया है life में including myself अपने माबाप के लिए अगर तुम करोगे तो तुम्हें अंदर से motivation मिलेगी motivation ना देखो एक सच बात अगर तुम्हें बता दूँ motivation कभी बाहर की दुनिया में नहीं ढूंडी जाती अंदर ढूंडी जाती अंदर से पूछो कि तुम्हें क्या चीज motivate करती है बढ़िया करने के लिए life में अगर तुम successful बनना चाते हो तो क्यो दिन बाद बेटा सारा जोश ठंडा हो जाना है ठीक है यह fact है देख life का हाँ यह fact है life का तो मेरे साब से सबसे बड़ी motivation है अपने माबाप के चेहरे पर imagine करो वो खुशी जब तुम बेटा successful बन जाओगे तो वो कितने जादा खुश होंगे और वो priceless है मतलब वो चीज कभी कहीं से खरीद ही नहीं जा सकती नहीं उस बजार में उसका कोई भाव है मोल है ना वो मिलती है तो ऐसी चीज जो आप अपने माबाप को return gift दे सकते हैं बहुत ही बढ़िया और वो भी ऐसी चीज जो तुमारे लिए चाहते हैं तुमारा ही तो फाइदा है उसके अंदर माबाप का कोई फाइदा थोड़ी है अल्टिमेटली तो बेटा तुम ही अच्छी लाइफ जीओगे उन्होंने तो अपनी आदी से जाधा लाइफ निकाल दी बट अगर आप कुछ अच्छा नहीं इन्रोल किया और कहीं बार ऐसा लगने लगता है न हमें इंफिरियोरिटी कॉंपलेक्स आने लगता है कि यार पता नहीं हम तो शायद नहीं कर पाएंगे पता नहीं यार ओफ लाइन कोचिंग में ऐसा क्या बताते हैं लाखो रुपे देखे जो बच्चे जाते हैं वहाँ पे शायद बहुत अच्छी चीज़े बताई जाती होंगी मैं यूट्यूब से पढ़के कैसे कर लूँगा तो ऐसा नहीं सोचना है तुम में कोई कमी नहीं है सारी चीजें बिटा तुमारे पास हैं तो 99 परसेंटाइल बहुत अराम से तुमारी आ सकती है अगर अच्छी तरह से किया है अच्छी तरह से ठीक है बई जी गुड इवनिंग सर गुड इवनिंग बेटा जी गुड इवनिंग थोड़ा लेट हो गया तूपट कोई बात नहीं चला हां तर ब्लीज टीच इन इंगलिश इंगलिश हिंदी देख mix रहेगे क्योंकि यार हमारे साथ सबी हिंदुस्तान के हिंदुस्तान के बच्चे जुड़े हुए हैं कुछ बच्चों को हिंदी में problem हो सकती है कम लोगों को गुड इवनिंग गुरुजी, गुड इवनिंग बेटा जी, गुड इवनिंग, चलिए तो अब मैट्स का बोर्ड एक्जाम सीबिए सीवालों का हो गया है, और अब बेटा, अगले 15-20 दिन, जो भी एक महीना 20-25 दिन बचें हैं, बिलकुल सोच ले यार, 100% अपनी जान गानी हैं, दुबारा से मन्जिल सीरीज को फॉलो कर, जो भी बच्चों का मिस हो गया है, मुझे पता है, बहुत सारे तुम्हारे शुरुआत में जब मन्जिल मुझे याद है, पहले दिन मैंने लिया था, याद करो, फॉस लेक्चर मन्जिल सीरीज का, किस दिन हुआ था, quadratic equations, कितने दिन पहले, उस समय कितने जोश में थे सारे बच्चे, बहुत सारे बच्चे, बहुत सादा जोश में थे, class में भी जोश दिखता था, comment section में भी जोश दिखता था, बीच में कही न कहीं, बहुत सारे बच्चे गायब से हो गए, boards की तैयारियों में लग गए तो अब दुबारा से बिटा तुमारे पास समय है, इन 20 दिन को maximum effort अपना मार के देख, और recordings को देख, कोई दिक्कत नहीं है, live नहीं देख पाया मन्जिल में, तो recordings तो तेरे पास available है ना, महनत करने वाला बन, सब कुछ है, करने वाला बनेगा तो सब कुछ बनेगा, ठीक है मन्जिल सीरीज में आप बिलकुल सब कुछ कर सकते हैं, और मन्जिल से ही मुझे एक बड़ी अच्छी आज, किसी ने मुझे भेजा था message, तो बड़ी अच्छा मुझे लगा, मैंने का आप लोगों को बता दूँ, क्योंकि आप motivation की बात कर रहे हैं, तो एक छोटी सी चायर attempt ही है, कोई बात नी बेटा, पहला attempt ही रख, कोई दिक्कत नहीं है, कोई बात नी, पहले में ही फोड़ दे, पहली बॉल पे चाक का मार, तिरेंदर सेवाग की तरह, ठीक है, हाँ, चलिए, तो भई देखो, कोट क्या है, मन्जिल उन्हें नहीं मिलती, जिनके ख्वाब समझा, तो अभी जग जो मैंने तुछे बात समझाई थी, उसी का एक तरह से समरी है, कि मनजिल उन्हें नहीं मिलती, जिनके सिर्फ खवाब बड़े होते है, मन्जिल उन्हें मिलती है, जो जिद पर अड़े रहते हैं, मतलब, तुमें मन्जिल सीरीज में अगर बीच में शूट भी गई थी, जो बच्चे बेटा इसको पूरा खतम करेंगे, बहुत दिक्कते आएंगी, रात रात बर बैट के देखना, आठ आठ घंटे लगातार पढ़ना, साथ साथ घंटे पढ़ना, बट उसके बाद जिसने ये सारी चीजें कर ली, जो जिद पर अडारा और इ टॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम, उनकी लाइन्स हैं और वहुत ही मोटिवेटिंग लाइन्स हैं, ठीक है भई, 3D होगा क्या सार, नहीं, 3D नहीं होगा आज, आज वेक्टर्स होगा, बस वेक्टर एलजबरा करेंगे, 3D को फिर अराम से डिटेल में करेंगे, ठीक है वेक्टर्स भी बहुत इंट्रस्टिंग है, 3D भी बहुत इंट्रस्टिंग है, दो नहीं बहुत स्कोरिंग है, है ना भई, आज मैंने पूछा भी था जब इस क्लास के लिए शॉट्स डाला था, तो वहाँ पूछा था तुम्हें बहुत सारे बच्चों की कौन सा चैप् अज़ा बट एक्चुली वो असान एंट्सकोरिंग मैंने इंटरसेक्शन पूछा था, तुने ध्यान से सुना नहीं शायद, ठीक है तो असान एंट्सकोरिंग सबसे आदा वेक्टर्स को ही माना जाता है, क्योंकि यह बहुत ही सही में है, तु कहेगा यार यह ऐसे चैप् करते हैं, I hope सभी लोग बिल्कुल फुल एफर्ट, फुल एनर्जी के साथ दुबारा से लग गए हैं, पंजल सीरीज में, और बिल्कुल घबराना रही है बेटा, अभी भी इनफ टाइम है, 20-25 दिन अगर तुने खूब मेहनत कर डाली, क्लेक्शन तेरा अभी भी पाते हैं, बच्चे भी और इससे ज्यादा तुम एक सिटिंग में बैठ पाओगे, और ग्रैस कर पाओगे, 6-7 घंटे में सारी चीजें करा दूँगा, इनफाक छोटा ही लेक्शर है तो, छोटा ही चैप्टर है, अराम से तुमारा हो जाएगा, इसमें सारे कॉनसेप्स, कोई भी कॉनसेप्ट छोडएंगे नहीं, जो नहीं आता, जेही मेनिया इडवांस में वो भी करा दूँगा, ठीक है, हाँ, तर यू आर मैं फेवरेट टीचर, धन्यवाद बेटा, बहुत बहुत धन्यवाद, अच्छा लगता है, जब आप लोग इस तरह से प्यार देते फैंक यू, चलो तो स्टार्ट करेंगे बिटा, वेटेज क्या है सर इसकी तो बिटा देख, दो सवाल तो पक्के हैं, वेक्टर के, वेक्टर के दो सवाल पक्के हैं, 3D के भी, मतलब यह समझ ले, दोनों मिलाके 4 भी आ जाते हैं, वेक्टर 3D मिलाके 3 भी आ जाते हैं, ती इसलिए बोल रहा हूं बहुत स्कोरिंग है यार अगले अगले छे घंटे में तेरे तुने जीरो भी पढ़ रखा है न इचाप्टर तब भी तेरे दो सवाल पक्के हो गए जेई में के अगले दो घंटे अगले छे घंटे के अंदर चलो तो श्टार्ट करेंगे पीटा स्टार्ट करेंगे सबसे पहले देखो अब काफी बाते होगई अब समय आगया है पढ़नेगा ठीक है फुल गिल गया है फुल पίंसिल पेपर नोटबूग लेकर बैठना है ये नहीं कि हावाबा जी बगया वीडियो देख लिया सर पर विश्वास ना करो, बहुत जादा उन्होंने रिड्यूस कर दिया, ऐसी ऐसी चीजे रिड्यूस कर दिया है, जो रिड्यूस हो ही नहीं सकती, ठीक है, प्लेन की बात नहीं कर रहा हूँ, वेक्टर में भी काफी लोगों को ऐसा लगता है, कि सर, स्केलर ट्रिपल प्रोड तुम्हारा बहुत जादा फोकस इस चीज़ पर रहता है, क्या नहीं पढ़ना है, चलो अब ये वाला तो हट गया, ये वाला हट गया, बचा हुआ पढ़ता हूँ, ये ऐसे नहीं होती तयारी, तुम्हें बस अगले 6 गंटे जो बोला जाए, उसको फॉलो कर रहा है, चाह तो बिल्कुल आपको डीटेल में पढ़नी हैं कि एक चीज, मेंस के लिए भी चाहिं आप तयारी कर रहे हैं, सारी चीजें पढ़नी है, एक भी चीज इनमें से नहीं छोड़नी है यही ने जो हटाया है, वो इस में वेक्टर में ऐसा कुछ नहीं है, जो हटाया है, बिल्कुल फिर भी question दे रहे हैं, जो हटाया है, वो भी right, डर लगता है sir, डर के आगे जीत है बेटा, डर मत, अपने उपर confidence रख, चल बेटा, तो start करेंगे, start करेंगे, यह सारी topics आजम करने वाले हैं, और साथ में 2024 के PYQ बीच बीच में भी करेंगे, जैसे की हम कई बार last में करते हैं, इसमें बीच बीच में ही तुम्हें काफी सारे करवा दूँगा, तो सबसे पहले हम types of vector से शुरू कर रहे हैं, देख, null vector क्या होता है, unit vector क्या होता है, इस सब में मैं बोर नहीं करूँगा तुझे, क्योंकि यार यह तो तु फिजिक्स में भी पढ़ चुका है, हजारों बार, ठीक है, I cap क्या होता है, बहुत basic, विल्कुल basic, ABCD vector की तुझे आती है, कि भई, vector होता क्या है, vector की definition क्या है, direction होती है magnitude होता है, unit vector होता है, यह सारी बाते null vector होता है, यह सारी बाते तुम्हें already पता है, ठीक है, हम बात करेंगे खोड़ी सी जो चीज, जिसके उपर सवाल आते है, directly उस चीज के उपर, right, vector law of addition क्या होती है, यह तुम्हें already पता है, right, parallelogram law of addition क्या होती है, यह सारी बाते मैं assume करू कि तुम्हें already आती है क्योंकि तुम 11 से physics में इस चीज को already लगा रहे हूँ ठीक है भई हाँ ठीक है भई चल चल टाट करें फिर नहीं आता सर कोई बात नहीं आता तो मैं बता दूँगा सबसे पहले तो को लीनियर वेक्टर टाइपस ऑफ जो बता रहा हूँ वो सुनता जाते को सब समझ आ जाएगा टेंशन ना ले कुछ आता है नहीं आता कोई बात नहीं को लीनियर वेक्टर देखो भई को लीनियर वेक्टर जैसे को लीनियर पॉइंट्स तुम्हें याद होगा जब जो जो parallel या anti-parallel vectors को collinear बोलते हैं इस तरह के मतलब उनकी direction या तो same है या विलकुल opposite है parallel या anti-parallel ये वाले हो गए parallel ये हो गए anti-parallel तो अगर mathematical definition की बात करोगे तो दो vector जो collinear होते हैं they are parallel to the same line A की line के parallel है वो सारे एक line बना दीजिए या इसके parallel है ये सारे vectors तो such vectors ये A है ये B है ये C है और ये D है ये सारे के सारे क्या है collinear vectors है तो sir collinear का मतलब तो एक के उपर एक होता है तो तुझे देख बिटा ये बात तो पता ही है कि हम vector को उठा के shift कर सकते हैं parallel है तो देख एक के उपर एक भी आ जाएंगे ये सारे vector कैसे हो गए collinear vector के लाएंगे तो collinear vector की definition हो गई क्या ऐसे vector जो same line के parallel है अब mathematically कैसे use कर होगे mathematically अगर B और A parallel है तो B को lambda times A लिख सकते हैं where lambda is any non-zero scalar number all real other than 0 कोई non-zero scalar value है अगर B को lambda times A कर दिया या K times A कुछ भी ले ले तो for example अगर B को मानले 3 times A कर दिया तो clearly A और B parallel हो जाएंगे क्योंकि A अगर ये है तो 3 times से इसके 3 गुना length का हो जाएगा right similarly अगर B को मैंने मानले minus 3 या minus 2 times A कर दिया तो A की double length होगी बट उल्टा हो जाएगा क्योंकि minus का sign आगए anti-parallel एक तरह से बन जाएगा तो बहुत important चीज कि vectors जो है parallel और anti-parallel अगर होंगे तो वो collinear vectors कहलाए जाते है collinear vectors पर सवाल इस साल भी आया है जो 2024 में भी आया है अभी देखते हैं जल्दी से कि कह बहुत ही हलका सा सवाल सिर्फ तुमें collinear में अगर बेटा तुने selective listening करनी है मतलब आदी बाते सुननी है आदी ignore मारनी है वैसे तो करना नीच चाहिए ऐसा बट स्टिल अगर ऐसा करना है तो इतनी बात याद रख ले collinear vector का मतलब b equal to lambda times तो vector collinear होते हैं अगर एक को lambda times the other लेख सकता हूँ हाँ ठीक है भाई जी ए स्केलर multiple of b बिल्कुल सही बात है क्योंकि ये स्केलर नंबर के साथ multiply करा हुआ है बिल्कुल ठीक बात है चलिए सार 11 वाले देख सकते हैं बिल्कुल देख सकता है बेटा बिल्कुल देख सकता है अगर तु पढ़ने में इतना इंट्रस्टेड है बिल्कुल देख सकता है क्योंकि तु सारी कुछ समझ पाएगा coplanar vectors क्या होता है coplanar vectors as the name says vector जो same plane में होंगे coplanar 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 मतलब same planar मतलब plane तो ऐसे vector जो same plane में होंगे coplanar जैसे ये board है ये तेरी screen है mobile की ये क्या है एक plane है एक तरह से एक plane है तो अगर मैंने इसके अंदर कोई भी vector ऐसे ऐसे बना दिये such that ये तीनो के तीनो इसी screen के अंदर है तो ये तीनो vectors को क्या कहेंगे coplanar vectors कहे जाएंगे तो अगर मैंने screen में ही रखे तीनो तो ये तीनों बेटा coplanar vectors है बढ़ अगर एक ऐसे बहार की तरफ आ रहा है तो वो इनके non coplanar एक vector हो गया तो तीन vector अगर coplanar होंगे इसकी condition वैसे आगे पढ़ेंगे इसकी condition हम detail में पढ़ेंगे जब dot cross product हम कर लेंगे ठीक है अब बढ़ तीन vector क्यों बनाए है सर दो क्यों नहीं बनाए है सवाल एक यह आता है कि coplanar में जैसे आपने collinear में तो दो vector बनाए थे बी और ए पहले दो ही बनाए तो दो coplanar होने की condition होती है बढ़ दो coplanar की कोई condition नहीं है तीन की condition होती है actually बढ़ पहले यह समझो कि दो vector के बारे में बात क्यों नहीं कर रहा हूँ क्योंकि वेटा दो vector हमेशा coplanar होते है देख ऐसे सोच points को याद कर 2D geometry में अपने points दो vector collinear की कभी बात करते हैं दो vector तो हमेशा collinear होते हैं दो sorry, दो points तो हमेशा collinear होते हैं हमेशा coplanar होते हैं बहुत बहुत important बात क्या बोली मैंने जैसे 2 points हमेशा collinear होते हैं वैसे ही 2 vector हमेशा coplanar होते हैं 2 vector हमेशा coplanar होते हैं जी विल्कुल कैसे sir, मालो एक मैंने यहां कर दिया और एक बाहर निकाल दिया तब भी एक ना एक plane होगा यह वाला plane होगा जो इन दोनों vectors को contain कर रहा होगा तो 2 vectors अगर कभी भी हैं बिल्कुल यह बात याद कर लो 2 vectors are always coplanar 2 vectors are always coplanar 2 vectors हमेशा same plane में ही होते हैं जैसे 2 points हमेशा collinear होते हैं वैसे ही 2 vectors हमेशा coplanar होते हैं ठीक है, इतनी बात समझ गए तो 3 vectors अगर coplanar हैं 3 vectors को अगर coplanar रखना है 3 vectors अगर coplanar रखनी है तो इसकी condition बन कर आएगी क्या condition होती है सरवो तो देखो, थोड़ा सा आगे का बता देता हूँ जैसे A, B, मालो यह रहे और B का अगर cross लूँ cross product तुम्हें पता है, ऐसे आ जाएगा A cross B, ऐसे board के बहार ऐसे आ जाता है, cross product perpendicular to the board होता है और dot with C, क्योंकि 90 बना रहा है तो A cross B dot C 0 होना चाहिए coplanar की condition आगे आएगी detail में A cross B dot C 0, समझ गए क्यों क्योंकि A cross B perpendicular हो गया और वो perpendicular वापस C तो board में है तो इसका और इसका 90 हैंगल और 90 angle का मतलब dot product 0 यह आगे हम पढ़ेंगे detail में ठीक है, जिने dot cross अभी नहीं आता वो घबराए न, इस चीज की बात हम आगे detail में करेंगे, बट basic dot cross इतना तो सार तुमें आता ही होगा तो अगर 3 vectors coplanar हैं, तो समरी देता हूँ, पूरे इस page की सबसे पहले, अगर को linear है तो B को lambda time से condition है coplanar है, तो 2 तो हमेशा ही coplanar होते हैं 3 coplanar के लिए 1 cross V dot C 0 होता है बस यह चीज तुमें इतनी सी याद रखनी है इस पूरे page के उपर हाँ, सर 10 वाले देख सकते हैं क्या बेटा, तु नर्सरी में है, तब भी देख ले ना दिक्कत तो बस यह है, तुझे तुने थोड़ी बहुत पड़ी होनी चीज यह 11 वी class की physics वगेरा में कहीं ना कहीं basic, हलका, full कासा, क्योंकि बिलकुल ही 0 से नहीं पड़ेंगे, क्योंकि physics में हम मैं मान के चल रहा हूँ, basic i-cap, j-cap का मतलब तुम्हें already पता है चलिए, तो अब जरा देख लेते हैं, सवाल क्या आया है, 2024 का ही सवाल उठा लेते हैं है ना भई 2024 का ही हाँ तो मतलब 3 vector सर हो भी सकते हैं, नहीं भी हाँ, बिल्कुल, 3 vector जरूरी नहीं है, co-planer हो 3 vector सिर co-planer होंगे, अगर ये condition satisfied है a cross b dot c 0, कुछ सोचके देखना, अगर ये 2 है, और एक मैंने ऐसे बना दिया, तीसरा तो नहीं हुए न, 3 co-planer तो, same plane में नहीं आये 3 इसलिए अगर same plane में चाहते हो, तो ये condition 3 में होनी चाहिए, 2 में कोई condition की जरुवती नहीं है, 2 हमेशा ही co-planer होते हैं, हाँ चल बेटा, अब जरा जल्दी से एक सवाल लगा लेते हैं, कि क्या पूछा गया है a, b, c, b, 3 non-zero vectors non-zero vectors, such that b and c are non-collinear मतलब b and c non-collinear non-parallel हैं, एक दूसरे के parallel नहीं है, non-collinear दी है if a plus 5b is collinear with c, यानि कि देख जब भी किसी को collinear बोल दें, तो तेरे दिमाग में a की चीज़ फिट होनी चाहिए, किसी को collinear बोलते ही, मैं ये चीज़ लगाऊंगा, कि collinear है, वो k times the other बन जाएगा, इसमें क्या हो जाएगा a plus 5b, a plus 5b को lambda times c ले लूँँगा, ठीक है, क्योंकि a plus 5b collinear with c लिखा हुआ है so a plus 5b is lambda times c, है न, ऐसे ही देख b plus 6c b plus 6c is collinear with a, अब lambda नहीं, कोई दूसरा mu ले ले mu time से, k1, k2 ले लो रुप भाई लिख रहे हैं हमारे कि sir, ये 10th वालों की ragging ले लूँ क्या अरे नहीं भाई, पढ़ने में ध्यान लगा ले college में देख लियो, अभी तू पहले पढ़ने में ध्यान लगा, ठीक है, चल अब c की value, अब देख एक variable हटा दो, क्या मतलब जैसे माल लो, b की value यहां से निकाल लेता हूँ, mu a minus 6c, और ये b को यहां रख दो, basically कोई साभी एक variable या एक vector remove कर दो, कोई साभी एक variable remove कर दो, ठीक है, मैं b हटा रहा हूँ तुम a b हटा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मैंने b की value यहां रख दी, तो a plus 5 times mu a minus 6c पराबर lambda c तुम कहोगे, सर मुझे अच्छा नहीं लग रहा कोई बात नहीं, तो b हटा ले, a हटा ले c हटा ले, जो हटा नहीं हटा ले अब देख क्या होगा, a के साथ 1 plus 5 mu आ गया और minus 6, 5 is the 30c equal to lambda times c है ना भई, तो अब हमारे पास एक तरह से, इस तरह की equation बन गई है ना, कि भई, ये और ये बराबर अब देख क्योंकि a, b, c क्या है कोलीनियर नहीं है, तो अब तुम क्या कह सकते हो सीधे सीधे coefficients equal कि lambda का जो coefficient है, वो minus 30c का जो coefficient है, वो k1a plus k2b बोल दूँ, तो तुम सीधे सीधे बोल सकते हो ना भई, कि ये 2k1 के बराबर और 3k2 के बराबर सीधा सीधा बोल सकते हो, वैसा ही कुछ यहां कर रहा हूँ, कि भई, ये 30 minus 30, सो lambda बराबर minus 30, और 1 plus 5 mu बराबर 0 ऐसा कुछ आ गया बेटा जी equal to minus 30c 30 को इधर ले आईए, तो a plus 5b plus 30c बराबर 0 compare कर ये इसके साथ फिर से इसके साथ अगर compare करूँ तो ये देखो, alpha जो है alpha जो है 5 हो गया और बीटा जो है 30 हो गया alpha 5, beta 30 यानि alpha plus beta तो 35 हो गया भई, 35 हो गया answer हाँ सही है कि नहीं देख, कितना असान question सीदे सीदे collinear vectors के उपर सवाल पूछ लिया, जैई ने इस साल 29th January को सर, ये किसी ने बढ़ा अच्छा सवाल पूछा, a and c non-collinear है, ये कैसे पता क्योंकि b and c नहीं है है न, और इसलिए ऐसा इसमे भी हो जाएगा a and c में भी, सेम logic लग जाएगा a and c भी नहीं आएगे, क्योंकि b and c नहीं है तो a plus 5b equal to lambda c है तो वो भी नहीं हो पाएगा, ठीक है न इसलिए वो direct तुम बोल सकते हो नहीं तो अगर तुमें ज़्यादा दिक्कत है, तुम b और c में बना लो, a eliminate कर देते, यहां से जैसे मैंने b eliminate किया, तुम a eliminate कर लेते, फिर भी तुमारे same ही relation मिलने वाले थे, ठीक है, हाँ चल बेटा, अगला देखते है, अब एक ऐसा ही बिल्कुल homework में दे रहा हूँ, यह देख, बिल्कुल repeated को linear, तो alpha को lambda times beta ले लेते हैं, क्योंकि alpha and beta इसने को linear दी है, चलो जल्दी pole पे करते हैं, pole पे करते हैं भई, सभी लोग इसका answer निकालने की कोशिश करें, alpha equal to lambda times beta, या beta को भी lambda times alpha कर सकता है, कोई फरक नहीं पढ़ता, है रहा को, क्योंकि कोई फरक नहीं परताब कैसे भी लिख लो उसको, तो lambda, अच्छा lambda तो already used है, तो अच्छा नहीं लगेगा भाई, lambda lambda फस जाएगा हमारा, k times beta लिख लेता हूँ, k तो used नहीं है कहीं भी, तो lambda minus 2 into a vector plus b vector is k times 4 lambda minus 2 a vector plus 3 b vector, फिर से coefficients बराबर रखते हैं, coefficients बेटा करते हैं, बराबर a का coefficient है lambda minus 2, और इधर से ये आ जाएगा, k times 4 lambda minus 2, b का coefficient है 1, उधर से आएगा बेटा 3 b, 3 k, तो k तो तुमारा 1 by 3 आ गया, k 1 by 3 यहाँ डाल दो, k 1 by 3 यहाँ डाल दो, तो 3 lambda minus 6 equal to 4 lambda minus 2, तो lambda की value minus 4 आ रही है, भई मेरी तो, lambda की value minus 4 आ रही है, है ना भई, यह लो भई, होई गया है, तो सर यह क्या हो गया, पोल तो रोख दीजिए, अब मुझे पता ही नहीं था भई, इतनी जल्दी हो जाएगा यह, देख रहा है तो, कितना easy easy question पूछ रहे है J-E में, the option अपना हो गया, क्या हुआ भई, तुक्के बाजी लोगों का, यह क्या हो गया, 18%, यह कैसे कर दिया भई तुमने, ऐसा कैसे कर लेते हो, ऐसी कौन सी silly mistake कर डाली, जो तुमारा k minus 3 आ गया भई, क्या कर दिया ऐसा, यह बता, तुक्के बाजी कर रहे हो, जल्द बाजी में, कोई award नहीं मिलने वाला बेटा, जल्दी answer करने का तुझे यहां पर, तुझे ऐसा लग रहा हो, कि तुझे, कोई award मिलेगा, या तेरा नाम, अक्षरों में लिखा जाएगा, J-E वाला channel पर, कि तुने वेटा सबसे पहले answer दिया था, तो ऐसा नहीं होगा, इसलिए जल्द बाजी ना कर, हाँ, किसी ने तुक्का मारा भी, तो सारे बीबी भी करने लग गए हुआ चैट पर, नहीं लगा, सही होगा भाई, जनता की आवाज सही होगी, हाँ, ऐसा ना कर भाई, इसलिए म तो भाई देखो, चैटर असान है, बट इसका ये मतलब नहीं है कि तुम तुक्के वाजी करोगे, करना फिर भी ढंक से यह उसको, हाँ, तर नॉन को लिनियर वाला समझा दीजिए, देख बीटा, नॉन को लिनियर वाली बात बस ये होती है, कि अगर A प्लस 3B, अगर 4A प प्लस μ्यू भी देदिया, तो क्योंकि A और B में आपस में कोई रिष्टा नहीं है, वो तो linearly है, नहीं, डिफाइंड, यानि उनके कोफिशेंट इक्वाल कर, जैसे तुम आई-कैप, जे-कैप में भी तो करते हो, आई-कैप प्लस 2 जे-कैप, अगर X आई-कैप प्लस Y जे कोफिशेंट्स, लैम्डा टाइम्स एस्टैबलिश हो जाते हैं, बस, हाँ, ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं, चल, आगे बढ़ते हैं, हाँ, तो अब हमने कोलीनियर वेक्टर की बात कर ली है, कोपलेनर पे देख, अभी क्वेश्चन आगे आएंगे, जब हम डॉट क्र पढ़ लेंगे, वहाँ पर कोपलेनर पे भी सवाल लगाएंगे, ठीक है, तर थोड़ा स्पीड से पढ़ा दो, हाँ, अभी बेटा, अभी पकड़ते हैं, स्पीड, चल बेटा, अब एक बहुती इंट्रस्टिंग चीट, तुझे क्या करना है, स्पीड पकड़के, तुझ लगा लल, दो मिनिट के अंदर, सवाल टिक कर, पोल में आंसर तेरा सही आया, बता, दोनों क्वेश्चन सही हुए, दो मिनिट के अंदर, अगर हाँ, तो फिर ठीक है, हाँ, हम, सर, लव यू फ्रॉम जपायन, ओके बेटा, थैंक यू फ्रॉम प्लूटो, हम, चल बेटा, आगे, अब एक बहुत इंट्रस्टिंग चीज, इस पर भी सवाल जयोग है, जय ही में, इस बार आने के चांसेज है, सर, आपको कैसे पता, बस मुझे लग रहा है, थटी, इ इंद्री ने मुझे बताया, मुझे कि ऐसा लग रहा है, कि इस बार इस पर सवाल पका किसी ना किसी सेट पे दुबारा से दिखेगा, पहले भी दिख चुका है, ऐसा नहीं है, बढ़ हाँ, मुझे ऐसा फील हो रहा है, ठीक है भई, तो सुन ले अब क्या है, वेक्टर अल अब जल्दी से सुन ले, तो अब अगर तुझे बोला जाए, कि मेरे भाई, जो इनका एंगल वाई सेक्टर है, उसके अलॉंग, एंगल वाई सेक्टर तो समझता है ना वेटा, हाँ, ये वाला, इसके पैरलल या इसके अलॉंग, अलॉंग का मतलब होता है पैरलल, उसके एक वेक्टर अगर चाहिए होता है, तो वी वेक्टर की इस डायरेक्शन में एक वेक्टर कैसे मिलता है, इनका यूनिट वेक्टर का रिजल्टेंट, ठीक है, एक कैप क्या हो गया, इसके अलॉंग एक यूनिट वेक्टर, बी कैप क्या हो गया, इसके अलॉंग एक यूनि ले ले, अब तुम्हें एक बात पता है, अगर vectors का magnitude सेम है, तो resultant, बिल्कुल बीच से निकलेगा भई, angle by sector के along लिक लेगा, समझ गया, अगर vectors का magnitude बराबर है, a cap का magnitude कितना है, one, b cap का भी one है, तो जो resultant आएगा, यानि उनका addition होगा, resultant मतलब plus vector को add करके resultant मिलता है तो a cap plus b cap जो resultant आएगा वो हमेशा बीच में से निकलेगा इसलिए मैंने unit vector लेकर जोड़ दिया इसलिए मैंने unit vector लेकर जोड़ दिया इसलिए बिल्कुल याद कर ले इस बात को कि अगर आपको internal angle by sector के along एक vector चाहिए तो add unit vectors unit vectors को जोड़ दो तो internal angle by sector के along मिल जाएगा अब external by sector नाम की भी एक चीज होती है तो मैं पता है कि भई एक by sector जो है ऐसे भी निकल रहा होगा इसका एक ऐसा भी by sector होगा है न भई तो उसके लिए क्या करोगे ये तो देख b cap थाई ये जो a cap था इधर direction में minus a cap ले ले इस direction में minus a cap ले ले तुझे पता है अगर ये a cap है तो इसका उल्टा वाला minus a cap हो गया अब b cap और minus a cap का resultant ले लूँगा तो ये परपल वाला आ जाएगा समझ गया ये b cap था ऐसे b cap था और ये minus a cap था अब इन दोनों का अगर resultant ले लूँगा तो ये वाला हमें angle bisector एक तरह से ये वाला मिल जाएगा u vector इसे कह देता हूँ तो u vector जो होगा वो b cap minus a cap हो जाएगा मतलब अगर दोनों के unit vector को जोड़ दूँँ तो internal angle bisector मिल जाता है दोनों के unit vector को subtract कर दूँँ external angle bisector के along एक vector मिल जाता है बिलकुल याद कर लो इस बात को ठीक है भई सर वो vector triple product deleted है delete तो बेटा तूने कर दिया शुरू का part जो मैंने तरह को बताया ignore मार दिया तूने अच्छा नहीं किया शुरू मैंने तरह को समझाई है ये बात इसके उपर सवाल देखते हैं जरा vector along angle bisector पर भी सवाल बिलकुल बन चुके है पहले भी और भी बन सकते हैं ठीक है भई angle bisector की जब भी बात हो vector में एक बार ये चीज़ जरूर सोचना एक बार ये चीज़ जरूर सोचना चलो देखते हैं चल बेटा question क्या है vector c directed along internal angle bisector between the two vectors this and this तो समझ गया इतनी कहानी से हमें समझ आ गया कि internal angle bisector के along vector चाहिए यानि कि हमें क्या करना है भाई इसका unit vector निकालना है इसका unit vector निकालके add करना है सब्ट्रैक करता अगर external bisector के along चाहिए होता बट internal बोला है तो भी या add करूँगा इसको a vector मान लेता हूँ इसको b vector मान लेता हूँ तो a cap निकाली जाए पहले cap का मतलब होता है vector upon magnitude अब ये मत कही हो सर ये कैसे होता है सर a cap का formula होता है बेटा a vector upon its magnitude बच्चा बच्चा जानता है आजकल ये बात यार भी के तो जानते ही हैं दसवी वाले भी कई बार इसको समझ लेते हैं तो a cap की value हो गई this upon its magnitude magnitude क्या होता है किसी भी vector का root a square plus b square plus c square तो ये हो गया भाइस का magnitude ठीक है तो a cap को जड़र आप simplify करते हैं 7i cap minus 4j cap minus 4k cap upon नीचे देखो क्या बन गया 49 plus 16 plus 16 49 plus 32 49 plus 32 होता है 9,11,1,4,37,8,81 root 81 जिसका मतलब हो गया नीचे तो बड़ा प्यारा सा 9 आ गया है ना भई तो नीचे तो 9 आ गया a cap हो गया ऐसे ही बेटा b cap सोचते हैं इसका vector ले लो और इसके magnitude से divide कर दो magnitude का 2 square 4,48,89 root 9 मतलब 3 हो गया समझ गया बेटा है ना अब मुझे क्या करना है internal bisector का मतलब a cap plus b cap कर लेना है तो a cap plus b cap मतलब ये value प्लस ये value बट मुझे denominator 9 और 3 अच्छा नहीं लग रहा है यहाँ पे एक 3 multiply कर लेता हूँ ताकि LCM एक तरह से ले लिया और कुछ नहीं मैंने अब इनका बेटा addition का डाल तो 7i cap minus 4j cap minus 4k cap और ये minus 3 to the 6i cap minus 3j cap plus 6k cap upon में 9 बस अब simplify कर ले हो गया देख अब तो ये 6i cap कटा इसमें से तो i cap 4,7 7j cap और plus 2k cap by 9 ठीक है भाई upon 9 आ गया तो ये मिल गया हमें एक तरह से i cap minus 7j cap plus 2k cap upon 9 अब ये क्या मिला है बेटा ये इसके parallel एक कोई भी vector है बट हमें क्या पूछा है उसका magnitude भी दे दिया ध्यान से सुनना भाई देखो अभी हमें इस vector के parallel कोई vector मिला है हमें उसका proper vector निकालना है यानि कि vector अगर भी निकालना है बेटा अगर c vector निकालना है तो c vector निकालने के लिए क्या करोगे c vector होता है mod c into c cap मतलब इसके along भी unit vector निकालेंगे पहले mod c तो दिया हुआ है 5 root 6 और c cap के लिए नीचे का नौ उड़ा दो क्योंकि unit vector ही चाहिए तो c cap हो जाएगा i cap minus 7j cap plus 2k cap upon magnitude 49 plus 1 50 plus 4 root 54 समझ गया root a square plus b square plus c square लगा दिया तो मैंने क्या किया c cap जो vector है c cap जो vector है पहले वो निकाला क्योंकि magnitude of c into c cap करूँगा so i cap minus 7j cap plus 2k cap upon में root 54 कुछ लोग कहते हैं सर ये 9 कहां चले गया फरक नहीं पड़ेगा जब तो unit vector निकालेगा नौ-Nौ-कट नहीं है तो हटा दे उसको कोई भी vector उठा ले उसके help vector upon magnitude कर लिया ck parallel कोई भी हटा के ले लिया कोई फरक नहीं पड़ता बस अब तो देख 9,6 अ, 54 तो 9 में से 3 बार आएगा root 6, root 6 कटा ये हो गया बेटा हमारा answer i cap minus 7j cap plus 2k cap into 5 by 3 ये option हो गया answer तर yellow वाला समझा दो अरे भाई देख सुन तुझे c vector चाहिए न कोई भी vector कैसे मिलता है इस formula कोई सोच ले न अगर ऐसे यहां से सोचू देख यहां से भी तो तिरको एक बात समझा रही होगी कि c cap भी c vector upon mod c होगा तो mod c multiply इधर कर दे तो c vector की value क्या हो गई mod c into c cap है ना तो मैंने यही लिखा है c vector is mod c into c cap mod c उसने दिया था मतलब अब बस direction चाहिए direction unit vector यह direction निकल गई इसके along unit vector निकाल लेता हूँ क्योंकि direction तो यही है internal by sector की direction हमें पता लग गई उसका unit vector निकाल लिया इस vector को upon root 54 करके unit vector निकाल लिया ठीक है यह आना चाहिए यार इतना basic vector तेर को आना चाहिए physics में ही सिखा देते हैं इतना basic तो बड़ चल मैंने तुझे बता दिया है फिर भी तो a option हो गया answer internal angle by sector के along vector चलिए अब बात कर लेते हैं थोड़ी सी dot product की ठीक है dot product की बात करेंगे सर 9 कहां गया यही तो तुझे मैं समझा रहा हूँ बेटा की यह सब 9 वह क्या है लेने की जरूरत नहीं है अच्छा एक बाता अगर मैं तुझे बोलू 5 i cap प्लस 5 j cap के along unit vector निकाल इसके along एक unit vector निकाल तो मैं कहारा हूँ 5 लेने की क्या जरूरत है यार 5 ले लोगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है 5 i cap प्लस 5 j cap upon root 5 square plus 5 square करोगे तब भी तुमारा वही आएगा यही चीज मिलेगी तुमें तो ultimately मैं यह बोल रहा हूँ जब unit vector निकालना होता है कोई factor common वा मना रहा हूँ से उड़ा दो क्या फरक पड़ता है क्या फरक पड़ता है बेटा वो तो आपको direction ही दे रहा है न ultimately direction के लिए हमें 9 की कोई ज़रूरत नहीं है direction के लिए सिर्फ उपरवाला पाट upon magnitude कर दिया ठीक है भाई जी चल बेटा आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं अब हम बात करेंगे थोड़ी सी dot product की dot product की बाते करेंगे आगे वैसे slide में सब लिखा है तुमारे notes के लिए बट समझा देता हूँ पहले dot product तो जल्दी से एक summary दूँँगा इसकी मैं a dot b इस तरह का dot product को हम scalar product भी कहते है scalar product भी कहते है क्यों क्योंकि इसका जो outcome आता है वो एक scalar number आता है scalar मतलब तुझे पता है non vector को हम scalar भोलते है यानि a dot b ऐसा कुछ आएगा 1, 3, 1 by 5, minus root 2, minus plus root 2 उसमें vector की form नहीं आएगी तो a dot b का जो formula होता है mod a mod b cos theta होता है ठीक है? mod a mod b cos theta होता है हम सर जब हम a cap plus b cap कर रहे है तो c vector ही तो आ रहा है ना सर तो पूरे unit देख मेरे भाई यही तो तुझे मैं समझा रहा हूँ कि जब हम a cap plus b cap करते है तो इसके parallel एक vector मिलता है vector along the vector along angle wise sector मिलता है मतलब इसके parallel कोई एक vector मिल गया हो तो जो तुझे यह चीज मिली है यह तुझे इसके parallel कोई एक vector मिल गया बट उसने तुझे बोला कि नई भई मुझे तु इसका magnitude भी तुझे दे रहा हूँ तु मुझे exact vector बता जिसका magnitude जिसका magnitude 5 root 6 है तो भई उसके parallel एक बाह बता तुझे क्या पता इसका magnitude क्या है 5 root 6 है तुझे कैसे पता तो इसका vector का magnitude कुछ भी हो सकता है तो मुझे क्योंकि c निकालना था तो मैंने एक बोला कि c को तो magnitude of c into c cap कर देता हूँ c cap यहां से निकाल देता हूँ direction तो आपको यह नहीं सोचना है यह बहुत common mistake है इसलिए बता रहा हूँ कि a cap plus b cap किया हो गया काम नहीं तब तक तो तो तुम्हें बस एक तरा से उसके parallel एक vector मिला है angle by sector के along एक vector मिला इसलिए यह word एक एक important होता है vector along angle by sector ठीक है चल बेटा आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं dot product में आएंगे a dot b जी सर समझ गए सराइटी डेली में कितना मज़ा आता है जितना तु सोच नहीं सकता उससे भी ज़्यादा हाँ इसका दिमाग देखो कहां चल रहा है इसका दिमाग चल रहा है नहीं maths नहीं मज़ा कितना आता है सर यह बताओ आप पहले तो पहले यहाँ पे फोकस कर प्रेजेंट में प्यूचर के बारे में कल सोची हो ठीक है बेटा हाँ चल बेटा अगला dot product में मैं तुम्हें बता रहा था a dot b होता है mod a mod b cos theta अब इसमें theta क्या होता है angle between a and b माल लिजए यह vector a है same plane में होते हैं दो vector तो इनके बीच में जो angle होता है वो theta होता है so obviously अगर अगर तो theta तुम्हारा 90 हो गया if theta is 90 तो तुम्हें पता है cos 90 0 हो गया यानि a dot b की value 0 हो गई वट अगर तो theta 0 हो गया theta 0 का मतलब parallel vector अगर हो गये तो a dot b a dot b तुम्हारा mod a mod b cos 0 तो 1 ही होता है ऐसा कुछ हो जाएगा ठीक है चल अब देख ज़रा जल्दी से theta 0 हो गया तो ऐसा theta अब एक और चीज a dot b बराबर b dot a होता है dot product commutative होता है dot product में पहले कोई भी लिख दो फरक नहीं पड़ता a dot b और b dot a बराबर होते हैं इसके अलावा एक बड़ी interesting चीज होती है a dot a बहुत बच्चे यहां फस्ते हैं मैंने देखा है a dot a क्या होगा सर देख भई a और a अगर मतलब मैंने दो अलग-अलग vector ना लेते हुए same ही vector का dot लिया तो अब खुद सोच अगर यहां b की जगा a रख दूँ तो एक तो mod a mod a और cos theta what will be the angle between a and a theta क्या होता है angle between a and b बट तुमने तो a और a लिये हैं तो angle between a और a का मतलब cos 0 दो vector भई a है और इसी vector को दुबारा ले लूँ तो इनके बीच में तो angle 0 है cos 0 आ जाएगा वो तो 1 होता है तो a dot a की value mod a square होती है भई बहुत बहुत important याद रखेंगे a dot a की value mod a square देखो महान लोग 0 लिख रहे हैं महान लोग 0 लिख रहे हैं चैट पे इसी लिए मुझे बता रहा था मैं मुझे पता है बहुत लोग यहाँ गड़बड करते है a dot a हमेशा mod a square होता है या casually इसको हम अगर कभी ऐसे लिखने तो बेटा बुरा मत वानना vector के उपर अगर whole square लगा दूँ तो समझा वो क्या है a dot a ही लिखा हुआ है समझा अगर मान ले तिरको ऐसे कोई लिखके दे दे 3i cap प्लस 5j cap का whole square तो समझ जा भाई कि यह क्या लिखा है 3i cap प्लस 5j cap dot 3i cap प्लस 5j cap लिखा हुआ है ऐसा कुछ लिखा हुआ है right vector का whole square का मतलब होता है a dot a या फिर mod a का square very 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 important thing जी angle 0 बोला हाँ angle तो 0 ही अच्छा angle 0 बोला sorry sorry मेरे से गलती हो गई मुझे लगा कि a dot a को 0 बोल रहे है angle between a and a 0 होगा विल्कुल सही बात cos 0 1 होता है शाबाश वो बात बोली तो बिल्कुल ठीक है चलिए तो dot product के बारे में दो चार important बाते मैंने तुम्हें बता दी है बाकी यहां लिखी हुई है ज्यादा बोर नहीं करूँगा मैं तुम्हें जल्दी यल्दी बता देता हूँ a dot b का formula बताया mod a mod b cos theta जहां theta 0 से 180 तक होता है obviously अगर acute angle है theta तो a dot b positive आएगा क्योंकि mod a तो magnitude है mod b भी positive acute में cos theta positive हो जाएगा obtuse करते ही obtuse मतलब second quadrant में cos theta negative होता है तो a dot b negative देख इतनी सी चीज़ पर अभी जेई का question दिखाऊंगा तो जे तोटी सी चीज़ है देख एक slide लिखी है तुम लोग ऐसे ignore मारते हो बिटा इसी पर जेई ने सवाल पूछ लिया अभी 2024 में किस चीज़ पर कि अगर theta acute है तो a dot b positive होता है अगर theta obtuse है तो a dot b negative होता है इस चीज़ पर सवाल आया है ध्यान से सुनना चल इधर देख अभी देखते हैं पहले property देख लें ये वाली तो बता दी a dot a is mod a square a dot b b dot a commutative होता है bracket खोल सकता है a dot b plus c जैसे normally तुम multiplication में खोलते हो distributive property a dot b plus a dot c a dot b zero है मतलब a b perpendicular है अभी बताई i dot i j dot j k dot के सब 1 होते है obviously क्योंकि magnitude 1 है इनका i dot i का मतलब mod a square mod 2 1 है इनका और i dot j 90 degree i cap होता है j cap होता है y axis के तो क्योंकि angle 90 है i dot j j dot k सारे के सारे zero आ जाएंगे क्यों cost 90 zero हो जाएगा sir will you cover reduce syllabus also g बेटा जी बिल्कुल मेरे लिए कुछ reduce नहीं हुआ वेक्टर में 3D में हुआ है वो बता दूँगा वेक्टर में सब आएगा आ ही रहा है कोई सोचने वाली बात नहीं है चल पहले सवाल ही करा देता हूँ कहां गया वाला पहले तुम्हें बिटा यही वाला सवाल करा देता हूँ हाँ चलो यही वाला देखते हैं फिर आगे properties पर आते हैं dot product की पहले सवाल को जड़ा कर लेते हैं 23 जन्वरी को आया था सारे PY क्यों करा दे ना सारे करा दूंगा भाई तेरे 2024 के सारे 2022 के अल्मोस सारे क्योंकि 22 के थोड़े से इसमें tough थे ज़्यादा बढ़िया है कर लें अगर हम 23 के easily हो जाएंगे least positive integral value of alpha for which angle between vectors angle between vectors is acute जब भी angle between vectors की बात की जाएं dot product ही दिमाग में तुमारे आना चाहिए तो इनका dot product यानि अगर ये vector वानले A बोल देता हूँ और ये वाट B बोल देता हूँ तो A dot B को मैं positive रख दूंगा A dot B को positive रख देता हूँ बस है ना और A dot B कैसे मिलता है तुझे पता है I cap I cap K cap तो A dot B होता है A1 B1 A2 B2 A3 B3 मतलब I cap I cap के multiply J cap J cap K cap K cap के multiply हो जाते हैं तुमने I am sure किया होगा जैसे माल लो A vector दे दिया 2 I cap plus 5 J cap B vector दे दिया 3 I cap plus 10 J cap तो तु क्या करेगा A dot B निकालने के लिए I cap I cap के multiply 6 और 5 into 10 50 56 बोल देगा A dot B इतना simple होता है dot product निकालना देखो भाई मैं सब लोगों को लेके चल रहा हूँ इसलिए इतनी basic बाते भी बता रहा हूँ क्योंकि मैं यह assume कर रहा हूँ बहुत सारे बच्चे यार अपने देश में ऐसे भी हैं देख जिनको नहीं आता यार genuinely उन्हें नहीं आता कि dot कैसे निकालते हैं उन्हें किसी ने बताया ही नहीं कभी सीखा ही नहीं पढ़ना चाहते हैं इसलिए तुम यार प्लीज जो बच्चे पढ़के बैठे हैं वो यह ना सोचें कि सर थोड़ा जल्दी आप बेटा इतने मतलब ही मत बनो यार है ना अपने को आता है अच्छी बात है बट किसी को हो सकता है दो बच्चे भी ऐसे हो जिनको नहीं आता हो तो वो सीख तो लेंगे at least है ना तो इसलिए थोड़ा patience रखें सब लोग a dot b कैसे आएगा alpha into alpha alpha square j cap j cap के multiply minus 4 alpha और k cap k cap के 2 into minus 2 minus 4 greater than 0 ये रखना है positive क्योंकि angle बेटा acute है हाँ acute है राइट चल बेटा अब देख जहान से जड़ा इसको हम अब वेवी काव लगा देंगे अब तो inequality बन गई बस inequality solve करनी है यार हम चल अब इसको जल्दी वेवी काव लगाते है quadratic के factor तो अच्छे से बननी रहे तो minus b plus minus root d quadratic formula लगा रहा हूँ देखा अब जल्दी से b square minus 4 a c upon 2a so 4 plus minus root 32 होता है 4 root 2 upon 2 2 2 2 काट दो so 2 plus minus 2 root 2 हो गया so 2 common 1 minus root 2 हो गया तो एक factor हो गया वेवी काव का 2 minus 2 minus 2 root 2 और एक हो गया 2 plus 2 root 2 plus minus plus greater than 0 तो plus वाला area shade कर दिया और वेटा ये अपना हो गया answer बट उसने बोला है least positive integral value of alpha alpha की तो ये range आ गई sir please बता दीजिए इसमें greater than equal to 0 रखना incorrect है क्या बिलकुल incorrect है बेटा क्योंकि 0 का बाता है a dot b 0 का बाता है a dot b 0 ता बाता है जब 90 degree हो क्या 90 degree acute angle है नहीं है न acute बोला है न उसने तो acute में तुझे सिर्फ greater than 0 रखना है यहां भी तो बताया तुझे acute में सिर्फ greater than 0 रखना है क्योंकि greater than equal to 0 रख दिया मतलब 90 degree पे 0 होता है dot b 90 acute होता नहीं है बाई समझा हाँ चल अब जल्दी से देख तो बस यहां उसे positive ले ले लेता हूँ 1.41 तो 2 common 1 plus root 2 2 into 2.41 कितना हो गया है 4.82 के लगबग हो गया यानि ये लगबग एक तरह से 4.82 से infinity बन रही है और इसमें अब सबसे छोटी integer कौन सी है भाईयों और बहनों हाँ भाईयों और बहनों जल्दी बताइए सबसे छोटी integer कौन सी दिख रही है 5 दिख रही है सर 5 होनी चाहिए positive minimum positive 5 होनी चाहिए ठीक है देख वेवी कर्व मिक्स कर दिया vector के अंदर सर 5 put करके हो गया था तो बेटा मिर को रात में सपने आयाएंगे कि 5 ही put करना ही है बता मुझे यहाँ पर 5 put करूँ hidden trial मारेगा hidden trial 2,1,2,3,4,5 ऐसे शुरू करेगा ठीक है यार अम मतलब इसमें क्या discussion करें मैंने तुझे ढंक से करने वाला method बता दिया अब बान ले यहाँ पर अगर यह 4.82 की जगा 9.82 आता बेटा तो बाल खुजाते रहता तुझ अपने J के paper के अंदर एक से लेके 10 तक सारी value डालता इसके अंदर उसके बाद कहता कि सर paper बहुत lend दिया आया था ऐसा मत करना यार क्यों कर रहा है बेटा ऐसे काम हाँ एक महान व्यक्ति हमारे भी जुड़ा है जो कह रहा है 5 कैसे आया सर मेरे भाई interval नहीं आते का तुझे अगर मैं 4.82 से infinity बोलूँ तो इसमें minimum positive integer क्या है 4.82 से लेके infinity तक सारे लिए number में integer क्या आ रही है सबसे छोटी 5 ही तो आ रही है यह कैसी बात कर दी तुने विटा यह कैसी बात कर दी और वो भी तु spamming करे जा रहा है आग लगा देंगे सर अरे भाई रहन देख भाई क्यों आग लगा रहा है किसी के घर में आग लग जाएगी क्या फायदा है अपने अंदर ही रख आग अंदर लगा जितनी आग लगानी है और पूरे effort मार effort कर मेहनत कर चल आगे बढ़े हैं आगे बढ़े भाई देखो मैं तुमारे सारे doubt का answer करे जा रहा हूँ क्योंकि मुझे बार-बार एकी चीज़ लगती है यार एक भी बच्चा ऐसा नहीं होना चाहिए जिसे by chance genuinely वो spammer ना हो और genuinely उसे नहीं आता हो इसलिए तर alpha common लेके direct आ जाता without baby car अच्छा जी कैसे आता हमें भी जड़ा समझाएं कैसे आता alpha common लेके alpha into alpha minus 4 greater than 4 है यहां से कैसे आ जाता तू यह बता हाँ मतलब तुक्का बाजी कर लेता hit and trial मार लेता इसके बाद तब तो तुकर ही सकता था आई यह कर सकते थे बटा क्योंकि integer बोली है तभी 4 से बड़ी value मिलेगी alpha को जब minimum मैं 5 डालूँगा तो मैं देख तिर को proper तरीका बता दिया माले वो interval पूछ लेता फिर क्या करेगा number of integer पूछ लेता फिर better question बनता इसमें number of integer क्या है तो फिर तू बेटा तुक्के बाजी फुरा सा आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं तो मैंने तुम्हें dot product की बाते कर रहा था cos theta obviously यह हो जाएगा dot product से निकलाएगा और किसी भी vector को हम ऐसे भी लिख सकते हैं यह क्या उल जलूल तरीका है sir a dot i into i cap plus a dot j into j cap plus a dot k into k cap ऐसे लिख सकते हैं sir कैसे basically देख a vector को अगर मैं लिख लूँ a1 i cap plus a2 j cap plus a3 k cap तो एक बात बताओ मेरे भाई हो a dot i कितना होगा sir a dot i क्या होगा dot with i ले लूँ तो बस यही बचेगा a1 a dot j क्या होगा sir सिर्फ a2 बचेगा क्योंकि i dot j तो 0 होता है j वाले बस बच जाएंगे a dot k जो होगा वो a3 होगा तो basically a1 की जगा a dot i मतलब हाल तू की बात है ऐसी लिख दी a dot i, a dot j और a dot k हम a1, a2, a3 की जगा भी लिख सकते हैं लिख सकते हैं वेटा ठीक है चल अब देखते हैं आगे अब देखते हैं वेटा एक दो सवालों की बात करेंगे उससे पहले हाँ बड़ी interesting बात important जिसके उपर सवाल generally बनता है dot product के उपर कि अगर अभी तुमारे पास vector a plus b का whole square हो गया देखो normal scalar number में तुमने a plus b whole square बहुत देखा है a square plus b square plus 2ab है न यहाँ पर भी वैसा ही formula चलता है बस a into b की जगा a dot b आ जाता है समझ गया तो मतलब क्या होता है a square plus b square plus 2a dot b हो गया यह बन जाता है राइट a square का मतलब mod a square actually तुझे आज बताया था a square का मतलब mod a square होता है a square का मतलब mod a square और b square का मतलब mod b square plus 2a dot b तो dot product में आप ये वाले formulae भी लगा सकते हैं और minus में भी बिल्कुल सारे लगेंगे सारे a minus b whole square में बस यह minus 2a dot b आ जाएगा तीन वाला भी ऐसे ही valid होगा a plus b plus c whole square अगर तुमें करना है vector में a plus b plus c whole square करना है तो इसका भी बन जाएगा a square plus b square plus c square plus 2a dot b b dot c plus c dot a a b b c c a की जगा dot product आ जाएगा बस इत्ती सी बात है ठीक है चलाब मैं बोर में करूँगा जल्दी से इस पर एक आद basic सा सवाल करवा देता हूँ एक ये करते हैं चलो पहले एक ये करते हैं सर कॉस x कॉस x मतलब cos theta है भाई x कहा है cos theta तो a dot b upon mod a mod b आए गई ना by the definition चलिए तो mod a दिया है mod b दिया है mod a minus b दिया है mod a plus b अब तुमें एक बात पता है mod a plus b whole square plus mod a minus b whole square याद करो ऐसा कुछ होता था 2ab की term कट जाएगी 2ab की term तो कट जाएगी a square plus b square यहाँ भी a square plus b square तो 2 times a square plus b square बच जाएगा यह एक identity consider कर सकता हूँ ना भई बचपन की यादे scalar numbers में आप ऐसा कुछ करते थे 2ab की term इसमें और इसमें कटेगी तो अब इसकी value तुझे बेटा दी है 30 इसकी value दी है 11 इसकी दी है 23 तो a plus b whole square यह वाली चीज हमने अगर x मान ली तो यह x square plus 30 square is equal to 2 of 11 square plus 23 square यहाँ से x को तुम solve कर लोगे यहाँ से बेटा x को solve कर लोगे ठीक है कर लेना यार हलका सा सवाल है बढ़ी असान सर आ जाएगा किसी ने भाई ने हमारे अल्रीडी बता भी दिया कि सर 20 आएगा सर ठीक है भई जल्दी जल्दी छोटे छोटे करा देता हूं फिर जेई के question तुम्हें करवाऊंगा हाँ वो भी कर सकते हो बिल्कुल सही किसी ने बोला कि सर हम ये भी तो कर सकते थे ना a प्लस b into a माइनस b इसको हम ऐसे लिख सकते हैं क्या तो देख अब ये दिक्कत वाली बात है mod a प्लस b into mod a माइनस b को वो कह रहा है a square minus b square लगा दो वो भी कर सकते हो कोई problem थोड़ी ना है dot product में बट वो dot product होता तब कर सकते थे हैं न यहां तो dot product थोड़ी है यहां तो vector बनाओ देखो a plus b dot a minus b इसको क्या लिख सकते थे mod a square a dot b minus a b dot a वो तो कट गया minus mod b square तो बट यहां magnitude नहीं है न है तो vector बने हुँ है अब क्या करेगा इसके आगे फस जाएगा इसके आगे फस जाएगा क्योंकि यहां vector नहीं vector है तो a square minus b square ठीक है निकाल लेगा यह दोनों दी हुई है इससे इसका dot product आ जाएगा magnitude कैसे आएगा हमें यह बात समझो कि a dot b अगर x dot y है 5 तो हम यहां से mod x नहीं निकाल सकते उसके लिए हमें बहुत सारी चीज़ें चाहिए और भी ठीक है भई इस तरह से आगे बढ़ते हैं बिटा एक और देखते हैं a plus b plus c 0 a plus b plus c बार 0 दिया है mod a mod b mod c दिया है angle between a and b पूछा है मतलब a dot b बनाने की कोशिश करूँगा तो अब सोच a plus b को minus c लिख लेता हूँ और squaring both sides कर लेता हूँ तो a square plus b square plus 2 a dot b है ना और minus c का whole square तो c square ही हो जाएगा a square की जगा रख देंगे 9 b square की जगा रख देंगे 25 plus 2 a dot b की जगा mod a mod b cos theta formula और c square की जगा 7 का square तो यहाँ से theta निकला हैगा betangle between a and b theta माना है तो 9 plus 25 plus 2 mod a की जगा 3 mod b की जगा 5 cos theta equal to 49 यहाँ से निकाल लो बिटाब यहाँ से अब आप theta को बहुत easily निकाल सकते हो तो कहने का मतलब यह है a और b के बीच में एंगल निकालना है तो इसलिए मैंने a plus b left में रखा मानले a और c के बीच में निकालना होता तो a plus c a plus c equal to minus b लिखकर मैं squaring both sides करता ताकि a dot c की term create ओ राइट तो simple बात यह है कि जिसका dot बनाओगे उसी के बीच का angle बनेगा ठीक है भाई यह चोटे चोटे questions है अब यहाँ से तुम cos theta निकाल लोगे पूरे नहीं कर रहा हूं पूरे जेए के question कर लेंगे चलो एक बहुती interesting question जो as a theory आपको याद रखना है अगर कभी भी तीन unit vectors आ जाएं a cap, b cap, c cap देख्या है caps दिये है unit vectors है a cap, b cap, c cap are any three unit vectors तो आपको a cap dot b cap plus b cap dot c cap plus c cap dot a cap की minimum value बतानी है minimum value बतानी है ठीक है कैसे बताएंगे सर minimum value तो देख इसको याद रखना है important चीज है पहले तो consider कर लो consider देख अच्छा इसमें गलती क्या होती है पहले चलिए कर लेते है a cap dot b cap क्या होता है mod a mod b cos alpha a cap dot b cap है ना ये तो one है one है unit vector है यानि a cap dot b cap तुम्हारा cos alpha हो गया b cap dot c cap तुम्हारा cos beta हो गया c cap dot a cap तुम्हारा cos gamma हो गया एक तरह से कोई alpha बीटा गामा मैंने तीन angles बेटा मान लिए राइट हाँ अब ध्यान से देखेंगे इधर देख तो अब a cap dot b cap की जगा cos alpha रख देता हूँ यहाँ cos beta और यहाँ cos gamma और बेटा इसको मैं कुछ x मान लेता हूँ capital x इसकी अब max minimum value बतानी है क्योंकि इसकी range बेटा बतानी है अब तुम देखो जो गलत answer है वो यह कि sir cos alpha की maximum 1 इसकी 1 1 तो max हो गई 3 और minimum इसकी minus 1 minus 1 minus 3 हो गई यह हो जाता है एक तरह का गलत answer यह हो जाता है बेटा गलत answer minus 3 से 3 हमें लगने लगता है answer गलत है यह क्यों गलत है देखो खमशते हैं देख maximum तो 3 आ जाएगी क्योंकि जब यह भी 0 यह भी 0 और मतलब alpha भी 0, beta भी 0 और gamma भी 0 मतलब तीनों vector एक तरह से parallel हो जाएंगे तीनों vector जब parallel होंगे तो alpha भी 0, beta भी 0 और gamma भी 0 बन जाएगा यानि कि जब तीनों vector पैरलल होंगे तो max value तो 3 आ जाएगी अब minimum को जड़ा समझते हैं minimum को समझते हैं कि भई तीनों minus 1 का मतलब क्या है cos alpha भी minus 1, cos beta भी minus 1, cos gamma भी minus 1 तो इसका मतलब alpha भी 180, alpha भी 180, beta भी 180, gamma भी 180 मतलब तीन vector ऐसे हैं कि उनका तीनों का आपस में, आपस में बिटा, तीनों का angle 180 हो जाए, ऐसा नहीं हो सकता देख, अगर तेरे पास एक vector है a cap और b cap में अगर 180 है, है ना a cap और b cap मतलब alpha अगर 180 या pi है और तुम कह रहे हो b cap और c cap भी 180 हो रहे हैं, तो भाई, यह देखो फिर b cap और c cap के बीच में 180 हो गया, तो अब मतलब वो फिर से anti parallel हो गया बट a और c में अब 180 नहीं आ पाएगा, तो तीन vector ऐसे place नहीं हो सकते कि उन तीनों के बीच में आपस में 180 एंगल बन जाए, इसलिए ये चीज possible नहीं है, समझ गए, possible नहीं है इसलिए आपको ये बात समझनी है कि आपके तीन vectors अभी भी ऐसे नहीं हो सकते तीनों parallel हो सकते हैं, तीन vector parallel हो सकते हैं, बट तीनों आपस में anti parallel नहीं हो सकते simple सी बात यह है, क्योंकि anti parallel में ही πाई बनेगा, तीन, दो anti parallel होए, फिर anti parallel तो तीसरे वाला तो pair parallel आ जाएगा, इसलिए minus 3 वाला case possible बेटा नहीं है, minimum value minus 3 possible नहीं है, max तो 3 possible है, max तो समझ गए, तीनों को हमने parallel बना दिया, तीनों को icap ले ले जैसे हैं, तो max तो 3 आ ही जाएगा, अब minimum कैसे आएगा, तो देख, ये चीज, minimum के लिए a b plus b c plus c a, कहां create हो सकती है, consider करते है, a plus b plus c whole square, greater than equal to 0, देख, whole square है तो positive होगा, और तुम्हें पता है, a b plus b c plus c a, इसमें create होगा है, तो a square plus b square, plus c square, plus 2 a dot b plus b dot c, plus c dot a, greater than equal to 0, ये तुम्हारा 1 है क्योंकि unit vector है, ये भी 1 है, ये भी 1 है, ये तुमने capital X माना, इसी की बात करनी है, तो 1, 1, 1, 1, 3, plus 2 capital X, तो capital X greater than equal to minus 3 by 2 आ गया, so minimum value minus 3 by 2 आ गई, समझा, बेटा minimum value minus 3 by 2 आ गई, actually कब आएगी जब वो 3 एक दूसरे से 120 पर placed होंगे, सब minimum value आएगी, देख सकते हो, तीनो के तीनो, 120 में ये minus half, minus half, minus half देंगे तीनो, तब minus 3 by 2 आएगी, तो capital X की range, minus 3 by 2 minimum और max तो 3 आई थी हमारी, very very important, याद ही रख लो इसको तो ही बढ़िया है, कि कोई भी 3 unit vector हों, उसकी range, a dot b b dot c z dot a की range ये आती है, minus 3 by 2 से 3, ऐसा ही similar सवाल आप देखोगे, 3D में भी आएगा, 3D geometry में भी हम direction cosine से related ऐसा सवाल करेंगे, सर, minus 2 क्यों नहीं हो सकती, कैसे हो जाएगी भाई, minus 2, क्योंकि जैसे दो anti-parallel होंगे, तीसरा तो parallel होके, ये minus 1, minus 1, और ये plus 1 बना देगा बेटा, minus 1, ये minus 1 और ये plus 1 बना देगा, तो ये कट-कटा के, minus 1 ही होगी, minimum नहीं है, उस case में, उससे भी कम मैंने निकाल दी, minus 3 by 2, minus 1 से छोटा होता है, ठीक है, जी, चल बेटा, अब इसमें देख, एक तरह का question यहाँ पे और बन जाता है, dot product में, थोड़ा सा inequality based, इसको भी important mark कर लो, ये का मन किया, अगर थोड़ा सा paper twist करने का, तो ऐसा question आ सकता है, तो देख, A, B, C real number है, such that 2A plus 8B plus 3C, 7 है, minimum value निकालनी है इसकी, तो अब देख, ऐसे question तो generally हम sequence series से जाते हैं है न, AMGM inequality से, तो यहाँ पहला hint मिल रहा है कि sequence series नहीं लेना, क्योंकि यहाँ real लिखा है, real plus नहीं लिखा, sequence series या AMGM inequality लगाते हैं, जब positive real number है, यहाँ positive D नहीं, तो पहला hint मिल है, यहाँ से linear relation है, जब भी A, B, C में linear relation हो, तो तु उसमें dot product का इस्तिमाल कर सकता, और यह देख, उसका magnitude एक तरह से बना हुआ है, तो दो hint मुझे मिली है, यहाँ जिससे मेरे को समझा रहा है, कि यह vector से होगा, sequence series से नहीं होगा, ठीक है, number one, positive ही नहीं है, positive नहीं है, sequence series मे होई काटा मार दो, A, M, J, M inequality नहीं लग सकती, और vector लगेगा, यह मुझे दो चीज़े यहाँ से, कि एक तो यह magnitude बना हुआ है, तो consider करते हैं, consider a vector V1 as A i cap plus B j cap plus C k cap, क्योंकि C k magnitude की बात करनी है, और V2 vector अब लेके आ जाओ, 2 i cap, 8 j cap, 3 k cap, सर आपके दिमाग में कैसे आया V2, basically तुझे देख, इन दोनों का dot product यह बना रहा हुँ है, तो V1, V2 ऐसे consider करें, कि अगर मैं देखूं तो यह चीज, V1 dot V2 create हो रही है, भाई, V1 dot V2, तुम देखोगे, तो 2 A plus 8 B plus 3 C create हो गई, जिसकी value तुमें 7 दी हुई है समझाना, हाँ, अप्रोज नहीं समझता सर, तो अब वही तो तुझे सिखा रहा हूँ, देख, कैसे मैंने सोचा कि यह question vector से होगा, और sequence series से नहीं होगा, positive नहीं लिखे, और यहां magnitude बनाया हुआ, यहां linear relation है, जिससे dot product ऐसा कुछ बन गया, अब vector से क्या करना है, देख, V1 dot V2 तुम्हें पता है, mod V1, mod V2, cos theta होता है, ठीक है सर, तो cos theta की value, V1 dot V2, upon mod V1, mod V2 होती है, V1 dot V2 साथ आया है, साथ आया है, ठीक है सर, और V1, mod V1 क्या है, root A square, plus B square, plus C square, ठीक है, और mod V2 क्या है, यहां से निकाल ले, mod V2, mod V2 तुम्हारा हो जाएगा, बेटा जी, root 2 square, plus 8 square, plus 3 square, देखो, कितना आया, कितना आया भाई, देखो, हम, जल्दी से देखो, 2 square, plus 3 square, कितना हुआ, वो सारी, 9 और 4, 13, plus 64, है ना भाई, कितना हो गया, 77 हो गया, root 77 हो गया, यह चीज, यानि कि, mod V2 की value, root 77 हो गई, और अब मजे की बात क्या है, भाईयों, क्योंकि, cos theta less than equal to 1 होता है, देख, theta की बात तो करी नहीं, क्योंकि, v1 क्या है, variable vector है, तो मैं इसको less than equal to 1 कर सकता हूँ, क्योंकि यह, cos theta की value थी, एक तरह से, cos theta की value थी, less than equal to 1 कर सकता हूँ, तो यहां से जैसे ही cross multiply करूँगा, 7 less than equal to, root A square plus B square plus C square, into root 77, squaring both sides कर दो, तो 7 into 7, कर सकता हूँ, squaring क्योंकि positive है, into 77, एक साथ काट दो, तो A square plus B, 11 को धर ले जाईए नीचे, तो A square plus B square plus C square, A square plus B square plus C square greater than equal to 7 by 11 आ गया, आया नमजा, minimum value create हो गई इस चीज की, 7 upon 11, ठीक है भई, तो दुबारा से समझा रहा हूँ, कैसे यह thought चलता है, बहुत important question है यह, important question है, पहले बात तो यह, कि हमें कैसे पता लगेगा सर, इसमें vector का dot product लगाना है, ध्यान से सुन, सबसे पहले तो, दो चीजों से मुझे पता लगा, कि dot product से सवाल होगा, पहले तो यह vector का देग, magnitude जैसा बना हुआ है, ठीक है, और दूसरा, यहाँ पर positive नहीं दिये, B, 3C, किसका dot product होगा, एक AI cap, BJ cap, CK cap, और दूसरा, और दूसरा वेटा, एक तो यह ले लिया, AI cap, BJ cap, CK cap, right, और दूसरा coefficient 283 होने चाहिए, तो 283 ले लिया, right, तो मैंने V1.V2 देखा, वो तो value फिर 7 हो गई, क्योंकि इसकी value 7 है, तो V1.V2 अपने पास 7 आ गई, बट V1.V2 का एक और formula होता है, mod V1, mod V2, cos theta, यह भी होता है, हाँ सर, तो यहाँ से cos theta यह हो गया, बट cos theta less than equal to 1 inequality बनानी है न, तो cos theta less than equal to 1, V1, V2 इसकी जगा साथ रख दिया, mod V1 की जगा यह रख दिया, और mod V2 निकाला इसका magnitude, तो मेरे पास root 77 आ गया, बस रख दिया और यहाँ से देखा, inequality बन गई, solve करके cross multiply करा, square किया, तो A square प्लस V square प्लस C square की minimum value 7 by 11 बन लेगा, ठीक है? A plus B plus C whole square वाला formula लगाया है सर, तो बेटा उससे नहीं बनेगा, A plus B plus C whole square कैसे लगायेगा है, A plus B plus C की value ही नहीं है, है ना, और दूसरी बात, A square, 2 A, B, B, C, C, A, भी नहीं है यहाँ पे, इसलिए मैंने यहाँ पे different approach लिए, बढ़िया question है, ध्यान रखो इसको, सर, less than equal to 1 ही क्यों, तो भाई, cos theta और किस से कम होता है, तुई बता दे जरा, मेरको तो यही पता था, आज तक की cos theta less than equal to 1 होता है, तुझे कुछ और लगता है, तो और बता दे, cos theta की range क्या होती है, minus 1 से बढ़ा भी तो होता है, वो तो पता ही है, positive तो आई गया है, यह positive, positive, मैंने इसलिए उधर वाला लिया है, कुछ भी बना दे, मतला ऐसा question कुछ भी create कर देंगे यार, मानले ऐसा दे दे, 3p plus 8q plus 7r equal to 12, और बताओ, minimum value of, minimum value of, p square plus q square plus r, कुछ भी बना दिया ले, कुछ भी बना दिया, तो बिल्कुल ऐसे ही, तुमें क्या करना है, एक vector v1 लेना है, कर लोगे आप तो pi cap, qj cap, rk cap, hypothetically बनाया है question, data अच्छा नहीं होगा, और v2 ले लोगे, 387, 387, ठीक है, और इन में फिर से वही dot product लेके, cos theta less than equal to 1 कर देना, आ जाएगी उसकी minimum value, ठीक है चल बेटा, तो ये चीज आप कर सकते हो, ऐसा question बन सकता है, अब इसको कई लोग formula की तरह याद कर लेते हैं, identity नाम रखके, मैं बोल रहा हूँ, उसकी जरूरत नहीं है, आप सीधे-सीधे ये funda लगा लीजे, dot product का, इससे आपका answer आ ही जाएगा, चलो बेटा, आगे हैं, अब एक बहुत ही बहुत important चीज, dot product के उपर ही, जो की है, component of a vector along b vector, very very important, ये ये का one of the favorite topics, dot product के अंदर, अगर सवाल आएगा, तो chances बहुत ज़ादा हैं की बेटा, इसी topic में से आएगा, तो carefully सुनेंगे, सभी लोग अगले 15 minute, 15 minute बिल्कुल carefully सुनेंगे, जी, हम, तर amgm क्या होता है, जा बेटा sequence series पढ़, मंजिल end पे आ रहा है, तुने starting की चीज़े पढ़ी नहीं हुई, projection, हाँ, component बोलो या projection बोलो बात एक ही है, तो सबसे पहले, मान लीजिए हमारे को एक vector दिया है, बहुत जादा मोटा vector है बाई, ये एक vector है A, और ये एक vector है B, तो हमें क्या करना है, A का component B पे निकालना है, तो अब तुम्हें समझ गए, अगर इनके बीच में angle theta है, तो basically इतनी length की मैं बात कर रहा हूँ, सबसे पहले मैं killer component की बात कर रहा हूँ, मतलब सिर्फ magnitude की बात कर रहा हूँ, right, तो magnitude क्या होगा देख, तर magnitude ये वाला हो जाएग by A dot B upon mod A mod B, ठीक है, cos theta यहां रख देता हूँ, तो mod A into A dot B upon mod A mod B, mod A mod A कट गया, तो हमारे पास आ गया बेटा, A dot B upon mod B, ठीक है, A dot B upon mod B, मैंने एक तरह से तुम्हारा प्रूफ कर दिया, एक formula, कौन सा formula, B upon mod B को अब तू लिख ले, B cap, है न, B upon magnitude को B cap, तो अब formula क्या बन गया, A dot B cap, और इसका mod ले लेंगे, क्योंकि length है भई, कहीं negative ना आ जाए, dot product obtuse angle हो गया तो, इसलिए इसका mod भी लगा दिया, so very very important, बिलकुल formula की तरह learn करोगे, projection of A vector upon B vector is A dot B cap, ठीक है, जिसके उपर projection निकाला जाता है, उसका cap आता है जिसका projection निकाला जाता है, उसका vector आता है, यह ध्यान रखना, projection of first on second, first on second में क्या आएगा, first dot second का cap आएगा, जिस पर projection है, उसका cap आएगा, B पर projection था, तो B का cap आया है, तो first dot second क्या आप आएगा, ठीक है भई, जी, बिलकुल याद रखेंगे इसे आप formula को, यह बात हो गई scalar component की, scalar component की बात हो गई, अब ध्यान से देखेंगे ज़रा, vector component of A along B, अब इसी में क्या कह रहे हैं, vector component बताओ, मतलब अभी तो तुमने बढ़ length बताई इसकी, length को अगर direction से multiply कर दूँ, तो हो जाएगा, length तो यह थी, length तो यह थी, a cap, a dot b cap, अगर मैं इसको direction से multiply कर दूँ, direction मतलब unit vector, magnitude into unit vector, तो b cap से multiply कर देता हूँ, तो यह तुमारा हो गया, vector projection, समझ गया, ऐसे याद रखना है तुने, exam में भी ऐसे याद रखना है वेटा, बस यह याद कर रहा हुए है मैंने, a dot b cap, और exam में अगर vector projection बूचे, तो a dot b cap को b cap से multiply कर दियो, b cap से multiply कर दियो, ठीक है जी, सर, cost का मान नहीं जानते हैं, सर, explain, अरे यार, cost theta क्या होता है, तुझे यह थोड़ी बताऊंगा, अब टक ट्रिक हो पड़े यार, ठीक है, ऐसी बाते ना कर, ठीक है भई, चलो, तो vector एक हो गया, scalar projection, एक हो गया, vector projection, अब तीसरे वाले की बात करने से पहले, एक काम करत लगा लेते हैं, पहले हम जराएक question लगा लेते हैं, find the projection of a, along b, तो अभी मैंने बताया, पहले scalar projection निकालेंगे, scalar projection हो जाएगी, a.b cap, मतलब 3i cap, plus 2j cap, plus 2k cap, इसका dot with b cap, मतलब 2i cap, minus 2j cap, plus k cap, upon इसका magnitude है न, a.b cap था, formula लगा रहा हूँ, a.b cap, mod भी लगा लेना चाहिए, बिलकुल, और इसका magnitude, 4, 4, 8, 1, 9, तो 3 हो जाएगा, root 9, मतलब 3, बस अब क्या है, dot product ले डालो, dot मतलब i cap, i cap के multiply, 3, 2, 6, minus 4, plus 2, upon 3 का mod, तो ये आ गया, 4, 3, तीन, तो scalar projection क्या आया, 4, upon 3 आया बेटा, ठीक है, अब मैं वानले तुझे बोलता हूँ, नहीं, vector projection बताओ, vector projection बताओ, भई, तो मैंने तुझे बताया, कुछ नहीं रटना, बस ये 4, by 3 को किस से multiply कर देगा, b cap से multiply कर देगा, b cap ये था, so 2i cap, minus 2j cap, plus k cap, by 3 से, एक तरह से multiply कर दे, क्या मिलेगा सर, जो भी मिलेगा, 4, by 9, into, 2i cap, minus 2j cap, plus k cap, ये हो गया हमारा parallel projection, या component along b, समझ गए, समझ गए कि नहीं, समझे, बताओ, जल्दी से, a dot b cap, a cap का नहीं लेते हैं, a में vector लगा है, फिर से a का unit vector नहीं निकालना है, तुने, सिर्फ b का निकालना है, जिस पर projection हो रही है, component of a, along b, along b मतलब b के parallel, इसलिए b के, जिसके उपर projection निकलता है, उसका dot, unit लिया जाता है, पर्पेंडेकुलर पूछा है, हाँ, पर्पेंडेकुलर की बात भी करूँगा, पहले, a along भी पूछा था, पहले, scalar projection, along, along बोल दे, parallel बोल दे, एक ही बात है, ठीक है, along word यूज हो जाया, parallel एक ही बात होती है, अब पर्पेंडेकुलर की बात करेंगे, जो तीसरी लाइन रहे गई, a perpendicular, a perpendicular, इसको बोल दूँगा, मैं a parallel, तो a parallel तो निकाल लिया, बहुत असान शब्दों में बता रहा हूँ, कैसे a perpendicular, मतलब अब क्या निकालना है, ध्यान से सुनना भई, देखो, अभी तुमने क्या किया, ध्यान से सुनेंगे सभी लोग, ये था एक वेक्टर a, इसका तुमने a parallel निकाल लिया, यहाँ, अब तुम चाहते हो, बी, जो बीके parallel आया है, बीके along, तो अब तुम चाहते हो, बीके component जो भी मिलेगा, a में से ये वाला subtract कर दो, मतलब a perpendicular is always, a vector minus a parallel, जो तुमने a parallel निकाला है, total a vector में से ये minus कर दो, वो हमारा a perpendicular vector मिल जाता है, क्यों sir, अभी बताता हूँ, देख, a vector, मतलब आंसर क्या हो जाएगा, a vector जो था, इस में से minus कर दो, ये जो answer आया था, 4 by 9, 2i cap minus 2j cap plus k cap, तो formula को अगर तो इसको simplify कर लेना, a perpendicular मिल जाएगा, तो formula को अगर जाएगा, vector component of a, perpendicular to b क्या हो जाएगा, a में से minus कर देंगे ये वाला, ठीक है भई, ये हमारा perpendicular, a perpendicular ऐसे लिख देते हैं, इसको लिख देते हैं, a parallel, ऐसे आपको याद रखना है, ठीक है, क्या ये बात समझ आ गई है, ऐसा क्यूं होता है, वो अभी बताता हूँ, ऐसा क्यूं होता है, a perpendicular कैसे मिल जाता है, हमें parallel वाला अगर माइनस कर दूँ, तो perpendicular वाला ही बचता है, एक बड़ी प्यारी सी चीज़ बताता हूँ, बहुत ही simple, theoretical बात में समझ सकते हो तुम, ठीक है, तो मैंने क्या बोला, a vector को resolve कर लिया, ये parallel और a perpendicular में, तो उनका summation तुम्हें हमेशा, तो देख, अब तुम्हें एक बात पता है, कि जो a perpendicular है, वो b को कुछ projection तो देगा नहीं, है न, b में वो projection नहीं देगा, क्योंकि cost 90, 0 हो जाएगा, a perpendicular कोई projection नहीं देगा, तो अगर तो ये मान लेते हैं, कि जो a minus, देखो, क्या कह रहा हूँ, मान लो ये a था, मैं एक तरह से contradiction से prove कर देता हूँ, ये a parallel था, जो b के parallel है, है न, ठीक है sir, अब अगर तुम कह रहे हो, मैं कह रहा हूँ कि जो a minus a parallel है, a में से अगर मैं a parallel minus करूँ, तो वो सारा b के perpendicular ही जाएगा, क्यों sir, ऐसा क्यों होगा, वो सारा b के perpendicular क्यों जाएगा, ऐसे मान, let us say कि वो नहीं जाएगा perpendicular, ठीक है, हम बोल देते हैं कि नहीं sir, ये b के perpendicular नहीं जाएगा, ये वाली चीज, कही और एंगल पर जाएगा a minus a parallel तो अगर वो perpendicular नहीं जाएगा मतलब वो भी कुछ ना कुछ projection देदेगा b पर समझा क्या कह रहा हूँ अगर मानले हम contradiction से prove कर रहे है let us say कि वो नहीं जा रहा perpendicular कौन a minus a parallel perpendicular नहीं जा रहा तो अगर वो नहीं जा रहा तो भई कुछ ना कुछ फिर projection देना चाहिए था उसने बट projection तो यही है projection तो यही है projection कौन नहीं देता जो 90 degree पर होता है क्योंकि cos 90 0 बन जाता है जो 90 पर है वो कोई projection नहीं देता बाकी हर एंगल वाला कुछ ना कुछ projection देता है तो इसी लिए मैंने theoretically प्रूफ कर दिया कि अगर मैं a में से a parallel सब्ट्रैक कर दूँ तो जो भी बचेगा वो perpendicular ही बनना चाहिए समझ गया समझ गया बस इतना simple सा fact ऐसे याद रख ले से दुबारा बोल देता हूँ जिनका थोड़ा tubalite slow चलती है a vector यह था a parallel यह था मैंने बोला a minus a parallel यह है perpendicular है तुम कहरें नहीं sir perpendicular नहीं होगा वो कुछ और होगा तो मैं कह रहा हूँ कि चल माले वो तेड़ा है किसी angle पर ऐसे है यह वाली line ऐसे ना होते हुए ऐसे है यह वाला तो भाई फिर यह कुछ component देने लग जाएगा वो तो फिर component देने लग जाएगा extra but component तो यही fixed है तो ऐसा vector रहेगा जो component नहीं देता component कौन नहीं देता जो 90 पर होता है वो नीचे अपना कुछ भी image नहीं दे पाएगा अब समझ आ गई तो ठीक है नहीं तो याद कर ले बस इसको तू ठीक है कोई तेर से पूछेगा नहीं exam में की क्यों होता है हाँ समझ गया sir मैं हाँ ठीक है तो a parallel जो होता है अगर उसे minus कर दिया जाए a में से तो a perpendicular आ जाता है इस बात को विल्कुल अच्छी तरह से याद रख लीजिए बहुत बहुत important बात है इसमें star लगा लो भाई राइट सर मॉडे sin theta भी हो सकता है नहीं देख vector की बात कर रहे है ना इसलिए तो उसमें मत जा हमें सिर्फ parallel projection जब लेना है यह इसी का formula लिख दिया है मैंने बाकी तुम्हें मैंने याँ लिखवा दिया है कि जब भी देख दुबारा repeat कर रहा हूँ यह a है यह b है तो mod a cos theta यानि a dot b cap तो scalar projection आ गया उसको direction में multiply कर दिया तो scalar, sorry vector projection parallel to b आ गया अब perpendicular to b चाहिए तो मैं कहा रहा हूँ a में से यह वाला minus कर दो बस खतम, इतनी तीन चीज़े इसके लावा कोई चौथी चीज़ याद मत करो समझ गए, तीन चीज़े बस याद रखनी है parallel में scalar क्या होता है, parallel में vector क्या होता है और perpendicular मतलब तो original a था उसमें से यह minus कर दोगे तो मैंने question में भी करके दिखा दिया यह चीज ठीक है चल, अब देखते हैं अब देखते हैं जड़ा एक question कैसा जैई ने पूछा है projection के उपर भी, जल्दी से let a, b and c be three vectors such that projection vector of b on a is a समझा बेटा क्या वोला है projection of b on a जानके उसने उल्टा किया है ताकि तेरी understanding समझ देख पाए projection of b on a b का on a होता है b dot a cap यही तो बताया था मैंने b dot a cap होता है वेटा b dot a cap into a vector है ना vector projection निकालूँगा क्योंकि vector के बराबर दिया है तो यह चीज a vector दी है क्या यह बात समझे क्या यह बात समझे देख इस बार b का projection on a निकालना है तो b dot a cap होगा b dot a cap बट वो तो scalar होगा उसमें direction multiply कर देता हूँ sorry a vector upon mod a multiply कर देता हूँ a vector upon mod a मतलब a की direction a cap multiply कर दिया a vector upon mod a a cap multiply कर दिया तो final vector projection मिल जाना चाहिए समझ गए भाई समझ गए बात हाँ दुबारा से सुन लो b का projection on a पहले तो scalar projection यह but direction a cap होगी तो a cap को लिख दिया यह vector upon mod a तो बस अभी नहीं अगर compare किया जाए तो भाईयों mod यह उधर ले जा तो b vector dot a cap times a is mod a times a vector और अब यह दोनों बातें बराबर होनी चाहिए भाई यानि b dot a cap बराबर mod यह होना चाहिए b dot a cap बराबर यह होना चाहिए तो जल्दी से अब b dot a cap निकाल b dot a cap अच्छा b dot a cap b dot a cap फिर से a cap को लिख ले b dot a upon mod right हाँ अब क्या करेंगे तो b dot a बराबर mod a square हो गया ना एक तरह से तो b dot a अब जल्दी से यहां से निकालो b1 into 1 so b1 plus b2 plus 2 b1 plus b2 plus 2 mod a square देखो 2 plus 1 plus 1 4 तो यहां से b1 plus b2 आगया 2 b1 plus b2 2 आगया समझ गया क्या किया मैंने कुछ नहीं किया बस यार जो projection था उसका formula लगाया और देखा यहां तक b dot a mod a square आगया mod a square यहां से निकाल लिया 4 है 1 plus 1 plus 2 4 तो यहां रख दिया और b dot a b dot product से निकाल लिया so b1 plus b2 2 आगया b1 plus b2 2 आगया आगय पढ़ते हैं further उसने दिया है a plus b is perpendicular to c a plus b आगे देखते हैं क्या बोला गया है भाई a plus b a plus b is perpendicular to c ठीक है तो a plus b dot c 0 रख देता हूँ a plus b dot c 0 रख देता हूँ क्योंकि a plus b perpendicular to c बोला है भाई तो a plus b dot c 0 हो जाएगा है न a plus b add कर लो बेटा 1 plus b1 i cap plus 1 plus b2 j cap plus root 2 plus root 2 2 root 2 k cap इसका dot लेना है c vector के साथ जो है 5 i cap plus j cap plus root 2 k cap और यह 0 रखना है तो dot जल्दी से खोल देते हैं i cap i cap के multiply तो यहां से आ जाएगा भाईयों 5 b1 plus b2 5 6 equal to minus 10 सही लिखा है क्या तो रूट 6 आ रहा है अभी देख लेते हैं अभी देख लेते हैं बिटा तो बस अब दो equations बन गई पहली थी यह b1 plus b2 2 दूसरी थी 5 b1 plus b2 minus 10 इनको जल्दी से solve कर लेते हैं b1 plus b2 is 2 5 b1 plus b2 is minus 10 यहां पे 4 b1 अलग कर लो b1 plus b2 4 plus 1 लिख लिया इसको और इसकी जगा 2 रख दो 4 b1 plus 2 equal to minus 10 4 b1 equal to minus 12 b1 equal to minus 3 तो b2 हो जाएगा भाई तुमारा 5 b2 हो गया 5 क्योंकि यह वाली equation hold करनी है b1 b2 निकल आए b1 b2 निकल आए अब क्या करना है mod b पूछा है तो बस mod b तो हो गया mod b तुमारा हो गया root b1 square plus b2 square plus 2 b1 square अहां गया 9 25 तो 9 plus 25 plus 2 25 और 11 36 root 36 6 आगया भई answer जो है 6 आगया है ना भई 6 आगया देख mod भी पूछा है तो निकाल लिया mod भी हमने ऐसे करने है तो देख calculation तो देख होंगी अब यह मत सोचना तुम easy है मतलब calculation भी नहीं होंगी conceptually कुछ नहीं है ऐसी देख formula लगाना है बस वही लगाना है बेटा dot product का लगा लिया projection का a dot b b dot a cap करके लगा लिया यहाँ पर अभी और भी आएंगे projection के तो projection के क्या है काफी जगा mix होके आएंगे अभी अभी तो dot product करवाया है मैंने तो बहुत cross product करवाऊंगा फिर आगे बहुत सारी चीज़ें कराऊंगा linear combination तो वहाँ पर जाके बहुत सारे question और आएंगे अभी मैंने तुम्हें एक trailer दे दिया है तो तीन और एक यह दिया था non j का जो नहीं था question यह वाला ठीक है तो basically तुम्हें बस यह तीन चीज़ें याद रखनी है killer projection along b vector projection along b vector projection perpendicular to b बस यह तीन चीज़ तर a और b perpendicular है क्या बेटा कहां लिखा है question में लिखा होगा तो होते नहीं कहीं लिखा तो है नहीं a plus b perpendicular है c के तो a plus b को मैंने perpendicular रख लिया dot 0 रख लिया हाँ चल बेटा आगे बढ़ते हैं तो projection की बात हो गई है थोड़े से question इसके और आएंगे पहले थोड़ा सा cross product कर लेते हैं जैसे dot product किया है वैसे ही cross product कर लेते हैं फिर हम आएंगे projections के questions पर ठीक है भई सर स्टेकेंड स्टेप बता दीजिए चल देख सेकेंड स्टेप भी देख ले बेटा देख killer projection b का a पर तो b dot a cap is a vector, जैसे उसने याँ vector लिख दिया मैं समझ गया, मुझे vector projection लिखना है ना याँ vector लिख दिया, b का projection on a is a, तो b dot a cap is और into its direction a cap की जगा माद vector upon magnitude equal to a लिख लिया, इसको बस cross multiply किया, second step में तो और कुछ भी नहीं किया, mod a धर ले गया, तो b dot a cap equal to into a a, a का dot फिर से हटा दिया तो b dot a, बराबर mod a square यहाँ से b dot a निकाल लिया, इनका dot लेके और equation form कर ली ठीक है? चल बेटा, आगे बढ़ते हैं cross product पर आते हैं cross product पर आते हैं ठीक है? a cross b, जैसे तुमने a dot b पढ़ा था, cross product को वेक्टर product भी कहते हैं vector product, जैसे dot product को scalar product कहते हैं cross product a cross b इस type की चीज़ हो जाती है a cross b, तो अभी तुमने projection चाहिए थोड़ा tough लगा होगा, बट question जब हम करेंगे न, तो बहुत easy हो जाएगा, अभी बीच में question और आएंगे, वहाँ पे formula देखना कितनी easily लगा पाओगे तुम लोग, cross product, coming to cross product जी, तर दो बार unit vector क्यों है, दो बार unit vector, क्या कह रहा है भाई तू समझा नहीं, मैं तू क्या कहना चाहता है अरे यार, एक बार तो direction है न, अरे यार, vector projection लिखनी थी न, भाई, तुने मैं formula ही नहीं देखा धंग से, यहाँ भी तो दो बार है, a.b cap into b cap है न, यह वाला लिखा है मैंने दूसरा वाला formula क्या कर रहा है भाई, कैसी बाते कर रहा है, vector into magnitude ठीक है, चलो भाई, a cross b को आते हैं, तो a cross b, पहली बात तो एक vector होता है है, vector होता है, है न भी, जैसे a.b scalar होता था, a cross b, एक vector होता है चल बेटा, तो a cross b, क्या vector होता है, a cross b का, जो value होती है, वोती है, mod a, mod b sin theta, cos नहीं होता, तो यह तो magnitude हो गया, और क्योंकि vector a, direction भी होती है, n cap तो यह एक तरह से magnitude हो गया, यह direction हो गई, तो mod a cross b की बात अगर की जाए, उसमें direction की जरुवत नहीं है, वो तो सीधे, mod a, mod b sin theta हो जाएगा, mod a, mod b sin theta हो जाएगा, ठीक है भी, magnitude, a cross b का, but n cap क्या होता है, unit vector perpendicular to both a and b, following right hand thumb rule, right hand thumb rule, अब यार तुमने यह काफी कर आओगा, physics में, torque, work में, बहुत लगाते हो तुम, है ना भई, हाँ, उसमें भी, magnetic वगर हमें भी लगाते हो, शायद मुझे याद आ रहा है, b की value कुछ होती थी, cross, current, current, current करके, तो ऐसा कुछ होता है, कि अगर तुमारे पास a vector है, और b है, magnetic field हाँ, तो a और b को अगर cross कर दोगे, तो right hand में आप क्या करोगे, एसे भी तो curl करोगे fingers, थम जहाँ point करेगा, वो a cross b की direction होती है, यानि n cap होता है, तो a cross b में n cap बाहर की तरफ आ रहा है, I am sure यह सब ने किया होगा, बड़ा है sir, हाँ, कराया है न, a cross b की direction, torque में भी तुम करते हो, f cross s करके, torque की direction आ जाती है, वैसा ही कुछ, यहाँ पर यहीं से आता है, वो a cross b की direction, right hand thumb rule से मिलती है, n cap एक unit vector होता है, और अगर अब तुम सोचो, a cross b, तो a से भी गए, बट अगर b cross a निकालना होता, तो b cross a में b से a जाते, तो अंदर की तरफ जाता, यानि, direction negative n cap होती, तो b cross a की अगर मैं बात करूँ, तो magnitude तो सेम रहेगा, बिलकुल, mod a mod v sin theta, mod a mod v sin theta, n cap की जगा, बस minus n cap हो जाएगा, क्योंकि वो अंदर की तरफ एक तरह से जाने लग जाएगा, right, तो यानि की मैं यहाँ से यह भी बोल सकता हूँ, minus को भार ले आओ, कि b cross a, b cross a की जो value है, वो minus times a cross b होती है, vector की terms में, but magnitude दोनों का समान होता है, mod b cross a और mod a cross b दोनों बराबर होते हैं, तो magnitude सेम होता है, but vector terms में, minus बाहर आजाता है, cross product commutative नहीं होता, minus बाहर आजाता है, ठीक है, जी, बिलकुल, इतना कुछ याद रखना है, cross product में, अब जैसे मैंने तुम्हें याद होगा, a dot a की बात करी थी, तब तुम सब बहुत प्यार से बोले थे, sir, mod a square होगा, अब a cross a की अगर मैं बात करूँ, तो भाई, यों और बहनों, जल्दी से बताओ, a cross a क्या होगा, a cross a is always 0, very very important, कभी भी a cross a दिखे, किसी का cross अपने आप से, तो वो सीधे सीधे 0 लिख दोगे वेटा, ठीक है, सीधे सीधे उसको 0 लिख देना, a cross a को 0 लिख देना, ठीक है, तो cross product की बाकी, जल्दी से, जल्दी से कुछ properties बता देता हूँ, अल्रेडी कुछ बता दी है, पहली a cross b ये होता है, ये बता दिया मैंने आपको, n cap क्या होता है बता दिया, a cross b b cross से बराबर नहीं होते, in fact a cross b minus of b cross से होता है, ये भी बात मैंने आपको बता दी है, फिर मैंने आपको ये भी बता दी, A x B 0 का मतलब parallel होते हैं और in general तुम ये भी बहुत ये भी बड़ी interesting बात है अभी देखना use करूँगा कि अगर कभी A x B 0 आ जाए यानि A और B के बीच में अंगल 0 हो रहा है याना 0 angle हो रहा है यानि कि वो vector कैसे हो रहे हैं parallel हो रहे हैं parallel मतलब कैसे हो रहे हैं collinear हो रहे हैं बहुत important बात अभी देखना J के questions में लगाऊंगा ये क्या बोल रहा हूँ दुबारा सुनो अगर कभी भी A x B 0 आ जाए तो if A x B 0 इसका क्या मतलब हुआ तो मतलब parallel हो गए भई क्योंकि basically theta 0 आ जाएगा तभी तो angle 0 आएगा sin theta 0 मतलब theta 0 theta 0 मतलब parallel parallel का मतलब वो एक तरह से collinear हो गए collinear का मतलब further A को lambda times B लिख सकता हूँ तो अगर कभी भी अगर कभी भी A x B 0 है तो तुम directly A को lambda times B लिखकर proceed कर सकते हो ये चीज questions में भी यूज करेंगे हम ठीक है भाई ध्यान रखना भी questions में आगे आएगा ये वाली चीज बाकी फिर अगर A cap A vector जैसे general form में I, J, K तो तुम्हें पता है A x B इस तरह से determinant form से निकाला जाता है I cap, J cap, K cap, A1, A2, A3 B1, B2, B3 के determinant से cross product मिल जाता है बिलकुल अच्छी तरह इस बात को याद रखेंगे, dot product तो सीधे मिल जाता है, I cap, I cap के multiply करके, J cap, J cap, K cap K cap, K cap, K, but cross product के लिए determinant की मदद लिया करो, best method होता है जी, sir 180 भी हो सकता था, तब भी तो parallel होंगे बिलकुल सही कह रहा है, parallel या anti-parallel हो जाएंगे न 180 में बिलकुल सही पकड़ा तुने ये कह रहा है कि sir ये 0 होने का मतलब sin theta 0 न, sin theta 0 तो मतलब तो theta 0 भी हो सकता है, और 180 भी हो सकता है, तो parallel भी हो सकते हैं, और 180 में anti-parallel हो जाएंगे, बात वही है फिर भी co-linear तो रहेंगे ही theta 0 या 180 कुछ भी रहें clear है, इतनी बात याद रखेंगे चलिए, तो ये बात होई, cross product की कुछ और property देखते हैं, एक बहुत बहुत interesting बात geometrically जो है, mod A cross B क्या represent करता है, अब ज़रा important बाते आ रही हैं, इस page पे, सवाल जिस पे बनने वाले हैं, J-E के अंदर जो सवाल आएंगे, 2024, 23 बगएरा के PYQ देखेंगे mod A cross B क्या represent करता है area of parallelogram जिसकी sides A vector and B vector है, ठीक है mod A cross B, क्या represent करता है area of parallelogram, क्यों sir देख अगर ये A vector है और ये B vector है दो sides A और B हो गई, तो मैं कहे रहा हूँ इस parallelogram का जो area है इस parallelogram का भाई साब जो area है इसका जो area बन रहा है, ये ये आपका mod A cross B होगा mod A cross B इसका area होगा ऐसा क्यों? देख, बड़ा असान proof है बहुत असान proof है, तुम्हें एक बात पता है area of parallelogram तुम्हें पता है base into height होती है base into height होती है हाँ sir, base तो mod A हो गया ये तो mod A हो गया height अगर मैं इस angle को theta माल लूँ, ये height हो गई है ना, और ये mod B हो गया, तो इस triangle के अंदर, इस छोटे से triangle के अंदर, इस प्यारे से triangle के अंदर, trigonometry लगाता हूँ sin theta हो जाएगा h upon mod B यानि h की value mod B sin theta को यहां रग दे, base तो था mod A height हो गई mod B sin theta, और mod A mod B sin theta क्या होता है भाई साब mod A x B होता है sir, तो area of parallelogram प्रूव हो गया, mod A x B होता है, बहुत बहुत इंपोर्टेंट याद रखना है भाई अच्छी तरह, याद रखना है भाई, paper में question दिखेगा इसका विल्कुल ऐसे ही area of triangle area of triangle जो है अगर मैं सिर्फ इतने triangle का area पूछ हूँ, जिसकी दो sides A और B हैं, तो ये वाले का triangle का area होता है half A x B half A x B का magnitude इस triangle का area देने लग जाता है, ऐसा क्यों सर, दे common sense एक तो होता है भाई, common sense बट वो इतना common आजकल है नहीं तो थोड़ा सस देख ले भाई कैसे लगेगा common sense, तुझे पता है अगर मैं इसको जोड़ दूँ, तो parallelogram divide होगा दो बराबर areas में है न, तो बस समझ गया अगर यह इसका पूरे का a cross b था तो सर, इतने लाल वाले का half a cross b हो जाएगा half a cross b हो जाएगा, यही वाला लाल वाला यहाँ पे उठा के मैंने रख दिया है समझ गया? समझ गया? नहीं तो तू बाग की area of triangle भी लगा ले यहाँ पे, कि भई यह height है और यह theta है, तो half base into height होता है, तो अपने आप half a cross b बन जाएगा area of triangle very very important तो किसी भी mod a cross b represent करता है area of parallelogram, जिसकी sides a और b vector है, side है please note, यहाँ पे side a cross b है ठीक है, a और b है हाँ, और area of triangle होता है, area of triangle भी लिख लो, चलो, area of triangle होता है half mod a cross b इसके बाद मैंने तुम्हें बताया, a unit vector बहुत सारे important points है यह इस सारे points जो लिखे हैं, बहुत ज़्यादा important है unit vector perpendicular to plane of a and b, देखो तुम्हें पता है, a cross b जो होता है a cross b जो होता था उसकी direction देखी थी हमने कि वो perpendicular आ गई बेटा plane के, यह देख, ऐसे करूँगा तो बिल्कुल बहार, तेरी तरफ आएगा perpendicular to your screen यानि कि a cross b is perpendicular to both a and b तो अगर मुझे एक unit vector चाहिए perpendicular to the both plane of a and b, तो unit vector कैसे मिलता है, vector upon its magnitude, a cross b upon mod a mod mod a cross b, unit vector निकल गया plus minus क्यों लगा है, क्योंकि तुझे पता है unit vector या तो बहार हो सकता है या अंदर भी तो दो unit vectors आएंगे इस तरह के, right तो यह as a formula याद रखना 3D में यह formula बहुत काम आता है 3D geometry में यह formula बहुत काम आता है बाकि sin theta तो यह हो जाएगा, समझ गए तुम और यह क्या है, Lagrange's identity देख ऐसी Lagrange ने अपने नाम पर एक जबर्दस्ती की identity चिपका ली, basically identity कुछ भी नहीं है, इसको जरा अगर हम इधर रखके देखें, यहां समझते हैं, देख, तुझे एक बात तो पता है, cos square theta plus sin square theta one होता है, हाँ सर यह तो सर, 10 वी class का जो मेरा च्छोटा भाई भी पढ़ रहा है vector जो पूछ रहा था न सर, vector पढ़नू क्या सर, मुझे आ जाएगा समझ, 10th वाला उसे भी पताए तो, हाँ बिल्कुल तो अब इसी को यूज करके Lagrange ने अपना नाम अमर कर लिया, कैसे उसने बोला कि भाई, देखो तो खुद बताएगा कि मैं सही बोल रहा हूं कि नहीं a.b whole square a cross b whole square equals to mod a square mod b square, क्या ऐसे नहीं लिख सकता sin square theta plus cos square theta equal to 1 को सोचो, इसमें आ जाएगा cos square theta आएगा mod a square mod b square cos square theta क्योंकि a.b में वहाता है, इसमें mod a square mod b square sin square theta आएगा और mod a square mod b square तो common आके कटेगा, cos square plus sin square 1, यही lagrange's identity है और कुछ भी नहीं है mod a plus a dot b whole square plus mod a cross b whole square is mod a square into mod b square यही lagrange's identity है भाई cos square plus sin square equal to 1 की जगा, dot cross की terms में हम ऐसे लिख सकते हैं समझ गया? हाँ, sir, lagrange LMVT वाला है क्या? हाँ, वही है इसको chain नहीं मिला बिटा, वहाँ पर हमारे खून पीकर aod में application of derivative में इसने एक theorem बनाई, इसने का कोई vector में भाई मेरे को लोग याद रखें, चलो मैं एक गंदी सी theorem बना देता हूँ, यह देख वही लिखी है, वही लिखी है, अगर तो इसको इधर ले आएगा, mod a cross b whole square plus mod a dot b whole square is this, basically cos square plus sin square equal to 1 ही तो लिखा हुआ है, यार, कमज गया ना? हाँ, हम, जी, बिल्कुल सभी बात है, सर, cos theta a dot b कैसे? अबे, cos square theta हो जाएगा na, square है, a dot b में नहीं आता, तुझे नहीं पता a dot b में क्या आता है, बच्चो वाली बाते कर रहा है, mod a mod b cos theta आता है, तो जब इसको whole square करेगा बेटा, दिमाग में थोड़ा सा, थोड़ा सा दिमाग में depth ला, हाँ, दिमाग के नसे खुलेंगी तेरी जब ओरली करेगा ऐसी चीजें, mod a square, mod b square, cos square आएगा, या mod a square, mod b square, sin square आएगा, mod a square, mod b square, इधर आके common आ जाएगा, अंदर cos square plus sin square 1 हो जाएगा, ठीक है? समझ गया अब? हाँ तो ये है lagrange's identity, इसी को उसने का कि नहीं यार, बहुत ज़्यादा basic हो गई, ये तो बेफ़पूप नहीं बनाया जारा लोगों को, तो इसने ऐसे भी determinant form में भी लिख दी, हाँ, देख ले भाई अब, determinant form में भी यही बन जाएगी वो, यही बन जाएगी बेटा, क्योंकि जै नहीं करना है, तुम्हें इसमें कुछ याद नहीं करना है, टैंचन आलो, ये सब कुछ लर्न नहीं करना, तुम्हारे पास जब भी आएगा, बस ये तीनों चीज़ों लिंक हो सकती है, तुम्हें क्या याद रखना है, कि भई, A dot B, A cross B, और mod A mod B, इन तीनों चीज़ों को A minus B cross A plus B, तू देखो, जैसे distribution करते हो, A cross A, A to 0 हो गया, plus A cross B, minus B cross A, minus B cross B, ये भी 0 हो गया, ये भी 0 हो गया, अब क्यों मत पूचना है, क्यों हो गया, A cross A 0 होता है, तुछे पता है, अपने आपके साथ cross जब भी करेगा, 0, अपने आपके साथ 0, और इस minus को पलट दे, तो A cross B plus A cross B हो गया है तो twice of A cross B हो गया है यानि इतनी चीज़ को इतनी चीज़ को क्या लिख सकता हूं twice of A cross B whole square और ये क्या लिखा है 4 A dot B whole square 2 का whole square 4 बहार आ गया odd A cross B whole square plus A dot B whole square अब समझ गया बेटा देख लग रहे हैं जे भाई वाली चीज़ आ गई है sine square, cos square आके 1 होने वाला है इसमें sine square आएगा, इसमें cos square तो 4 mod A square, mod B square जैसा कुछ दिख रहा है यानि 4 into mod A square हो गया, 4 square 3 square कितना हो गया भाई 64 into 9 6, 3 5, 7, 6 सही है, देख ले गरे हैं जे identity लग गई सीदे-सीदे इस question के अंदर 2022 का सवाल वैसे तो आम तोर पे 2022 काफी खतरनाक साल था J main के लिए, बट ये सवाल तो बिटा integer type में आया वो भी देख अलवा सवाल सर 4 कहां गया? मेरे भाई, 2 का square और 4 बहार आ गया समझ गया कहां गया? सर कब तक class चलेगी? जब तक है जान तारुख खान का डायलोग समझ गया? अगला एक और करते हैं भाई इसमें क्या है सर? फिर से देखो भाई A dot भी दिया है, A cross भी दिया है हाँ सर तो यानि यहां से लग रहें जे भाई साब की मदद से हम कह सकते है mod A square mod B square होगा 3 का square plus 75 समझ गया ना भाई? टेक डारेक्ट 9 plus 75 यानि 84 हो जाएगा mod A square mod B square और square plus sin square 1 लगाया बस और कुछ भी नहीं और एक equation यह रही इसको खोल देते हैं भाई mod A square plus mod B square plus 2 A dot B A plus B whole square खोल दिया mod A square plus 2 mod B square यह और यह कट गए यह और यह तो कट गए A dot B already 3 है इसको यहां यूज कर ले यह भी एक वैसे तो कट गया इसमें से तो 2 into 3 equal to mod B square mod B square बराबर 6 mod B square को 6 यह रख दो mod A square into 6 equal to 84 mod A square आ गया 6 1s आ 6, 6 4s आ 24, 14 आया ना मजा? हाँ 14 हो गया answer साही है भाईयों? अब clear हो गई यह बात कैसे देखो मैंने जल्दी जल्दी करके लगाया है इसी तरह तुम्हें भी लगाया है I love you sir, I love you too बेटा सर आप कैसे हो? आप अच्छा पढ़ाते हो? धन्यवाद बेटा, बहुत बहुत धन्यवाद कोशिश बस यह करते हैं कि आपको समझ आ जाए सर रोस्ट भी यह भाई साब अलगी दुनिया में जी रहे हैं कि चाहते हैं इन्हें रोस्ट किया जाए यह बेटा जाके तंदूर पे बैट जा गैस पे हो जाएगा रोस्ट मजाक कर रहा हूँ भाई कहीं सही में बैट जाए कहेगा कि मप सर ने वोला है माननी पड़ेगी बात चल बेटा आगे बढ़ते हैं एक बड़ी प्यारी बात बताने जा रहा हूँ मैं तुम्हें जैसे मैंने तुम्हें बताया था कि area of any parallelogram तो तु जानता है बेटा यह वाला हाँ बचपन से सीखा है जो इसका area होता है odd a cross b ठीक है अब मैं तुझे बात कर रहा हूँ area of any quadrilateral any quadrilateral कोई भी quadrilateral ठीक है बचपन में तुने any quadrilateral का area नहीं बढ़ा area of parallelogram पड़ा है base into height area of rectangle पड़ा है height length into breadth area of rhombus पड़ा है half d1 d2 but area of any general quadrilateral मतलब जैसा मर जी टेडा मेडा कि कैसा टेडा मेडा है सर तो kite बन गई जैसा मर जी बना ले यार कोई trapezium नहीं कुछ नहीं trapezium का भी area पड़ा है half some of parallel sides into height but area of any general quadrilateral जैसा मर जी quadrilateral आ जाए उसका भी area vector की मदद से हमारे पास होता है भाईयों उसका area इसका area होता है कि आप diagonals create कर लीजिए half of d1 cross d2 d1 क्या है एक diagonal d2 क्या है दूसरा diagonal तो half d1 cross d2 से किसी भी quadrilateral का area मिल जाता है किसी भी का सर हाँ बेटा यही तो बात है किसी भी quadrilateral का area मिल जाता है half d1 cross d2 से किसी भी quadrilateral का area चाहे वो trapezium हो, rhombus हो नहीं हो, कुछ भी एक normal quadrilateral हो parallelogram, rectangle हो, जैसा मर्जी हो half d1 cross d2 करके दोनों diagonals का cross product लेके half से multiply करके तुमें area of quadrilateral मिल जाएगा जी तर आपने coordinate geometry में बताया था हाँ, सही बोल रहा है, विल्कुल सही बात coordinate geometry, state line मैंने तुझे अंजिल में मैंने कराई थी यादसा नहीं आ रहा मुझे चल कह रहा होगा तो ठीक है हाँ, बट शायद अरजुना में कह रहा है, अच्छा ठीक है तो diagonal given होंगे तो तुम ये करोगे diagonal given होंगे तो किसी भी quadrilateral का area इससे निकलेगा, proof भी दे किसका है, क्या करेंगे जाके छोड़ वैसे बता देता हूँ कि जिनको मन है इन triangles का area जोड़ना, दो triangle area of triangle तो आता है, half product, half a cross b करके दोनों को जोड़ना, और तुम जैसी जोड़ोगे तो ये निकल कर आ जाता है बट जरूरत नहीं है, तुम इसको याद रख लो बस area of any quadrilateral चलो भई all time 2024 का एक सवाल जिसको आप लोग जल्दी से करके बताएंगे जल्दी से करके बताएंगे हम अगर डाइगनल नहीं गिवन है तो बेटा देख कोई general formula नहीं है quadrilateral का हाँ, parallelogram होगा, फिर वोई एक रॉस भी लगा सकता है, अगर डाइगनल नहीं है बट डाइगनल है, तो किसी भी quadrilateral का निकल जाएगा AC दिये है VD दिया है वाँ, वाँ, मजा ही आगए area of parallelogram पूछा है इससे ज़्यादा simple क्या आएगा, बता इससे ज़्यादा हलवा आ सकता है, कोई यह बता कि तेर को एक parallelogram दिया है, कोई नहीं parallelogram तो बहुत अच्छा है, हम तो कह रहे हैं दिवन वेक्टर तुम्हें पता है, point से वेक्टर कैसे निकालते हो, final minus initial कर लो, तो minus 5 i cap, minus 3 minus 2, 4 minus 3 plus j cap, minus 7 k cap, यह d1 हो गया, और d2 वेक्टर bd तुम्हें already दिया है, i cap plus 2 j cap plus 3 k cap, जल्दी से cross product निकालके half से multiply करते हैं, तो area वेक्टर आ जाएगा, पहले तो वेक्टर आएगा न, half d1 cross d2 करके, minus 5, 1 minus 7, 1, 2, 3, फिर इसका magnitude निकाल देंगे, बस खतम हो गया सवाल, जल्दी कर यार, जल्दी कर देख, जल्दी कर, hmm, so half bahar i cap into 3 plus 14, 17, minus j cap into minus 15 plus 7, plus k cap into minus 10 minus 1, मतलब minus 11, तो half 17 i cap plus 8 j cap minus 11 k cap, ये हमारा area वेक्टर आ गया है, बट हमें area का magnitude निकालना है, तो इसका magnitude निकाल लेते हैं, भाई, हो गया सवाल, तो mod area हो गया, half bahar, root 17 square, plus 8 square, plus 11 square, तीनों के whole square से याद होने चाहिए भाई, 17 square तो बड़ा अच्छा number है भाई, बहुत ज़्यादा मेरा favorite number है, क्यों सर, सोच ले बेटा क्यों है, समझ जाएगा, जो मुझे जानते हैं, वो समझी गए होंगे, अब वस add कर दो बेटा, तीनों को, जल्दी से add कर दो, और answer निकाल लो, क्या option आया, देखें, आप लोगों ने क्या टिक करा है, सर ये तो parallelogram है, तो आपने half क्यों लिया, बेटा, तु यही नहीं समझा, half तेर को हर बार लेना है, d1 cross d2 में, यहाँ पे diagonals जब तू यूज कर रहा है, तो half लेना ही है, irrespective वो जैसा भी quadrilateral हो, तू confused जिस से हो रहा है, वो हो रहा है बेटा, a cross b से, तो a cross b कब लगता है, इसमें बेटा, ए और भी sides थी, diagonal नहीं थे, a और b देख, sides थी, तो अगर side दियें, तो a cross b लगाएगा, और diagonal दियें, तो half d1 cross d2 लगाएगा, ठीक है, यह देख, बहुत अच्छा doubt, पूछा, काफी लोगों को यह दिक्कत होती है, समझ गए sir, आपकी rank है वो, हाँ वेटा, सही समझा तू, चल अब जल्दी इसको add करके भी बता दे, जल्दी add करके बता दे, कितना आया, तीन सो के आसपास चल रही है कहानी, चार सो, और last digit देख लूँ तो, चार आ रही है, चार सो के आसपास last digit चार, बी option, ऐसे करता हूँ मैं तो, देख ले भाई, चुगाडवाजी, 474, चल बढ़िया, अच्छी बात है, पी option हो गया answer, अगला, एरिया पेक और सवाल, 2024 में बहुत एरिया-एरिया किया है इनोंने, ये देख, सर, paper solving session कब दोगे, हाँ, दूँगा बेटा, चल्दी दूँगा, मैंने promise किया था, I think, एक batch में, अर्जुना में, कि भई, paper कैसे solve करते हैं, वो भी तुम्हें, मैं एक बार एक idea दूँगा, एक, discussion में, paper में, paper को discuss करेंगे, एक तरह से कौन से करेंगे, कौन से छोड़ेंगे, exam में मैं तुम्हारी जगा होता, तो कौन से करता, कौन से छोड़ता, तो वो चीज जरूर एक pending है, मेरी तरफ से, एक paper कोई भी लेके, आपको मैं उसमें दिखाऊंगा, ठीक है, करेंगे हाँ, चल इधर देख बेटा, OA दिया है, A, O, B दिया है, ठीक है, OC दिया है, कुछ ठीक है, समझ गए, O is origin, S is parallelogram with adjacent sides, OA, OC, OA, OC लेते हुए, parallelogram बना दो, वो कह रहा है, OA, OC लेते हुए, adjacent sides, अब विरभववी बात, sides है, दियान रखना भई, OA का मतलब था, A vector, तो यह A vector है, और यह OC का मतलब था, B vector, तो इस parallelogram का जो area है, वो हो जाएगा, भाई, अब हाफ मतलगाई हो, दोस्त, क्योंकि sides का मामला है, odd A cross B, इसका area हो जाएगा, दूसरा क्या पूछा है, area of quadrilateral O, A, B, C upon area of S, तो area of S तो यह आ गया, S is the parallelogram, ठीक है, अब बोल रहे हैं, दूसरा एक quadrilateral बना लो, अब क्या बोल रहे हैं, quadrilateral बना लो, quadrilateral बना लो, O, A, B, C, O, A vector तुमारा है, O, A vector तुमारा है, A, O, C vector है, C, O, B vector है, 12A plus 4B, तो अब तू समझ गया दोस्त, इसमें diagonal वाला लगेगा, इसमें diagonal वाला लगेगा, देख क्योंकि, इसका position A हो गया, इसका position C हो गया, तो ये वाला, C minus A हो गया diagonal, एक diagonal तुझे दिया ही हुआ है, ये दूसरा diagonal हो गया, half D1 cross D2 से इसका area निकाल लेता हूँ, इसको A1 बोल देता हूँ, half D1 cross D2, C1 की जगा ले लो, 12A plus 4B, अच्छाए B था, C नहीं था, B था, ठीक है, एकी बात है, 12A plus 4B cross B minus A, और ये cross product जड़ा distribute करो, भाई साब, cross product को distribute करो, cross product को distribute कर दीजिए, तो half, 12A cross B, 12A cross B, A cross A वाला 0 लिख रहाँ सीदे, B cross B 0, minus 4B cross A, minus वाले को plus में change करके उल्टा कर दो, यार इसका क्या हुआ हुआ, हमारा pole तो रही गया है, अरे भाई, इसका answer B था ना, चलो, देखते हैं, पहले result तो देख लें, क्या बात है, very nice, हाँ, तो वापस इसको plus कर देंगे बिटा, तो 12A cross B, और minus को हटा के, plus 4A cross B, 12 और 4, 16 हो गया, 16 का half गया, तो 8 times A cross B हो गया, 8 times A cross B, इसका area आ गया, ठीक है, अब तो हो गया, बस स्वाल तेर को क्या पूछा है, यह जो area मैंने A1 लिया है, यह A1 है, और यह वाला area of S, जो था वो A है मेरा, यह वाला, तो A1 upon A का ratio निकालना है, A1, यह है, A को divide करेंगे, 8 हा रहा है, D option, D option बन रहा है, सही है ना, मजा आया की नहीं, देख कितना easy question है, जिसको यह formula आता है, जट से इसको exam में बिटा कर देगा, सही है की नहीं, अब धीरे-धीरे असान लगेगा, जिसको लग रहा है ना, सर, vector थोड़ा सा, शुरू में tough लग रहा है, मुझे घवरामत, धीरे-धीरे असान लगेगा, tough तुझे तभी लग रहा होगा, अगर तू पहली बार पढ़ रहा है, बिटाई से, हम, चलो, एक और देखते हैं, एक और देखते हैं, भई, area of parallelogram की बाते चल रही हैं, तो क्यों ना, एक और इसी पर ले लेते हैं, ठीक है, जो पहली बार पढ़ रहे हैं, घवराए नहीं, अभी 6 गंटे निकलने दे, फिर तुझे भी easy लगेगा, a vector is alpha 2j cap minus k cap, b vector ऐसा है, area of parallelogram whose adjacent sides, देख अब क्या sides की बात की गई है, vectors a and b मतलब, area जो है a cross b होगा, a cross b का magnitude लेना है, वो बराबर है इसके, ओके, तो this, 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 इसकी value बतानी है, यानि साफ समझा रहे हैं, किसी तरह alpha alpha खेलना है, alpha निकालना है, area का formula लगाता हूँ, a cross b, i, j, k, alpha 2 minus 1, alpha 2 minus 1, minus 2 alpha 1, alpha 2 minus 1, minus 2 alpha 1, तो i cap 2 plus alpha minus j cap, alpha minus 2, plus k cap, alpha square plus 4, और इसका भी बेटा magnitude ले लेता हूँ, तो root alpha plus 2 whole square, plus alpha minus 2 whole square, इसका तीनों का square कर देता हूँ, ये हो गया, area का एक तरह से magnitude निकलाया, है ना भई, हाँ, सर कैसे पता चला, a cross b लेना है, अरे यार, कमाल कर रहा है तू, सीधे सीधे बोला है न, area of parallelogram, जिसकी sides है, a and b, तो भई, area of parallelogram कैसे मिलता है, a cross b से ही तो मिलता है, sides में, diagonal दियोते हैं, तो half d1 cross d2 लगाता, sides दिये हैं, तो a cross b लगा रहा हूँ, कैसी बात कर रहा है, यार, सर, d1, d2 को exchange करने पर, area की direction पर effect नहीं पड़ता है, area की direction पर असर पड़ेगा, बट magnitude पर असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि हमें वस magnitude की ही बात करनी है, अभी तक हर question में, देख, इसमें तो वैसे ही magnitude होता, तो हम mod लगा देते हैं, यहां mod लगा देते हैं, तो वैसे भी वो कटना ही कटना था, और पिछले question में भी हमने magnitude की ही बात करी थी, देख, last में रे लिया था, तो इसलिए direction की tension नहीं लेनी, इसके अंदर, बट हां, अगर vectors दो add कर रहे हो, area as a vector add कर रहे हो, तब direction देखना पड़ेगा, वो ध्यान रखने वाली बात है, चलिए, अब वापस आते हैं इस question पे, तो इसको थोड़ा simplify करने का मन कर रहा है, देख, इसमें 2AB की term कटेगी, है न, तो area जो बनेगा, root, alpha square plus 4, plus 2AB, इधर से भी कटेगा, तो alpha square plus 4, दो बार आ जाएगा, और alpha square plus 4 का whole square हो गया, तो area जो बन गया, 2 times alpha square plus 4, plus alpha square plus 4 का whole square बन गया, but area तुझे बेटा ये दिया हुआ है, यानि कि ये चीज दी हुई है, 15 times, root of 15 times alpha square plus 4, तो alpha square plus 4 हर जगा दिख रहा है मुझे, तो नहीं छेडूंगा, alpha square plus 4 को रखूंगा, और अब squaring both sides किया, so 2 alpha square plus 4, alpha square plus 4 को t भी मान लेता हूँ यार, so 2t plus t square equal to 15t, so t square equal to 13t, t, t काट देता हूँ क्योंकि alpha, t0 तो हो नहीं सकता, alpha square minus 4 नहीं हो सकता, t13, alpha square plus 4, 13, so alpha square आ गया 9, alpha square बेटा 9 आ गया है, है ना भई, इधर देखो भई, अब क्या कर रहा है, alpha तो आ गया, अब कहानी आगे की देखते हैं, 2 mod a square, a dot b mod b square, अच्छा, a dot b निकाल लेता हूँ, सारी चीज़े निकाल लो, a dot b, minus 2 alpha, और plus 2 alpha, और minus 1, वाह, मज़ाई आ गया, minus 1 आ गया, a dot b तो minus 1 आ गया बेटा, ठीक है, अब देखते हैं, क्या लिखा हुआ है, 2 mod a square, 2 mod a square, minus, क्योंकि ये minus 1 था, mod b square, ठीक है, mod a square देखें, alpha square plus 4 plus 1, alpha square plus 4 plus 1, यानि दोनों के ही mod same आ रहे हैं, देखो, mod a square और mod b square, दोनों ही देखो क्या आ रहे है, alpha square plus 5, है न, this square plus this square plus this, तीनों में, दोनों में same है, so alpha square plus 5, common ले लिजिए, so alpha square plus 5 की value पूछी, alpha square 9 था, 9, 5, 14 आ रहा है भई मेरा तो answer, 14 एक option तो दिख रहा है, D option हो गया भई, हम, ठीक है, देख लीजिए, कैसे मैंने calculations को handle किया है, इसी question में बहुत लंबी चौड़ी भी बनाई जा सकती है, में calculations, स्मार्टनेस इसी में है कि आप यहाँ alpha square plus 4 को छेडेना, क्योंकि बार-बार वो term दिख रही है, उसको मैंने t मान लिया, सीधे-सीधे alpha square plus 4 निकला आया, और उसके बाद, उपर जाके भी मैंने जब a dot भी निकाला और mod a mod भी निकाले, वह सब सेम आ गया, last में जाके alpha की value पुट कर दी, चलो बेटा, आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे, अगला question, अब ये homework में दे रहा हूँ तुमें, cross product में चलो, ये कर लेना, ज्यादा कुछ नहीं है, calculations बहुत हैं इसमें, इसको आप homework में complete करेंगे, 2024 का ही है, करा था मैंने easy question है, बस calculation है, पूरा answer आजाता है, तो आप इसको घर पे जरूर निकाल लीजिएगा, a cross b निकालना पड़ेगा यहां से, a plus b निकालना पड़ेगा, और c को कुछ माल लेना, c vector को माल लेना, x i cap plus y j cap plus z k cap, और तुमारा यह solve हो जाएगा, question, x, y, z की values निकाल लेना, चलो भई, आगे बढ़ेंगे, dot cross की बातें, अब हमने basics समझ ली हैं, देख, dot and cross ऐसी चीज़ है, जो बारबार आएगी, ऐसा नहीं है, खतम हो गई, पूरे chapter में लगेगी, एक तरह से मैंने तुम्हें अंदाजा दे दिया है, अब हम next topic पर आते हैं, फिर उसको mix करेंगे, triple product में भी है क्या, dot cross ही है बिटा, पूरे chapter ही dot cross पर बेस्ट है, ठीक है, linear combination in plane, क्या सर यह deleted है, नहीं, यह deleted नहीं है, यह तो सीधा-सीधा है इस syllabus में, stp, vtp delete किया है, जही ने, बट उसके भी सवाल दिये है, तो मैं दिखाऊंगा 2024 के, हाँ, चल, अब ध्यान से सुन, linear combination in plane क्या होता है, एक अंग्रेजी की line लिखी है, उसे पहले पढ़ लेते हैं, फिर उसे अपनी देशी language में, ब्रेक कर लेंगे, if vectors a and b are two non-zero non-collinear vectors, non-zero non-collinear, non-collinear मतलब एक ही line में नहीं है, ऐसे और ऐसे हैं, सर्थ, same plane में तो होंगे ही देख, दो vector हैं तो same plane में हमेशा होंगे, पहली बात आज यही बताई थी, दो vector same plane में हमेशा होते हैं, दो vector collinear जरूरी नहीं हमेशा हो, तो मैंने non-collinear बना लिए, अलग-अलग, then a vector r, एक तीसरे vector r की बात की जा रही है, lying in the plane of a and b, मतलब इसी यह जो ब्रहमान्ड है हमारा, space, कालस, space जो दिख रहा है, मतलब, जो board दिख रहा है हमारा, यह space, board, इसके अंदर, अगर एक कोई तीसरा vector r create करना है, कैसा मर जी, ऐसा सर, कोई कहेगा, नहीं ऐसा नहीं सर, मैं तो ऐसा लूँगा, ऐसा ले ले, जैसा लेना है, ले, कोई भी vector r को हम, r को हम लिख सकते हैं, x a plus y b, where x and y are scalar numbers, so any vector r, can be expressed as, x a plus y b, linear combination, देख नाम क्या है, linear, देख, linear क्या हुआ, x टाइम से linear हो गया, linear x a के अंदर कुछ multiply कर दिया, 2 टाइम से, 3 टाइम से, minus 5 by 2 टाइम से कुछ भी, so linear, a linear b का combination, क्योंकि प्लस है, तो combination हो गया, hence the name, linear combination of two vectors in a plane, दो vectors का linear combination in a plane, मतलब x a plus y b, एक vector उसी plane में, कोई सा भी तीसरा vector देने लगता है, देखो ये बात तुम already बहुत यूज़ कर चुके हो, physics में, कई बार ऐसा होता है, x y plane में vector चाहिए, तो चलो x i cap प्लस y j cap मान लेता हूँ, तो ये तुम क्या करते हो, कि linear combination ही तो करते हो यार, कि i cap और j cap मतलब x y plane में, कोई भी vector लिखना है, तो उसे i cap का linear, और j cap का linear combination लेकर, हमने establish कर दिया, तो ये ही चीज मैं बस तुमें बता रहा हूँ, कि ज़रूरी नहीं है, i, j के terms में ही तुमने लिखना है, कोई भी दो vectors के plane में, तीसरा vector लिखा जा सकता है, उन दोनों के linear combination से, x a plus y b, तो आपको उसी plane का कोई भी एक vector मिल जाता है, सर x y क्या है, इसमें क्या होते है x y, कुछ भी हो सकते हैं सर, जैसे जैसे x y change करोग, एक नया vector मिलेगा, वैसे ही यहाँ पर भी x and y change करने पर, नया vector मिलेगा, ठीक है, तो अब इसका proof क्या है, देख बहुत obvious है यार, मतलब क्या ही बताऊं तुझे, तुमें एक बात पता है, कि अगर मेरे पास एक vector p है, और एक Q है, तो जो resultant है, वो same plane में आता है, यह तो बेटा, सपनों में भी अब तुमें आता होगा, कि resultant of two vectors, four planar होता है, same plane में lie करता है, physics में भी तुमने एक बात देखी होगी, कि दो vectors का resultant, same plane में आता है, नहीं पता, तो अब याद कर ले, resultant always lies in the same plane, तो देखो, A, XA क्या होगा, इसी के parallel XA हो जाएगा, XA multiplied है, फो linear होगा, YB क्या होगा, इसी के parallel YB होगा, और अगर इन दोनों को add कर रहा हूँ, मतलब मैं इनका resultant ले रहा हूँ, भाई, resultant ले रहा हूँ, same plane में ही आएगा, सर लेकिन वहाँ तो I cap unit होता है ना, हाँ, मैं तुझे यही तो समझा रहा हूँ, कि यहाँ तु unit vector के terms में लिखता आया है, perpendicular vector के terms में लिखता आया है, मैं तेरा यह भ्रम तोड़ रहा हूँ, कि जरूरी नहीं है, कि तेरे unit vector हों, और तेरे perpendicular vector हों, जैसे मर्जी हों, टेड़े मेड़े जैसे मर्जी, बस दो होने चाहिए, समझा, हाँ, दो चाहिए बस सर हमें, समझ गया, दो vector चाहिए, उसी plane में घुमने के लिए हमें बस, दो vector चाहिए, समझा बेटा, समझ गया ना, xa plus yb, दो vectors के linear combination से, जैसे मर्जी vector हों, चाहिए, वो बस parallel नहीं होने चाहिए, non zero होने चाहिए, और non collinear होने चाहिए, दो की direction, अब इसमें क्या होता था, दोनो unit और perpendicular होते थे, तो मैं तुम्हें अब बस ये समझा रहा हूं, कि जरूरी नहीं है, वो unit हो, जरूरी नहीं है, वो perpendicular हो, जैसे मर्जी हों, बस collinear नहीं होने चाहिए, तो मुझे linear combination में, कोई सा भी तीसरा vector, उसी plane में लिख सकते हो, ठीक है, तो अब इस पर सवाल कैसा बनेगा सर, देख, जहां पर भी तुझे लिख देना, कि एक vector है, इन दोनों के plane में, तो समझा 100%, उसमें यहीं लगना है, कोटा सा concept है, बड़ा भारी भर कम है, क्या बोला मैंने, जहां भी question में लिखा हो, कि एक vector c है, जो a और b के plane में है, इतनी बात कहीं भी लिखी दिख जाए, एक vector c है, a और b के plane में, तो समझ जा भीया, x a प्लस y भी लेके शुरू हो जाओ से, ठीक है, चल इधर देखते हैं, question से समझाओंगा, तो और मज़ा आएगा, बढ़िया करके समझ जाएगा, ले भाई, तवाल देखते हैं, 2022, June, हम, क्या बाते कर रहे हो भाई, चैट पर, समझ नहीं आ रही मुझे, कौन सी भाषा में लिख रहे हो यार, वो का आमचा जाली जी, लिक्की पाटेल, पाटेल जी लिख रहे हैं, I think ये मराठी लिखना चाह रहे हैं, और मेरी मराठी बेटा, कमजोर क्या, है यह नहीं, तो मैं ये कोछ कुछ समझ नहीं आया, जो तु लिख रहा है, कोई बात नहीं चल, आजा आप, सवाल पर, A vector ये है, B vector ये है, C वे है, three given vectors, let V vector, in the plane of A and B, ठीक है, क्या बोला जा रहा है, V vector है, in the plane of A and B, whose projection on C is this, तो देख, इतनी भाषा से मुझे समझ आ गया, whose projection छोड़, इतनी बात, V is a vector in the plane of A and B, इतनी चीज़ से मैं पकड़ूंगा, कि question, linear combination का है, हाँ, समझ गया ना, V vector in the plane of A and B, तो V vector को मान लेंगे, let V, let V vector is, x times A, plus y times B, A और B की value चिपकाओ, A की जगा लिखूंगा, i cap plus j cap, plus 2 k cap, और B की जगा लिखूंगा, बेटा, 2 i cap, minus 3 j cap, plus k cap, तो V vector हो जाएगा, चीज़ तरह लिख लो, x plus 2 y i cap, x minus 3 y j cap, plus 2 x, plus y k cap, हम, अब V vector तो लिख लिख लिया, मुझे x और y की value चाहिए, हम, अब देख बेटा, V dot j तो 7 दिया है, देख V dot j की value से मैं use कर सकता हूँ, V dot j तो ये वाला होगा, तो x minus 3 y, तो तेरा 7 हो जाएगा, dot with j करूँगा, तो सिर्फ ये बचेगा, राइट, तो V dot j 7 से एक equation आ गई, x और y में, दूसरी equation दिया है, whose projection on C is 2 by root 3, और projection कौन सी दिया है, scalar दी हुई है, तो तू बेटा, पहला वाला formula चिपका देगा, scalar projection वाला, समझ गया, कि V का projection on C is this, तो V dot C cap, आया ना बेटा, चमका की नहीं चमका, scalar projection देगा, याद कर वोई projection वाला formula, slow tube light वालों को, जड़ा याद दिला देते हैं, projection का formula क्या था भई, slow tube light वाले हमारे प्यारे भाई और बहन, कहां है, कहां चले गया भई, projection तो मुझे मिली नहीं रहा, हम्, ये रहा, A dot B cap होता है projection, तो वही चीज़ लगा दी मैंने, कि V dot C cap 2 by root 3 है, C का cap निकाल ले, C का cap बेटा, I cap minus J cap plus K cap by root 3 हो गया, और इसको यहाँ चिपका दे, तो X plus 2 Y, C cap यहीं लिख ले ना, खतम, C cap हो गया, और इनका dot ले ले, V dot C cap, V dot C cap, तो I cap के साथ हो गया, X plus 2 Y, K cap के साथ हो गया, minus X minus 3 Y, और plus K cap के साथ हो गया, 2 X plus Y, upon root 3 है common, और इधर भी 2 upon root 3 था, root 3, root 3 कट गया, root 3, root 3 कट गया भई, root 3, root 3 कट गया, देख यह बीच वाला तो साथ भी यूज़ कर सकते हो, इसे तो साथ था ही, X minus 3 Y, तो X plus 2 Y, minus 7, plus 2 X plus Y, equal to 2, 3 X plus 3 Y, equal to 9, so X plus Y, बराबर 3, तो equations, दो unknowns आ गई, X और Y, बेटाब, solve हो जाएगा, X और Y, तुम्हारा solve हो जाएगा, देख ले जड़ा, X minus 3 Y 7, X plus Y 3, जल्दी से add, subtract ही कर देता हूँ, actually, 1 minus 2 करते ही, X कट जाएगा, तो Y minus 1 हो गया, यानि, X तुम्हारा 4 हो गया, X 4 Y minus 1, तो तुम्हारे, X और Y निकल आए, X और Y निकल आए, तो बेटा, vector V निकल आया, V vector निकल आया, तो सब कुछ आ गया, V dot I plus K पूछा है, V dot I plus K का मतलब क्या हो गया, कि V dot I, V dot I क्या होगा, ये वाला part, तो देख डारेक्ट निकाल लेता हूँ, V dot I, V dot I, plus V dot K पूछा गया है, है ना, तो V dot I का मतलब ये वाला part, X plus 2Y, V dot K का मतलब ये वाला part, 2X plus Y, तो 3X plus 3Y पूछा गया है, 3X plus 3Y तो हमारा अल्रेडी 9 आ गया था, 9 होना चाहिए अंसर D, 9 होना चाहिए अंसर, रॉंग सर, ठीक है, क्या रॉंग हो गया, बता तो सही, काफी दो भाई हैं हमारे वो लिखे जा रहे हैं, रॉंग बार-बार, मुझे तो कुछ खास रॉंग लग नहीं रहा, बाकी तू देख ले, आंसर भी आ गया है क्योंकि मेरा तो, हम, कह रहे हैं सरा, तरीका ही गलत है आपका, ओके बेटा, पर X plus 3Y equal to 7, हाओ, देख, X minus 3Y 7 है, पहली बात तो X plus 3Y नहीं, X minus 3Y, क्यों क्योंकि V dot J 7 दिया न, सोच किसी का dot which J लेता हूं, तो क्या आता है, ये वाला component आ जाता है बस, ये के साथ dot लेने पर बस ये आता है, वाकि दोनों तो 0 हो जाते हैं, सिर्फ ये आता है, तो x-3y, जो coefficient of j है, वो 7 होना चाहिए. चल बेटा, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, तो ये था एक तरह से देख, इसमें दो चीज़े मिक्स हो गई, एक तो linear combination in a plane, जिसमें मैंने यहां से शुरू किया, ये वाली चीज, x-a plus y-a भी, जो अभी पढ़ाई तुबे, और साथ में projection का concept, projection भी मिक्स हो गया, क्योंकि projection से एक equation बनी, v dot c-cap से, चल बेटा, आगे बढ़े, आगे बढ़े, इधर देख, एक और करते हैं, चलो ऐसा ही, ऐसा ही बेटा, एक linear combination का और देता हूँ, linear combination का एक ऐसा ही और देता हूँ, a, b, c, b, 3, coplanar vector, a dot c, 5 है, b perpendicular to c, 122, c1, c2, c3, समझ गए सर, समझ गए, तो basically फिर से वो पूछा गया है, coplanar vectors हैं, मतलब अब तू समझ गया, देख, coplanar को कई लोग box product से जाते हैं, मैं यहाँ पर उससे नहीं जा रहा हूँ, coplanar मतलब, c vector जो है, वो इन दोनों के plane में ही है, coplanar मतलब, same plane में, ठीक है, a cross b dot c से नहीं जा रहा हूँ, मैं linear combination से जा रहा हूँ, क्योंकि यहाँ linear combination में भी, तीनों vector बेटा coplanar होते हैं, right, so मैं c को लिख सकता हूँ, c को लिख सकता हूँ, x times a, जान के तुझे confuse करने को c1, c2, c3 दिया है, ताकि तु बेटा उसको 3 variable लेके चले, बट मैं इसको 2 variables के सवाल में convert कर रहा हूँ, x और y के, ठीक है, lengthy कम बनेगा, x, a plus y भी लिख लिया है, मैंने c को, x times a plus y times b ले लिया है, क्योंकि यह भी c coplanar थे, तो मैंने c को इस तरह से लिख लिया है, आप उसको प्लीज ऐसा ना रखें, उसने जान के तुम्हें confuse करने को दिया है, 2x plus 3y i cap, x plus 3y j cap, 3x plus y k cap, यह बन गया वेटा, c vector, अब a dot c 5 दिया है, a का 2 i cap, j cap, 3 k cap, तो a dot c बनाओ, 2 into this, यह दिया है, 5, a dot c मैंने निकाल लिया, बेटा, 2 vectors का dot product ले लिया, और अब क्या हो गया, 4, 9x, 4x, 9, 10, 14x, k, और 6, 12y, equal to 5, सही लिखा है ना भाई, जड़ा देख लेना, a dot c 5, देख लीजिए, सही लिखा है ना, 9 और 1, 10, 14x, plus k, 3, 9, 3, 12y, equal to 5, एक equation तो xy में बन गई, और दूसरी equation के लिए b dot c 0 दिया है, क्योंकि b perpendicular to c, मतलब यह जो c मान चुके हो, इसका dot with b 0 कर दो, एरा b, इसका dot with b 0 कर दो, अब देख ज़रा b dot c 0, इसका मतलब हो गया, क्या हो गया, b dot c 0 का मतलब 3 into this, 2x plus 3y, plus 3 into this, x plus 3y, plus 1 into this, 3x plus y बराबर 0, तो 6x, 6, 6, 12x plus 9y, 10y, और 16y बराबर 0, तो equation, दो unknowns, फिर से बिटा बाप इसको solve कर लेना, अब x और y निकल जाएंगे, पिलकुल homework में करना है, अब complete x और y दो निकल जाएंगे, और x और y आ गए, तो x, y से ये c1 हो गया, तुमारा, ये c2 हो गया, ये c3 हो गया, निकल गया, यहाँ value डालके answer निकाल लेना, ठीक है भई? तर V में j cap का भी तो coefficient होगा ना, तो वो भी तो आना चाहिए ना, dot product में, in last question, मेरे भाई, मैंने उसको साथ ले लिया ना, सीधे ही, समझा नहीं तू बात को, मैंने इसको सीधे साथ ले लिया, साथ कर दिया, सीधे यहाँ पर साथ कर दिया, इसलिए तुझे wrong लग रहा है, वो actually correct है, इसको अब homework में निप्टा लेना भई, linear combination in a plane, 19y होगा सर, अच्छा, एक सेकिंड, 9, और, एक 10, 339, साही कह रहा है भी, 19y होगा है, 19y, बिल्कुल ठीक है, चलिए, दो equation, दो unknown, solve करेंगे, answer भी, बिल्कुल बढ़िया करके आ जाता है, मैंने निकाला हुआ है, यह आप कर लेना है, अब जैसे linear combination in plane होता है बेटा, वैसे ही linear combination in space भी होता है, space का मतलब, देख, linear combination in space, यह बड़ी interesting बात है, ध्यान से सुनना भई, जैसे अभी मैंने क्या कराया था, linear combination in plane करवाया था, इसमें क्या था, दो vector के plane में कहानी तेरी जमीन में चल रही थी, जमीन में दो vector थे, A और B, तो जमीन में ही तीसरा vector R लिया था, XA प्लस YB, समझ गया, जमीन, 2D, plane, plane मतलब जमीन, दिवार समझ ले, बात वही है, अपनी जमीन देख, जमीन में कोई से भी दो vector, कोई भी दो लाइने देख ले, जमीन में तेरी लाइने होंगी, पत्थर बेहना, वो दो vector अगर कोई से भी दिया है, तर आप इतना अच्छा कैसे पढ़ाते हो, धन्यवाद पहले तो बेटा बहुत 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 दिल से, दिल से कर कोई भी काम तू भी बढ़िया कर पाएगा, इन जेनरल, के एनिधिंग, पढ़ाई कर, तू दिल से कर देख, दिमाग से नहीं, दिल से कर, दिल जोग दे अपना अंदर, पूरी जान लगा के कर, अच्छा लगेगा तुझे भी, थैंक यू बेटा, आपने अच्छी बाद बोली, मुझे और मोटिवेशन मिला इस चीज से, हाँ, तो मैं क्या बता रहा था, आपको भीया जी, जमीन पर अगर हम है, तो एक्स दो वेक्टर अगर है, जमीन पर ही पड़े हैं बिचारे, और तीसरा वेक्टर, अगर हम जमीन पर ही क्रियेट करें, तो एक्से प्लस वाई भी, बट वो जमीन पर ही रह जाएगा, जमीन से उपर नहीं उठ पाएगा, अगर बेटा, उसे जमीन से उपर उठना है, 3D में आना है, स्पेस में आना है, समझा, तो मुझे linear combination in space लगाना पड़ेगा, प्लेन नहीं, स्पेस लगाना पड़ेगा, समझ गया तु बेटा, समझदार व्यक्ती है तू, तो अब हमें 3 vector की मदद लेनी पड़ेगी यहाँ पे, तो अगर आपको अब देखो, 3 vectors, A, B, C, R, non-zero, non-collinear, non-coplanar, मतलब same plane में नहीं है, A अगर ऐसे है, जमीन पे है, B जमीन पर है, और C कहीं टेडा मेडा ऐसे कहीं जा रहा है, ठीक है? समझा? तीसरा vector जो है मैं बनानी रहूं, टेडा मेडा कहीं मर्जी होगा, ठीक है? तीन vectors है, then any vector are in the space, space मतलब होता है 3D, space का मतलब समझ ले, space समझता है ना 3D में, then we expressed as XA plus YB plus ZC, तु इसको already use करता है बेटा, जब भी 3D में कोई vector लिखना होता था physics में, तो क्या करते थे? XI cap plus YJ cap plus ZK cap लिखते थे, 3K linear combination में उस vector को तुम लिखते थे हैं ना, तो वही तो मैं कह रहा हूँ, बस मैं तुम्हें कह रहा हूँ कि वो तीनों vector ज़रूरी नहीं है IJK हो, वो कोई से भी 3 vector A, B, C हो सकते हैं, कोई से भी 3 vector A, B, C हो सकते हैं, ठीक है भाई? हाँ, A, B, C वो 3 वो कोई भी vector हो सकते हैं, तो तुझे plane में आने के लिए, plane से बाहर निकलने के लिए, एक तीसरे vector की मदद चाहिएगी, linear combination में, समझ गया ना कैसे? क्योंकि XA plus YB तो कोई भी इस vector इस plane में दे देगा, और C तेरा अगर ऐसे जा रहा है, visualize का थोड़ा, C ऐसे जा रहा है, तो ZC ऐसे इसी के parallel हो रहा होगा, और जैसे ही XA plus YB plus ZC करेगा, तो कोई भी 3D में एक नया vector, general vector मिल जाएगा, ठीक है, तो ये बात हो गई, linear combination in space की, इसका जो है, इस्तिमाल हम, second half of the lecture में करेंगे, अभी नहीं, आगे की class में करेंगे, ठीक है, तो linear combination in plane पे ज़्यादतर question बनते हैं, बट space में भी हो सकता है, तो अब तुम्हें 2 की जगा 3 vector चाहिए होंगे, बस, क्योंकि variable बहुत आ जाते हैं, इसलिए generally इसके question तुम्हें कम मिलेंगे, but 3 vector के product में हम इस चीज को देखेंगे, थोड़ा सा वहाँ पर पढ़ेंगे, चलो भाई, break sir, अरे यार, रुक जा भाई, तुझे पता है अपना break का मतलब, 3 घंटा, 3 घंटे से पहले no break, तेर को जो इतना बेटा, बेचैनी हो रही है, 3 घंटे से पहले उठने की, तो ये बता, जेई के exam में भी तेर को ऐसे ही बेटा, बेचैनी होगी, उठके जाऊं ज़रा break ले लूँ, इसलिए बेटा, 3 घंटे तो bare minimum तुने बैटना है, जब भी पढ़ने बैठे, 3 घंटे से पहले उठना ही नहीं है, 3 घंटे के बाद अराम से break ले, जितना लेना है, ताकि आदत बन जाए, exam में भी 3 घंटे तक concentrate करने की, नहीं तो होगा क्या, हर एक घंटे के बाद तुझे मन करेगा, अब मैं वाश रूम हुआ हूँ, अब जड़ा देख लूँ, बगल वाला क्या कर रहा है, पानी पिया हूँ, यही सब चलता रहेगा बेटा, हाँ, 9 बजे break देना सर, ठीक है बेटा, 9 बजे दे देने, सेम टू सेम उठके अभी देखियो, तो मैं तेरे को वहीं पे करा दूँगा, इसलिए तु यह मत सोच, कि सर ने घपला कर दिया, एक सवाल करवाया नहीं, तुझे अभी तो बताया मैंने, कुछ नहीं छूटेगा तेरा यार, सब करवाऊंगा, मैंने जान के नहीं करवाया, क्योंकि यही सवाल अभी, थोड़ी देर बाद तुझे, जेई मेंन के अंदर दिख जाएगा, तुझे विश्वास नहीं है न, चल दिखा देता हूं तेरे को, एंड में आएगा, एंड में आएगा वेटा, कहां गया सर, आफ थ्री वेक्टर्स, आप सही है, है बड़ा तेज वैसे इसने देख लिया है, एक 38 नमबर सर स्लाइड थी, उसका question नहीं कराया, आपने है, जी, predictor question था सर, हाँ, यही समझ ले तू, ते हमी question आगया उठके, जल्दी से देखते हैं, अब थ्री वेक्टर्स का product, अब जो लोग यह सोचते हैं, कि सर, यह तो हट गया है, scalar triple product, vector triple product, triple product मतलब, अब तीन तीन वेक्टर को multiply करेंगे, पहली बात तो यह अपने दिमाग से निकाल दो कि हट गया है, तो कि अभी तुम्हें सवाल दिखाऊंगा, तीन वेक्टर multiply करने हैं ना, तो क्या दोनों में dot लगा सकता हूं, पहले तो यह बताओ, क्या दोनों में dot लगा सकता हूं, सोच के देख, क्या दोनों में dot लगाया जा सकता है, तर दोनों में dot लगाने में क्या दिक्कत है, कि a dot b तो आपका scalar हो जाएगा है ना क्योंकि scalar हो गया dot product और scalar का dot with vector तो कुछ नहीं होता भई 2 dot c cap थोड़े ना कुछ होता है ये तो वेहुदा बात होती है वेटा बत्तम इजी है तो 2 dot c cap यानि scalar का dot with any vector कभी भी possible नहीं है इसलिए दोनों में dot नहीं लगाया जाएगा एक में dot एक में cross हाँ सर इसमें लगा सकता हूँ बट प्रोवाइड़ कि सर पहले बत्तम इजी ना हो पहले dot product ना लिया जाए क्योंकि अगर पहले dot ले लिया तो फिर से सर एक scalar number बन जाएगा से 2, 3, 4 उसका cross with c तो बिलकुल again बत्तम इजी हो गई सर यानि कि जब भी एक dot एक cross लगा रहा हूँ तो automatically implied है कि पहले dot नहीं लूँगा पहले cross ही लूँगा bracket इसी में होना चाहिए bracket मतलब पहले ये होगा forward mass rule हाँ पहले ये लेंगे मतलब ये vector बन गया v cross c तो vector है और vector ये भी है अब एक vector का dot with vector अब सर बत्तम इजी नहीं होई अब तो बढ़िया काम हो गया समझ गया हाँ समझ गया यानि अब तू समझ गया कि एक में dot एक में cross काम कर जाएगा मैं बस देख रहा हूँ क्या क्या हो सकता है triple product में दोनों में dot नहीं हो सकता एक में dot एक में cross बिल्कुल होगा बट पहले bracket जब इसमें लगा है दोनों में cross यही तो है भाई combination दोनों में cross तो सर बिल्कुल बिंदास चलेगा हर तरह से चलेगा सर हमें हर तरह से चलेगा क्योंकि इसमें आप पहले इसमें bracket लगा दोगे तब भी इस चलेगा और इसमें आप पहले इसमें bracket लगा दोगे तब भी चलेगा तो नों में सरबढ़िया है ठीक है? तो अब मेरे भाईयों और बहनों अगर आप इसकी बात करें ये जो था, तो कौन-कौन काम का है हमारे एक ये है, एक ये है और एक ये है उपर वाले भाई काम के नहीं है बट ये जो आएंगे क्योंकि ये vector का dot with vector, तो final outcome क्या आएगा इसका सोचो, एक scalar आएगा की vector आएगा इसका ये vector था, उसका last में dot ले लिए इसके साथ, तो finally एक scalar number आएगा एक scalar outcome आएगा इसका तो इसको हम बोलते है scalar triple product, ठीक है STP, scalar triple product STP बोलते हैं भाई ठीक है, STP इसको बोलते हैं, यही STP, ठीक है, यही scalar triple product है और अगर तू अब इसको सोचे, ये cross product finally भी cross करके, finally भी vector आएगा answer, तो इसको बोलेंगे vector triple product VTP, ये भी vector triple product है, VTP ये भाई physics वाला STP नहीं है कहीं तू, physics और chemistry वाला STP लगा दे standard temperature कुछ होता था pressure, standard temperature and pressure, कुछ होता था STP, वो नहीं है, ये अपना maths का STP है, scalar triple product, और वो क्या है vector triple product, तो अब हम एक एक करके, इनके बारे में detail में discussion करेंगे, STP पढ़ेंगे पहले, फिर पढ़ेंगे beta VTP अब पंदरा मिनिट ध्यान से सुनेंगे, STP के बारे में हम बाते कुछ करेंगे, तो scalar triple product जैसा की मैंने बताया, होता क्या है, A dot B cross C होता है, है ना, और अब इसमें मानले, A को तो ले लेता हूँ, A1 I cap, plus A2 J cap, A3 K cap, अब ध्यान से देखना भई, ऐसे ही B vector को ले लेता हूँ, B1 I cap, B2 J cap, C vector को ले लेता हूँ, C1 I cap, plus C2 J cap, plus C3 K cap, अब ध्यान से देखेंगे, तो पहले B cross C लेना होता है, मैंने अभी बताया, पहले B cross C लोगे, क्योंकि इसमें bracket है, B1, B2, B3 C1, C2, C3, और इसको खोलेंगे, चाहेगा I cap into B2 C3 minus C2 B3, minus J cap into something, plus K cap into something, कुछ-कुछ आ जाएगा B cross C, मैं कर नहीं रहा हूँ, पूरा, देखो कुछ derive करना चाह रहा हूँ, इसलिए तुम्हें दिखा रहा हूँ, कि B cross C खोलके ऐसा कुछ आएगा, अब इसका finally A के साथ dot भी लेना है, अब ध्यान से देखना I cap का ये है, यानि ये जो चीज है, कि A1 into B2 C3 minus C2 B3 हो जाएगी, है ना, बस I cap की जगह एक तरह से A1 आ जाएगा, समझा, ऐसे ही यहाँ पर जो J cap है, इसकी जगह एक तरह से A2 आ जाएगा, क्योंकि आप A के साथ dot ले रहे हैं, तो minus A2 into this, और K cap की जगह A3 आ जाएगा, तो क्या मैं बोल सकता हूँ, भाईयों और बहनों, कि अगर मैं I, J, K की जगह A1, A2, A3 डाल दूँ, यहाँ तो ये बन जाएगा मेरा STP, समझा क्या कह रहा हूँ, क्योंकि ultimately जब मैंने इसे खोला, तो I की जगह A1 आ गया, J की जगह ये, तो मैं बोल सकता हूँ, A dot B cross C A1, A2, A3, बस I, J, K की जगह A1, A2, A3 लिख दो, B1, B2, B3, तो ये हो गया, भाई, मेरे STP का formula, हाँ समझ गया भाई, A dot B cross C का ये formula बन गया, A dot B cross C का, जैसे vector का, vector product या cross product का formula होता है न, वैसा ही, बस ये समझ ले, उपर वाला हटा के A1, A2, A3 आ जाएगा, इस determinant की value आपको A dot B cross C देगा, अब जड़ासा कुछ और किया जाए, अभी मैंने यहाँ पे, A dot B cross C लिया था, अब म से देखना, मैंने क्या किया, dot और cross को एक तरह से पलट दिया, पहले cross फिर dot लगा दिया, तो obviously अब bracket यहाँ आ गया, क्योंकि पहले हमेशा cross लेना होता है, पहले हमेशा cross लेना होता है, तो A cross B लेते ही, अब तू खुद सोच, A cross B लेते ही क्या होगा सर, I, J, K, A1, A2, A3, B1, B2, B3, और अब जैसे ही इसका dot with C लूँगा, क्या हो जाएगा, बता, खुद बता, तू खुद बता, जैसे ही इसका dot with C लूँगा, तो भाई, सिर्फ और सिर्फ, I cap की जगा, C1 आने लग जाएगा, मतलब, यहाँ C1, C2, C3, A1, A2, A3, B1, B2, B3, पढ़ रखा है, वो यह जानते हैं कि भाई, दो रो इंटरचेंज करूँगा, दो बार, तो दो बार माइनस आके, ultimately, यह वाली चीज, A1, A2, A3, B1, B2, B3, C1, C2, C3, दो रो दो बार इंटरचेंज करे, माइनस माइनस आके, कट गया, सेम बन गया, यानि कि यह चीज, और यह चीज, सेम बन गई, तो मैंने क्या प्रूव किया है, इस पूरे जो इतनी देर से तुम्हें मैं कहानी सुना रहा हूं, इससे मैंने यह प्रूव किया, कि अगर कभी भी तुमारे पास, A.B.C की वैल्यू जो यह आई थी, यह, और जो A.B.C की वैल्यू है, यह दोनों स A.B.C लिख दूँ, A.B.C लिख दूँ, तो सेम होता है, मतलब STP में .C को इंटर्चेंज किया जा सकता है, STP में .C को आप इंटर्चेंज को ठाके या रख दो, as long as आपने order change नहीं किया, order ABC, order ABC रखते हुए, आपका value जो है, सेम आता है, इसलिए इसको हम, actually अब इसमें द dot आएगा, एक जगा cross आएगा, जहां मर्जी dot लगा ले, जहां मर्जी cross लगा ले, क्योंकि यहां dot में भी सही है, यहां cross में भी सही है, तो इसलिए हम इसको बस ऐसे लिख देते हैं, box ABC, समझे, क्योंकि यह important ही नहीं है कि dot कहा लगा है, cross कहा लगा है, क्योंकि पहले dot लग लगा देंगे जहां मर्जी dot cross लगा लो इसी लिए इसका नाम होता है scalar triple product या box product भी कहते हैं box product क्यों क्योंकि डब्बे में हमने इसको बंद करके ऐसे लिख दिया है box abc ठीक है तो box abc भूलू तो मतलब वोई है a cross b dot c a dot b cross c बात एक ही होती है इसलिए यह property valid है तो दो चीजे बताइए अभी तक मैंने तुम्हें यहाँ पे number one की a cross b box का formula क्या होता है a1 a2 a3 b1 b2 b3 c1 c2 c3 तो तीन वेक्टर्स हैं उनका determinant बना लीजिए उससे एक तरह से आपको stp मिल जाता है दूसरी चीजे बताइए कि dot and cross interchange किये जा सकते हैं कोई फरक नहीं पड़ता ठीक है अब देख इनका properties पढ़ लेते हैं जरा properties सबसे पहले property पढ़ने के लिए actually यह देता क्या है geometrically क्या देता है यह समझ लेते हैं कि box a b c क्या देता है geometrically कैसे तुम्हें पता है भाई देख a cross b क्या देता है area of parallelogram box mod a cross b क्या देता है area of parallelogram देता है वैसे ही box a cross b cross c क्या देता है ध्यान से देखो क्या लिखा है scalar triple product अभी समझाओंगा पहले पढ़ लो geometrically represents volume of parallelopipid यह शब्द बड़ा interesting है volume represent करता है box a b c क्या represent करता है volume represent करता है किस चीज की parallelopipid की parallelopipid क्या होता है सर अभी बताता हूँ उस three co terminus edges co terminus उतलब same starting point वाली sides a b c होंगी उसकी volume box a b c से मिलेगी पहले तो parallelopipid क्या होता है अब दिहान से सुनना भई पैरली लो पैपिड होता है जैसे qvoid क्या होता है यह सोच qvoid क्या होता है तर कमरा हम जिसमें बैठे हैं वो qvoid है बिल्कुल सही बात है qvoid ऐसा होता है basically सारे rectangle जिसकी side होती है वो एक तरह से qvoid है ऐसे ही सोच ले कि जो भी parallelograms की सारी sides है वो parallelopipid हो जाता है तो मतलब 3D parallelogram एक तरह से यह तुने एक parallelogram बनाया ठीक है यह भी एक parallelogram बनाया इस तरह की कुछ चीज इस तरह की कुछ चीज बेटा तुम्हारी क्या होती है एक parallelopipid होती है 3D parallelogram ऐसे समझ ले 3D का parallelogram सारी sides इसकी parallelogram है सारी sides parallelogram है got it इस तरह की figure को हम parallelopipid बोलेंगे सारी sides parallelogram है sir what about tetrahedron वो बात की बात है अभी रुख जा पहले parallelopipid समझ लीजिए क्या होता है तो parallelopipid is nothing but आपने एक parallelogram बनाया और ये भी एक parallelogram बना दिया right दो sides उसकी थोड़ी अच्छी सी figure बना लेते हैं एक parallelogram हो गया ये भी एक parallelogram हो गया something like this हाँ बढ़िया सबन गया इस तरह की figure को हम parallelopipid बोल देंगे चलो अब ध्यान से देखेंगे जरा parallelopipid में मैं कह रहा हूँ अगर तीन four terminus edges मानले ये वाली side है तुमारी A और ये है तुमारी B और ये है C तो ये जमीन है ऐसे समझ ले ये वाला base है वो ऐसे height जा रही है ठीक है थोड़ा color कर देता हूँ तो समझ आ जाएगा ये तुमारी एक तरह से base है ऐसे समझ लो, यह base है, यह ऐसे height है, उपर की तरफ, यह छत है इसकी, तो अगर 3 co-terminus edges, मतलब एक ही vertex से निकलती हुई 3 sides अगर ABC है, obviously यह देख perpendicular नहीं है, क्योंकि यह सब parallelograms है, right, they are not rectangle, तो इसकी जो volume आएगी figure की, यह मैं बोल रहा हूँ, box ABC से मिलेगी, यानि A dot B cross C से मिलेगी, box ABC से इसकी volume मिलेगी, इस figure की volume मिलेगी, कैसे देख, बहुत असान तरीके से proof कर सकता हूँ, B cross C से क्या मिलेगा, देख, सर, B cross C से तो area of base मिलेगा, area of base मिलेगा, B cross C से, B cross C के magnitude से, right, यह तो हमने पढ़ा था cross product में, और B cross C की direction क्या होगी, सर, B cross C की direction, B cross C, ऐसे उपर perpendicular होगी, B cross C की direction, ऐसे होगी, right, अब ध्यान से सुनना भई, A और B cross C के बीच में मानले angle theta ले लेता हूँ, तो mod A यह हो गई, mod A cos theta यह height हो जाएगी, तो mod A cos theta, क्योंकि अगर मैं cos projection ले लूँ, इसका A का cos projection perpendicular पे ले लूँ, तो height निकल के आ जाएगी ना, इस figure की height आ जाएगी, तो area of base into height कर दूँगा, तो volume हो जाएगी, volume क्या होती है, इस तरह की figure की, area of base into height, area of base थी mod B cross C, height थी, mod A cos theta, और theta था इन दोनों के बीच में angle, यानि की, A dot B cross C ही तो हो गया भई, cos theta की definition लगी हुई है, mod A, mod B cross C cos theta, तो A dot B cross C ही तुमारी volume होती है, वेटा, prove हो गया, that volume of parallelopipid, proof का कोई जरुवत नहीं है, बट still, बता दिया है, मैंने, याद ये रखना है तुम्हें, कि volume of parallelopipid होती है, A dot B cross C, A dot B cross C तुम्हें, volume of parallelopipid देती है, ये first property थी, right, अभी use करेंगे से, further second property मैंने तुम्हें बता दी, कि A dot B cross C और A cross B dot C, box A, B, C, सब बरावर होते हैं, in fact, box B, C, A, के बरावर, box C, A, B, के भी बरावर हो जाएगा, क्योंकि A, B, C, B, C, A, C, A, B, बरावर होंगे, क्योंकि दो-दो बार row interchange हो जाएंगी, determinant, determinant की सारी property अभी यहां चलेंगी, सोच, box A, B, C, is minus A, C, B, क्योंकि दो-row interchange B, C, को अगर interchange कर दिया, CB बना दिया, तो minus बाहर आ जाता है, determinant में तुम पढ़ चोके हो, कि दो-row interchange करके minus आता है, फिर तुमने यह वाला formula तो देखी लिया, अगर A, B, C, A vector है, तो box A, B, C का formula, determinant of A1, A2, A3, B1, B2, B3, C1, C2, C3, further तुम एक और चीज़ बता सकते हो, box A, A, B क्या होगा, मतलब अगर दो-row same हो गई एक तरह से, देख, vector को तु बिलकुल determinant की तरह treat कर, STP को, अभी मैंने बत यहां same रख दिये, तो 2-row same बन जाएंगी, 2-row same होते ही, determinant value तो 0 हो जाती है, तो box A, A, B, 0 हो जाएगा, box A, A, B, तुमारा हमेशा 0 बनेगा, जब भी तुमें box में 2 vector same दिख जाएं, तीदे 0 चिपका दो, right, उसके बाद, बच्चों वाली property थोड़ी सी, अगली वाली देख one shot पढ़ना था ना यार, वो तो बहुत ही basic चीज है, जो already मंजिल में हो चुकी है, अगर ABC coplanar है, coplanar का मतलब तो तू समझता है बेटा, same plane में मतलब ये जो है, एक तरह से डबा बने गई नहीं, same plane का मतलब ये जो ऊपर ये निकल रहा है, TD में नहीं जा पाएगा, सब कु अगर उसको पिछकाद होगे, तो तीनों vector same plane में आ जाएंगे, जमीन पर पहुंच जाएगा, यानि volume 0 हो जाएगी, तो अगर coplanar vectors है, coplanar vector है, यानि box ABC 0 हो जाएगा, यानि ABC को हम linearly dependent भी कहते हैं, क्योंकि coplanar आ जाएगा, तो linear combination लग जाएगा, आज बताया था ना, कि linearly dependent मत लव coplanar बन जाएगे, यानि XA प्लस Y भी linearly dependent भी बोलते हैं, linear combination को, फर्दर अगर non coplanar है और box A भी सी positive आ जाए, तो क्योंकि box है क्या determinant value ही तो है, एक तरह से, box जो है वो एक तरह से determinant value है, तो determinant value तो सकता है negative भी आ जाए, बट volume है सर negative कैसे आएगी, तो volume में mod लगा लेंगे, बस simple volume में mod लगा लेंगे, तो अगर ये positive आ जाए, तो right-handed system बोला जाता है, और अगर negative आ जाए, तो left-handed system बोला जाता है, यही लिखा है, negative का मतलब तीनों vector का left-handed system है, बस यही मतलब है इसका, कई बोलते तीन vector right-handed system है, तो box ABC को positive रख देना, आ सकता है सवाल, अगर vector left-handed system ब नंबर है, तो एक रो में से बहार आ जाता है, के बहार आ जाएगा, ए प्लस भी वही वेक्टर वाली, determinant वाली property है, ए प्लस भी वहे, ए और भी अलग-अलग कर लिए, ए और भी वेटा अलग-अलग कर लिए, ठीक है, और इसके बाद अब, टेट्राहेडरन नाम की भी एक जोती है, जैसे वाल्यूम ऑफ पैरलीलोपेड होता था, देख पैरलीलोपेड बता दिया मैंने, ऐसी थ्री डामेंशनल तुम्हारा एक तरह से ये हो गया, अब टेट्राहेडरन तुमने शायद केमिस्टी में पढ़ा होगा भई, इथेन वगेरा ये सब टेट्राहेडरन होता है, मतलब एक बेस होता है, ट्राइंगुलर ऐसा, एक ट्राइंगुलर बेस है, ऐसे मालो, ये ट्राइंगल है, और ऊपर एक ऐसे वर्टेक्स जा रहा है, ये, O, A, B, C, ऐसा कुछ हो गया, O, वर्टेक्स ऐसे ऊपर है, तो इस काइंड आफ फिगर इस कॉल्ड और उपर एक वर्टेक्स तीनों ट्राइंगल के बेस वर्टेक्स से जोड़ दीजिए, इस इस कॉल्ड टेक्ट्राहेडरन और अगर इसकी तीनों साइड, A, B, C हैं, तो वॉल्यूम आफ दिस टेक्ट्राहेडरन में बस क्या होता है, जैसे इसमें बॉक्स ABC होता है, इसमे सॉलिड स्टेट बगेरा में भी पड़ा होगा तुमने, तो वन सिक्स्थ बस बहार मल्टिप्लाइ हो जाता है, टेट्राहेडरन की वॉल्यूम में, यही लिखा हुआ है, यही लिखा हुआ है, बाकी एक प्रॉपर्टी यह है, A प्लस B, B प्लस C, C प्लस A का बॉक्स जो ह इसका प्रूफ बड़ा असान है, कैसे, देख बॉक्स की डेफिनेशन क्या है, इन दोनों का क्रॉस इसका डॉट, बस बॉक्स जब भी आए, इससे तुम हर सवाल को अप्रोच कर सकते हो, इस क्रॉस दिस, और फाइनली डॉट विद इस, पहले दो का क्रॉस तीसरे से डॉ ले लिया मैंने, उल्टा भी कर सकते थे, पहले इन दोनों का क्रॉस फिर इससे डॉट बात एक ही है, और अब इसको खोल विटा, A क्रॉस भी आएगा एक, A क्रॉस C आएगा, B क्रॉस भी आएगा, वो तो 0 होगे, अब B क्रॉस C आएगा, और इस पूरे का डॉट विद ल सर, A, B, C और B, C, A सेम कैसे हुआ? देख बिटा, A, B, C में क्या आएगा? देख, बॉक्स A, B, C में आएगा ये, A1, A2, A3, B1, B2, B3, C1, C2, C3, B, C, A में क्या होगा? दो बार रो, दो रो इंटरचेंज हो जाएगी न, उपर B1, B2, B3, फिर C1, C2, C3, फिर A1, A2, A3, तो बॉक्स A, B, C, B, C, A, C, A, B, तीनों बराबर हो जाएगे? क्योंकि दो दो बार दो रो इंटरचेंज हो जाएगी, समझ गया कि नहीं समझा? कहां गई प्रॉपर्टी? क्योंकि A, पहले A लिखा है, फिर B, फिर C, तो सोच B, C, A में क्या होगा? बेसिकली तुमने A और B को पहले इंटरचेंज किया, फिर तो यहाँ माइनस B, A, C हो गया, फिर A और C को इंटरचेंज किया, एक और बार माइनस आया, तो B, C, A हो जाएगा, that is the logic, इसलिए यह दोनों सेम आ जाएगे, राइट? कहां था मैं? बता रहा था मैं तुम्हें, तो A क्रॉस B, प्लस A क्रॉस C, प्लस B क्रॉस C, डॉट C प्लस A आ गया, अब देख, अब ज़रा ध्यान से देखेंगे भई, क्या हो जाएगा, देखो, A क्रॉस B, डॉट C, पहला वाला इससे मल्टिप्लाए होगा, राइट? A क्रॉस B, जो है, डॉट C होगा, तो यह तो box ABC बन गया हाँ sir, A x B dot C तो box ABC होता है, फिर A x B dot A आ जाएगा, तो बेटा, A x B dot A क्या होता है A x B देख रफ में A x B dot A का मतलब box A, B, A हो गया box A, B, A में आपने अभी बताया, दो vector same का मतलब ये value, 0 हो गई तो ये वाला, A, B, A वाला, 0 आएगा, समझ गया A, B, A वाला, 0 आएगा, ऐसे ही A, C A, C, C, ये A, C, C देगा, 0, A, C, A देगा, 0, समझ रहे हो ना B, C, C, 0, B, C A बचेगा, तो मतलब box B, C, A बचेगा, बस पहला बस ABC बचेगा, बाकि सब 0 हो गए wrong sir क्या wrong हो गया क्या हो गया बेटा क्या wrong हो गया यार, तुम भी box ABC, BCA और ABC और BCA बरावर होते हैं, मैं पता है अभी बताया box ABC और BCA क्योंकि दो-दो बार interchange होता है तो इसको भी ABC लिख सकता हूँ तो ये two times box ABC बन गया तो ये property मैंने प्रूफ कर दी है, 10th वाली तुमारी 10th property प्रूफ हो गई है सर, plus आएगा मैंने कहां plus नहीं लिखा कहां plus नहीं लिखा भाई कहां plus नहीं लिखा बता सही तो लिखा है यार इसका box खोला तो this cross this dot this लिख दिया, इन दोनों का cross dot with this सही तो लिखा है कहां पर plus आएगा cross ही तो आएगा बेटा, इमैं bracket खोल रहा हूँ a cross b, a cross c b cross b 0, b cross c क्या हो रहा है तुझे मुझे तो समझ नहीं आ रहा भाई, तुम लोग क्या बोलना चाह रहे हो b cross c लिखा है सार आपने अच्छा रहे यार, तुम भी, ओहो, ये कह रहे हो तुम लीजिये भाई साहब अब आपके दिल को खुशी मिल गई खुशी मिल गई भाई ये वताओ, नरसरी कक्षा में हो का हैं, जो ये सब बाते कर रहे हो अब एक करा तो सही है आगे लिखा तो plus से खोला तो वैसे ही है चल ठीक है बट practically तुम सही बोल रहे हो अब plus होना चीजिए, खीक है भाई, कर दिया है मैंने bracket खोल दिये, और आगे की कहानी वही है, tape recorder मिल्कुल सही चला है आगे सही है जब अधस्ती time waste कर रहे हो यार तुम भी चल आगे देखते हैं बिटा तो अब एक बहुत ही जबरदस्त question इसके उपर करते हैं एक दो question फिर बचे हुए question break के बाद कर लेंगे करने तो देख बहुत question है भी और बहुत property भी है स्टीपी पर ठीक चल रहा है अपना कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ज़्यादा कुछ बचा भी नहीं है सही बताऊं तो अब स्टीपी वीटीपी vector equation तीन चार चीजें ही बची है सर ब्रेक नौ बजे जल्दी बताओ चलो ब्रेक अभी करना है या बाद में करना है क्या कहते हो हाँ सर वी ओल लव यू I also love you बेटा हाँ अभी सर अभी नौ बजे अभी अभी सर कुछ लोग कह रहे हैं नौ बजे कुछ लोग कह रहे हैं अभी नौ बजे वाले काफी जादा दिख रहे हैं मुझे चलो पोल कर लिया जाए ठीक है हाँ A option है नौ बजे और B option है अभी अभी करना है सर ब्रेक अभी बिलकुल अभी सर बिलकुल बैठानी जारा मुझसे और C और D तो तुझमें पता ही है बेटा C और C प्लूटो वासी और D तेरा बेटा मार्स वाले है ना ही करना तो ही अच्छा है C और D तो A और B दो option के सवाल में तू बेटा C टिक कर गया आएगा एक्जाम में भी है ना चलो भाई देखते हैं क्या कहते हो तुम जो भाई ज़्यादा आएगा वोट वहाँ पर अपन कर लेंगे ठीक है simple democracy में हम जीते है वैसा ही कुछ करेंगे काफी सारे mixed answer दिख रहे है मुझे A और B में चलो भाई क्या किया जाए मेरे हसाब से तो break अभी भी कर सकते हैं वैसे चलो 9 पीम पे भी कर सकते हैं ऐसा कुछ नहीं है answer मेरे हसाब से A तुमारा majority होना चाहिए 9 पीम वाले जादा है तो थोड़ी देर और लगा तू यार यह देख जो लोग यह 44 वाले हैं और जिने अब पीडा मच रही है कि अरे सर आपने भी A कर दिया और A वाले जीत गए तो यह सोच यह वो बच्चे हैं जो पढ़ना चाहते हैं ठीक है और और समझ गया ना विटा हाँ ऐसे मैट्स में जैसे प्रूव होता है ना बिल्कुल वैसी B से उठके A में अब तू आ जा तो A वाले जीत गए हैं इसलिए हम थोड़ी देर और 9 बजे तक खीचेंगे चलो पढ़ ही लेते हैं That one random guy is saying नाम तो देख लो that one random guy Sir VTTPP is not in syllabus Master Batman कह रहे हैं अच्छा अच्छा Bruce Wayne साहब आप से हम यह कहना चाहेंगे कि syllabus में क्या है क्या नी आप हमें वो decide करने दे आप अपने कुंडो से लड़ाई करें रात में जाके इधर उधर पिटाई करें सूपर हीरो बने Gotham City को बचाएं बाकी इस चीज़े हम पर छोड़ दे और थोड़ा समय मिल जाए तो बीच में maths पढ़ लें ताकि आपका JV क्लियर हो जाए साथ-साथ अगर second option होना चीज़ ना देख भाई पकड़ा गया कभी Batman हाँ तो फिर क्या होगा तेरा समझ गया ना? Batman चल अब स्टार्ट करें सर चाय पीलो अब कहां से पीलू? यहां कोई चाय बनाने वाला थोड़ी बैठा है मेरे पास पानी पी सकता हूँ हाँ पानी तो जरूर है एक बोल रहा है सिग्मा स्टूडेंट सिग्मा है भाई यह हाँ यह आया बीच बिचाव कराने सर ना आपकी ना हमारी साड़े आठ बजे हम अरे यार अभी देख ऐसे निकल जाएगा आदा घंटे में तुझे पता भी नहीं लगेगा एक घंटा निकल जाएगा सर यह कौन सी कैलकुलेशन है पेटा यह मैट्स में चलती है जब पढ़ाई में मन लग जाता है तो ऐसी होती है अलफा बिलॉंग्स टू आर एंड थ्री वेक्टर्स ए बी सी देन दे सेट एस अलफा ए बी सी आर को प्लेनर जब भी को प्लेनर है तो सर लीनियर कॉम्बिनेशन ना लगाओ देख लीनियर कॉम्बिनेशन में तब लगाता हूँ अज तू सोचेगा सर कभी आप को प्लेनर में लीनियर कॉम्बिनेशन लगाते हो देख जब पूरा एक वेरियेबल वेक्टर था पूरा एक vector गायब था C तो मैंने का भईया इनको linear combination में ले जाओ क्योंकि C मेरे को निकालना पड़ेगा पूरा का पूरा बट यहाँ पर अगर तू देखेगा इसमें सब जगा एक ही variable alpha तीनों में घुसा हुआ है तो linear combination से भी जा सकता हूँ बट फाइदा नहीं है क्योंकि कोई भी दो vector मुझे fix नहीं दी एक time बहुत जादा लग जाएगा तो अब मैं इसका box product से जाऊँगा box को 0 रख दूँगा दोनों सही हैं बाकी लगा दोनों सकते हो co-planar के लिए linear combination in plane भी लगता है और बेटा आपका box product 0 भी लगता है जल्दी से box product को 0 मतलब alpha 1 3 box कैसे मिलता है a1, a2, a3, b1, b2, b3, c1, c2, c3 इसको 0 रख के तुम्हें जल्दी से जो भी मिल जाए alpha into 3 minus 2 alpha minus 1 into 6 plus alpha square plus 3 into minus 4 minus alpha बराबर 0 3 alpha minus 2 alpha square minus 6 minus alpha square minus 12 minus 3 alpha 3 alpha 3 alpha कटा 3 alpha square minus 18 3 alpha square बराबर minus 18 बेकार की बात possible ही नहीं है alpha real number दिया था ऐसा कभी possible ही नहीं है so empty set हो गया कोई भी alpha की value नहीं आई b option answer हो गया easy hmm इसको c ले ले लेते हैं तो projection of a cross b यानि a cross b dot c cap की value 30 है समझ गया बेटा यही तो होता है projection कि a cross b का projection on this तो इसका dot इसका cap यह 30 है भाई तो a cross b dot c upon magnitude of c चार चार आट एक नो तीन इसको एक्सपांड कर दीजिये तर हमें भी solve करने दीजिये बेटा मैंने को इसको इसको एक्सपांड कर दीजिये तर हमें भी कौन सा तेरा pen पकड़के बैठा हूँ मैं अराम से तू pen उठा और अपना solve कर मैं तो तुझे देख दिखा रहा हूँ कि भई तू चेक कर सकता है कि सही आया है कि नहीं जी तो अब इसको expand करते हैं alpha into minus 2 plus 2 alpha minus 1 into minus 4 minus alpha और minus 1 into 4 plus 1 5 equal to 90 तो minus 2 alpha plus 2 alpha square plus 4 plus alpha equal to 95 तो 2 alpha square minus alpha equal to 91 2 alpha square minus alpha minus 91 equal to 0 हाँ अब बता बेटा इसको क्या करेंगे अब तो सरे factor हो जाएगा 13,7,0,91 होता है और एक यहाँ से दो उठा लूँगा तो 13 और 14 factors बन गए तो 2 alpha square minus 14 alpha plus 13 alpha minus 91 बराबर 0 तो 2 alpha plus 13 alpha minus 7 बराबर 0 alpha की value minus 13 by 2 और 7 अब बुला है alpha बुला है positive है तो alpha को 7 ले डालो भाई D option अपना कितने easy question है यार देक direct formula based questions है है ना भाई जी चलो भाई पढ़ाई में ध्यान लगाईए सब लोग पढ़ाई में ध्यान लगाए चैट से बहार निकल कर जो लोग पढ़ रहे है बिटा वो चैट शायद कम कर रहे है और जो लोग चैट पे लगातार बस चैट कम spamming कर रहे हैं वो मतलब पढ़ नहीं रहे है simple सी बात है इसलिए बिटा पढ़ने में ध्यान लगा चैट में सिर्फ तब दे आंसर जब आंसर देना हूँ कुछ चैट को अपना main मकसद बना दे इस batch का एक ये देते हैं भाई चलो advanced का सवाल भी उठा लेते हैं लगे हाथो बिटा एक advanced का भी सवाल करी लेते हैं सर वहाँ पे 90 कैसे हो गया मेरे भाई c cap था ना c upon magnitude c का magnitude मुझे 3 दिग गया 4, 4, 8 और 1, 9 का root 3 तो 3 जब cross multiply होता है 30 के साथ तो बहे turn up बे आता है तुनिया जानती है ये बात तू भी जान ले हम हम चलो बेटा इस question को देखेंगे a, b कुछ vectors दिये हैं consider a vector c alpha a plus beta b projection of c on vector a plus b अच्छा समझ रहा हूँ तो a plus b पहले तो निकाल लेते हैं a plus b हम निकाल लेते हैं हम समझ गया projection of c on a plus b तो a plus b देखो क्या हो गया 3i cap plus 3j cap है न तो a plus b का cap निकालना है क्योंकि projection of c dot a plus b cap निकालना होता है न तो 3i cap plus 3j cap upon root 3 square plus 3 square तो यह i cap plus j cap by root 2 हो गया अब हमें क्या निकालना है c dot a plus b cap projection of c upon a plus b is 3 root 2 तो c alpha a alpha a हो गया c को लिखी लोना है c को अलग से करके लिख लेता हूँ linear combination दिया है अगर तू ध्यान से देखे यह c को alpha a plus beta b मतलब c equal to alpha into 2i cap plus j cap minus k cap plus beta into i cap plus 2j cap plus k cap 2 alpha plus beta into i cap alpha plus 2 beta into j cap plus beta minus alpha into k cap right अब हमें क्या बोला गया है c का dot इसका cap के साथ ले लो तो c तो यह था और a plus b cap यह था तो इसके साथ इसका dot लेना है तो 2 alpha plus beta y root 2 plus alpha plus 2 beta y root 2 equals to 3 root 2 तो 3 alpha plus 3 beta root 2 उधर गया 3 दो निचे तो alpha plus beta तो तुमारा 2 आ गया भाई साब alpha plus beta निकल कर 2 आ गया है ठीक है अब आगे बढ़ते है जरा करना क्या है सर और तो कुछ data दिया नहीं है minimum value कुछी है minimum अच्छा minimum में कुछ खेल बसा हुआ है minimum में कुछ ना कुछ करना है क्योंकि दो variable है alpha बीटा तो देख c dot c ये तो c dot c हो गया minus a cross b dot c हो गया मैंने dot c खोल दिया बेटा और अब मज़ेदार बात देख क्या है ये वाली चीज तो 0 है a cross b dot c क्यों 0 कह रहा हूँ अब तुम बताओ निकालने की भी ज़रूरत नहीं है कहीं बैटके निकालोगे a cross b dot c 0 है क्यों क्योंकि अगर तुम बेटा थोड़े समझदार हो और तुम ध्यान से सुनते हो क्लास में तो ये c को क्या लिखा alpha a plus beta b यानि c coplanar है a और b में linear combination है यानि c vector क्या है a and b के coplanar है c is in plane of a and b यानि की box a b c तो 0 होगा ही होगा भई क्योंकि coplanar होगा है न तीनो box a b c 0 होगा इसलिए मैंने ये चीज 0 रग दी ठीक है भई तो यानि बस हमें c dot c यानि c square की minimum value चाहिए mod c square की minimum value चाहिए mod c square यहां से निकल जाएगा 2 alpha plus beta का whole square alpha plus 2 beta का whole square beta minus alpha का whole square इस चीज की minimum value create करनी है तो अब क्या करूँगा alpha plus beta को 2 तो बेसिकली beta तो मैं calculus का इस्तिमाल करना है थोड़ा बहुत की दो variable है alpha बीटा एक को इस equation से उड़ा दो और एक variable के terms में पहले ले आओ फिर calculus लगा के minimumा निकाल लेंगे समझे तो मैं क्या कह रहा हूँ जैसे alpha plus beta 2 है तो यहाँ alpha plus 2 whole square बेसिकली बीटा को उड़ा दो 2 minus alpha सब कुछ alpha के terms में ला रहा हूँ सब कुछ alpha के terms में ले आया जड़ा open करते हैं alpha square plus 4 plus 4 alpha 4 alpha square और 5 और 1 6 6 alpha square 4 8 12 minus 12 alpha 16 4 24 6 common alpha square minus 2 alpha plus 4 और अब तो quadratic ही बन गई बेटा इसका minima या तो derivative 0 रख दे या सीधे whole square बना दे क्योंकि दिख रहा है इस दिख रहा है सीधे alpha minus 1 whole square plus 3 कर दिया और minima के लिए इस चीज को 0 कर दिया तो 6 तरीजा 18 आ गई minimum value minimum value आ गई 18 minimum value आ गई 18 ठीक है तो बेटा देखो ये वाली चीज है कि आप अगर ध्यान से देखें mains advanced में similar ही तरीके के question आ रहे हैं वोई linear combination वोई STP वगेरा mix करके mains में आया था वही advanced में आ गया question minimum value पूछी गई थी right whole square बना के मैंने निकाली आप यह derivative जीरो करके भी निकाल सकते हो कोई दिक्कत नहीं मैंने यहाँ पे alpha रखा beta eliminate किया आप alpha भी eliminate कर सकते थे बीटा का function बना लेते बस एक का function बनाना है तो मिनिमा निकाल लेंगे चल बेटा आगे बढ़ेंगे STP की कुछ properties मैंने बता दी है अब एक property बहुत जबरदस्त है जो काफी बार काम आती है box ABC का whole square a.a, a.b, a.c, b.a, b.b, b.c advanced में इसमें question भी आया हुआ है c.a, c.b, c.c इसमें भी पहले आया हुआ है यह होता है box ABC का whole square सर यह कैसे आता है देख matrix, determinant, हर चीज का answer है determinant, इसका determinant होता है a1, a2, a3 b1, b2, b3 c1, c2, c3 और अगर मैं इसका whole square लिख रहा हूँ तो यही determinant दुबारा लिख सकता हूँ है ना, और determinant में तुमने पढ़ा है कि भई transpose भी कर सकते हो a1, a2, a3 ऐसे लिखने की जगा ऐसे लिख लो और वेटा determinant multiplication कर this into this है ना, first row first column तो देखिए आ जाएगा a.a बन जाएगा पहली term first row second column a1, b1, a2, b2, a3, b3 a.b बन जाएगा first row third columns, a.c and so on सारी की सारी terms बनती जाएगी, समझ गए जैसे matrix multiplication होता है विल्कुल वैसे ही सारी terms तुमारी ये वाली बनती जाएगी तो very very important formula इसको याद रखेंगे box a.b.c whole square इसके बराबर होता है c.c हाँ last में c.a लिख दिया है मैंने c.c होगा symmetry है, वो तो दिख रहा है तुम्हे symmetrical terms बनेंगी बेटा राइट तो ये याद रखेंगे एक और इसी तरह का होता है थोड़ा सा से एक advanced version है तरह से जो आपको बहुत interesting formula है property, last property, 12th property of stp that is अगर अभी तक देख क्या था ध्यान से सुनना भई अभी तक i, j, k के terms में थे बहुत important बात बोल रहा हूँ, ध्यान से सुनेंगे अभी तक vector i, j, k के terms में थे, तो तुमने सीधे के सीधे box a, b, c का ये formula लगा दिया, क्या है a1, a2, a3, b1, b2, b3, c1, c2, c3 what if वो vector i, j, k, के terms में ना हो vector जो है, किसके term में हो किसी और तीन vectors के linear combination में हो मतलब, अगर इस तरह के हुए, मानले, a vector है, a1, l plus a2, m, plus a3, n, i, j, k की जगा l, m, n के linear combination में है b, b, s, a, i, c, b, s, a, i, so जो formula हो जाएगा, बेटा coefficient वाला तो determinant आई गया box a, b, c का formula हो गया determinant of a1, a2, a3 b1, b2, b3, c1, c2, c3 तो रहेगा, साथ में box element भी multiply हो जाएगा, बस इतना सा, तो मतलब क्या है सर, इसका मतलब यह है, मान लेते हैं हमारे पास एक vector है, v1 2a minus 3b, plus 4c example के तौर पे दे रहा हूँ v2 है, 3a plus b, plus c और v3 vector है minus 4a minus 2b, plus 5c example के तौर पे, right ऐसा कुछ है, मान लेते हैं, और box v1, v2, v3 पूछा जाए तो आप इसको सीधे-सीधे लिख सकते हो पहले तो coefficients का determinant बना लोगे, 2 minus 3, 4, 3, 1, 1 minus 4, minus 2, 5, और box a, b, c को side में चिपका दोगे, बस ये मैं तुम्हें बोलना चाहता हूँ अगर linear combination तुमारे vectors का a, b, c, k terms में है, या मतलब l, m, n कोई भी हो i, j, k के लावा कोई भी है तो आप stp को that determinant into the stp of the other three vectors लिख सकते हो जैसे सर इसका सवाल करा दीजिए कहां लगेगा हाँ सर इसमें element क्या है कुछ भी vector है विटा, जैसे यहाँ ABC क्या है कुछ भी vector है अभी देख तो जो समझ आएगा इधर देख एक question से कराऊंगा तो समझ आएगा box a, b, c, दिया है एक box a, b, c, दिया है 3 ठीक है? हमें box a, b, c, दिया है 3 और value बुची गई है 2a, 3b, 4c की पहला तो यह तो सीधे-सीधे हो जाएगा actually 2a, 3c, 4b तो तुमें बिल्कुल determinant की तरह करना है 2 जो बहार है row में से बहार आएगा यह second row में है यह 3 बहार आएगा और यह row में से एक नंबर होता है तो बहार आजाता है a, c, b बन गया और a, c, b में तुमें इन दोनों को interchange कर सकते हो तुमें पता है minus बहार आएगा 4, 3, 2, 2, 2, 2, 2, 4 और a, c, b को a, b, c बनाना चाहते हो तो बहार बेटा यहाँ minus चिपका दोगे है न और इसकी value तुमें already दी है 3 तो minus of 72 हो गया a part का answer minus 72 हो गया बेटा यह तो कुछ भी नहीं था easy था अब दूसरा वाला देख उसमें कैसे यह चीज लगेगी जो अभी मैंने property बताई यह तुमारा एक तरह से v1 vector है क्या है v3 क्या है a minus b minus c तो अब तुमारा a b c के linear combination में लगा रखा है समझे i j k में नहीं है तो तुमें box v1 v2 v3 निकालनी है box v1 v2 v3 तुमारा बन जाएगा पहले तुम determinant लिखोगे coefficients का 3 minus 2 1 ध्यान से 3 minus 2 1 यहाँ a का 0 है तो पहले 0 1 2 लिखोगे 0 1 2 यहाँ 1 minus 1 1 minus 1 और साथ में box a b c को चिपका दोगे समझ गए समझ गए भई यह formula property number 12 लगा के मैंने जट से से कर दिया अब बस कर दे इस determinant को खोल दे और इस पूरे के साथ box a b c जिसकी value 3 है वो multiplied है तो 3 और minus 4 minus 1 into 3 तो minus 2 into 3 minus 6 आ रहा है भई मेरा minus 6 आ रहा है क्या तुम्हारा भी यही आ रहा है चेक कर लो जल्दी से चेक करो क्या सही calculation करी है 3 minus 4 minus 1 minus 2 और 3 multiplied है चेक कर लीजिए minus 6 आ गया answer चेक करें minus 6 बिल्कुल सही है second part का तो basically मैं तुम्हें समझाना चाह रहा हूँ कि भाई तुम्हें कुछ नहीं करना अगर IJK की जगाद दिया है तो सीधे फॉर्मला चुपकाओ बहुत मज़िदार है देखो volume of tetrahedron जिसके vector a, b, b, c और c प्लस to a tetrahedron है ठीक है भाईयों ध्यान रखना तो tetrahedron का मतलब है 1-6th of अगर ये V1 है V2, V3 तो tetrahedron में 1-6th of V1, V2, V3 आता है 1-6th बहार आता है अब देख ज़रा V1 की जगा क्या है अब मैं direct लिख रहा हूँ देख A-B है तो a, b, c के coefficient चले, a, b, b लिख लेता हूँ V1 की जगा ताकि तुझे दिक्कत ना हो a-b V2 की जगा बेटा क्या हो जाएगा b plus c, c plus 2a b plus c c plus 2a, 2a plus c लिख लेता हूँ order रखने के लिए और बेटा, अब जल्दी से देख coefficients क्या होंगे 1 by 6 तो बहार पहले coefficients का determinant 1-1 और c नहीं है तो 0 b और c है तो a 0 b 1 1 coefficients 2, 0, 1 समझ गया times box a, b, c चिपका दिया 1 into 1 plus 1 into 0 minus 2 into box a, b, c तो 3 था 1 minus 2 तो minus 3 by 6 minus half तो volume का मतलब नहीं है mod लगा लो mod लगा लेना चाहिए हमें इसमें यानि की half हो गई volume volume हो गई half आ गए answer ठीक है तो ये shortcut है shortcut एक तरह से जब तुम्हारे linear combination में दिये गए हो vectors तो तुम ये shortcut का इस्तिमाल कर सकते हो समझ गए हैं सब लोग अच्छा shortcut है न देख ये बड़ा काम का है property number 12 और property number 11 ये दोनो चलिए अब अगले सवाल पर आएंगे ये वाला तो चलो इसमें तो ज़्यादा मुश्किल कुछ है चलो कर लेते हैं ठीक है कर लेते हैं इसको भी क्या है इसमें देखते हैं a and b b vectors along diagonals of parallelogram having area 2 root 2 समझ रहे ना अब देख diagonal parallelogram का area फिर से वही सारी कहानी वही है इस बार diagonal a b दिये हैं और area 2 root 2 तो diagonal a और b हैं parallelogram के diagonal अगर a b है तो आज बताया था अगर ये a है और ये b है तो half a cross b होता है area of parallelogram और इसका area 2 root 2 दिया है area इसका 2 root 2 दिया है बेटा तो यानि a cross b की value 4 root 2 हो गई mod a cross b की value 4 root 2 हो गई क्योंकि diagonals है ये और भी इधर राइट आगे देखते हैं क्या दिया है a dot b a cross b के बराबर तो यहां mod a mod b cos theta mod a mod b sin theta यानि cos theta equal to sin theta आएगा यहां से यानि यहां से tan theta बराबर 1 यानि theta तो 45 हो गया theta 45 mod a वैसे वन दिया है तो mod a mod b sin theta sin 45 को यूज करता हूँ 4 root 2 mod a 1 है तो mod b into 1 by root 2 equal to 4 root 2 तो यहां से mod b 8 आगया देखो mod b भी मिल गया 8 आगे पढ़ते हैं c अब एक चिपका रखा है नया vector अब ध्यान से देखना भई c vector दिया हुआ है c vector is 2 root 2 a cross b minus 2b ध्यान से देखना भई बहुत मज़ा आने वाला है अब बहुत interesting question है अब बहुत सारे question आते हैं इसलिए carefully देखेंगे हमें एक equation देदी है c में ठीक है sir और हमें b और c के बीच में angle पूछा है अच्छा समझ गया b और c के बीच में angle पूछा है क्या करूँ sir क्या करूँ देखो तो b और c के बीच में angle अगर मैं इस पूरी का dot with dot with b ले लूँ देखो dot with b ले लूँ तो फाइदा क्या होगा b dot c और यहां 2 root 2 a cross b dot b आ जाएगा minus 2 b dot b right पूरे का मैंने dot with b ले लिया अब sir आपके दिमाग में कैसे आया देख यह बता रहा हूँ कैसे आया यह चीज़ 0 हो गई देख यह पहले से मुझे दिख गया क्योंकि a cross b dot b fox a b b यह तो 0 बन गया यह मैं already निकाल सकता हूँ तो b dot c बन गया 0 minus 2 into mod b square तो b dot c बन गया minus 2 2 into 8 का square b dot c बन गया minus 128 बट मुझसे पूछा था b और c के बीच में एंगल राइट हम हाँ बट अब मुझे b dot c के बीच में एंगल चाहिए तो mod b mod c cos alpha equal to minus 128 दिक्कत यह है कि mod c तो ही नहीं, mod b तो चल है mod c चाहिए अगर अब alpha निकालना है बेटा, इस equation से, तो mod c चाहिए, अब mod c कैसे निकलेगा, यह देख यहां से निकलेगा, यह main चीज़ है, यह main चीज़ है कि mod c कैसे निकाला जाए, तो ध्यान दिएंगे सब लोग mod c कैसे निकालेंगे, इसको squaring both sides कर देते हैं, जब भी c के mod निकालना है, squaring काम आता है, तो c दिया था, 2 root 2 a cross b 2 root 2 a cross b, minus 2b, है ना minus 2b, तो मैं क्या कह रहा हूँ, squaring both sides कर दो, इधर हो जाएगा, mod c square, इधर 8 mod a cross b whole square, plus 4b square और जो 2ab की term होगी बेटा, सोच 2ab की जो term होगी, this dot this, वो तो 0 बनने वाला है, समझा, क्योंकि b dot a cross b, box a b b बन जाएगा, b dot a cross b, बेटा, 0 हो जाएगा, तो ये वाली term 0 बन जाएगी, और ये तुमारे पास थी ही, a cross b का mod तो तुमारे पास था ही, 4 root 2, तो 8 into 4 root 2 का whole square, और mod भी तुमारे पास था ही, 8 आया था, तो 8 का square, ये तो 0 हो गया, तो mod c, under root of, 8 into 2 into 16, plus 4 into 8 का square, तो 16, हाँ, ये भी देख, ये भी 16 का square हो गया, ये भी 16 का square हो गया, तो 16 square कॉमार नहीं आ गया, तो 16 root 2 आ गया, mod c की value, 16 root 2 यहाँ पे put कर देंगे, अब, समझे, mod c की value, बेटा, 16 root 2 put कर देंगे, बहुत अच्छा question है, क्यों, क्योंकि यहाँ पे दो चीजें हुई, एक तो मुझे यहाँ, dot with b लेना पड़ा, जिससे b dot c में एक equation आ गए, b dot c क्यों लिया, क्योंकि b और c के बीच में एंगल निकालना है, तो b dot c तो बनाना पड़ेगा, but b dot c बन गया, but mod c चाहिए था, तो मैंने इसको square करके, mod c की value निकाल ली, 16 root 2, तो 16 root 2, mod b कितना था, 8, cos alpha is minus 128, right, तो cos alpha मेरे ख्याल से आ गया, तुम्हारे पास, 16,8 जा, 128 होता है न, तो minus 1 by root 2 आ गया, यानि alpha तुम पे 135 डिगरी आ गया, 135, 3 pi by 4 करके बन रहा है बेटा, 3 pi by 4, right, 135, d option, तो बड़िया question है, important है, थोड़ा सा tough जरूर है, बढ़ दो 2022 में आये थे काफी question tough, ऐसे बेटा, बहुत सारे रिपीट हूँ है, बाद में भी, whole square करने वाले अभी और दिखाऊंगा तुम्हें, हम्, ठीक है, तो दुबारा देख लीजे, सबसे पहले मैंने b.c लिया, ताकि ये उड़ जाए, a cross b.b 0 हो जाएगा, b.c, 2 b.b, b.c की value निकल आई, उसके बाद मैंने देखा, कि भाई, c तो mod c चाहिए, क्योंकि अगर angle चाहिए तो, उसका whole square कर दिया, जैसे ही whole square किया, 2 root 2, 8 बन गया mod, इसका square, a square plus b square, plus 2a.b वाली term 0 हो गई, क्योंकि a cross b.b 0 आ जाएगा, वहाँ से mod c solve हो गया, असानी से, तर जी, आपकी कसम match हो गया, भाई, मेरी मत कसम खायार, तुम मेरे को बख्ष दे, फ्लीज, ठीक है, हाँ, अपनी खा ले ना भाई, क्यों मेरे को तुम मारना चाह रहा है, अच्छी बात है बेटा, मैच हो गया तो, चलो भाई, एक और देखते हैं, एक और देखते हैं, 2024 का, आप देखो, मैं तुमें बोल रहा था न, कि भाईया, जेए मेन पे विश्वास मत करो, उसने, clearly एक question दिया है, कहीं देखने से नहीं दिख रहा कि, इसमें स्टीपी लग रहा है कि नहीं लग रहा, बट लगेगा, अभी देखना, ठीक है, 2024 में आया, देखो, a, b, b, through vector such that, mod a, mod b, दिया है, a, dot b, दिया है, ठीक है सर, बिल्कुल similar question है आरे, तो देख, बिल्कुल ही same हो गया, कि a, dot b, दिया है, यहां से, mod a, mod b, cos theta करके, mod a, 1 है, mod b, 4 है, 4 cos theta equal to 2, cos theta equal to half, यानि, a और b के बीच में angle, pi by 3 हो गया, a और b के बीच में angle, ऐसे लिखते हैं, उसे, a, b के बीच में angle, pi by 3 हो गया, आगे बढ़ते हैं, angle between b and c, इसी पूछा गया है alpha, तो b और c के बीच में, अब alpha बनाना है, बिल्कुल ही same question है, बेटा, अगर तू ध्यान से देखे हैं, बस 3 कर दिया है, 3 को अधर ले जा, c plus 3b, equal to 2a plus cross b, देख पा रहा है क्या तू, बिल्कुल same question है, बस यहां 2 root 2 था, उस 2 root 2 को हटा के कुछ और कर दिया, यहां पर 3 कर दिया है बस, इसमें तो वही करेंगे हम सॉरी, इसको तो हम पहले, 2a cross b, minus 3b करके, पहले तो बेटा, b और c में निकालना है, तो dot with b, बिल्कुल ही same, जल्दी करो अब, तुमारी practice के लिए है, जिन्हें दिक्कत हुई थी पहले, यह वाला 0, minus 3b dot v, data change करके question दे दिया भई, तो b dot c बन गया, mod v square, 4 का square, minus, तो b dot c बन गया, 48 minus, 16, 3's are 48, देख रहा है, बिल्कुल same data है, data ही बस अलग है, मतलब method बिल्कुल same है, और अब, b dot c निकालने के लिए, mod b, mod c, cos alpha, तो हमेशर, mod c निकालने के लिए, इसे फिर से squaring both sides करता हूँ, इसे फिर से squaring both sides करता हूँ, बिल्कुल पहले की तरह, इसे फिर से squaring both sides करता हूँ, तो c square हो जाएगा, 2ab, मतलब, 4 mod a cross b whole square, और plus 9b square, और 2a dot b की तरह, फिर 0 a cross b dot b, फिर से 0 बन गई, तो यहाँ आगया 4, mod a mod b sin pi by 3, 1 into 4 into root 3 by 2 ka whole square, 9 into 4 ka whole square, 4 into 2 root 3, मतलब 4 into 3, plus 9 into 4 square, 4 square common, 9, 3, 12, तो mod c बन जाएगा, 4 root 12, 8 root 3, mod c मेरा बेटा, 8 root 3 आगया इस बार, बस अभी यहाँ डाल दे बेटा, mod b तो तेरा, 4 था, 8 root 3, cos alpha, is minus 48, तो देखो जारा, 2 root 3, तोला कट गया, minus 3, तो cos alpha बन गया, minus root 3 by 2, cos alpha बन गया, minus root 3 by 2, तो sin alpha बन गया, 1 by 2, 192 into 1 by 2 ka whole square, 192 by 4, 192 by 4, 48, आना बढ़िया, कितना easy हो गया देख, right, बिलकुल ही तुम देख पारे हो, यह 2024 में जो question repeat हुआ है, अब इसमें सार, STP का लगा, देख, यहां लगा ना, जब whole square कर रहे हैं, तो a cross b dot b जो बन रहा है, a cross b dot b ये चीज, 0 बनी जो हमने यहां पे आगे, 0 लिख ली 2 a b की term, वहां लग रहा है, हलका full का सा STP की property लगी है, हलकी full की सी लगाई है बस जईए ने, अब इतने में बस हम, नहीं होता फिर हम से सवाल, क्योंकि हम तो छोड़ गए थे भई, यही तो बात है, इसलिए तो तुम्हें पढ़ाया है यह सब चीज़ें, समझ गए, अब कर लोगे यह साले, अब इसमें देख, बिल्कुल सेम चल, एक और दिखाता हूँ, 2024 में तुझे विश्वास नहीं होगा, बिल्कुल ही सेम question फिर से दे दिया, जही ने, मतलब मान ही नहीं रहे, देख, mode 1, a.v. दे दिया, mode भी दे दिया, c को फिर से देखिए भास, यहां 2 और 3 कर दिया भी यह, यह तो data भी सेम दिख रहा है भाई, मुझे तो पिछले question का, हाँ, 2a x b minus 3b, बिल्कुल यही था c की value, बिल्कुल ही सेम थी और इस बार एंगल बिट्वीन बी एंड सी पूछ लिया है यार यह क्या कर रहे हैं जैई में हैं क्या कर रहे हैं अभी तो निकाला हमने देख रहा है बिल्कुल सेम क्वेश्चन ही रिपीट को तीज जन्वरी को और 31 जन्वरी को मज़ा आगया भाई जो लोग पिछले दिन पेपर करके गए थे सेम क्वेश्चन ही मिल गया ठीक है अब इसको कर लेना हूमवक में जरूर निप्टा लीजिएगा चलीए तो अब इसके साथ ही थोड़ा सा ब्रेक लिया जाए भाई वेकटर ट्रिपल प्रोड़क्ट अब हम स्टार्ट करेंगे scalar triple product हो गया है vector triple product अब ज़्यादा कुछ नहीं बचा है देख हमारी साथ लगवग slides हो गई है और अब theory point of you say vector triple product फिर product of four vectors और उसके बाद pretty well vector equations फिर PYQ करके कहानी हो जाएगी खतम ठीक है बही चलो तो break लेते हैं vector triple product के साथ hmm 20 minute का break बहुत है I think 20 minute में बेटा dinner winner कर लीजिए और फिर 20 minute के बाद फिर से मिलते हैं और continue करेंगे मजा आएगा आगे के lecture में जरूर जुड़ना जिन लोगों ने देखो यहां तक किया है वो second half of the मैं कई बार देखता हूँ second half में attendance कम हो जाती है बच्चे गायब हो जाते हैं नीद आ जाती है तो यार ऐसे नहीं होगा जैई अच्छा satisfaction मिलेगा वड़ी अच्छी feeling आएगी एक winners वाला attitude होता है वेटा लास तक के class करना recorded तो कोई भी देख लेगा बाद में part कर करके पूरा देखना है आज यह कोशिश करनी है ठीक है इसी chapter है इससे वड़ीया मौका नहीं मिलेगा पूरा देखने का समझने का तर यह तो syllabus में नहीं है ना मेरे भाई प्लीज यार syllabus मुझे मात करने दे पूछेगा जैई ने इसमें भी पूछे है अभी दिखाया ना झाल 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 चलिए तो वापस से continue करते हैं अपनी जर्नी वेक्टर जो हम chapter कर रहे थे कर लिया है एक ले लिया है और दुबारा से अब second skinnings के लिए ready हो गए है वैसे तो हमने more than 50-60% chapter already कर लिया है अब जो बची हुई चीजे हैं vector triple product वगएरा यह हम निप्टाएंगे अब के session में एक बार सबको आने देते हैं उसके बाद हम शुरू करते हैं जड़ा present sir are you ready yes we are ready तुम ready होने चाहिए भई हाँ जी हाँ अब सभी लोगों को बेटा एक challenge लेना है कि खतम करना इस lecture को यह नहीं कि आदा शुरू किया और उसके बाद रह गए बीच में complete करना है ताकि आपको भी लगे कुछ satisfaction सा लगे कुछ एक accomplishment फील हो कि हां यार हमने भी कुछ किया खतम किया एक chapter स्टार्ट किया तर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो thank you beta thank you so much thank you for the lovely motivational words बड़ा अच्छा लगता है ऐसे कि हम लोग गए हैं कहां थे सर हैं हम लोग गए ही कहां थे सर अच्छा कि के भाई तुम यहीं थे तो अच्छी बात है कि हाँ करा बकारा हो यह क्या होता है भाई या कर रहा है यार तु अपने नाम जैसे काम कर रहा है हम्, चलो बेटा अच्छा गोट कहना चाहरा है तू ओके ओके समझ गया में बेटा, फिर ठीक है सर मेरा सेलेक्शन होगा क्या? यार बेटा आप देख मुझे तो ये पता नी मेहनत ये जरूर बोल सकता होगा तू मेहनत पूरी करेगा अपनी तरफ से तो सेलेक्शन के चांसिस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे तर आप कहां से हो? हिंदुस्तान से चलो बेटा, वापस आते हैं अपनी पढ़ाई करते हैं तो क्रॉस प्रड़क्ट मैंने आपको बता रहा था वेक्टर ट्रिपल प्रड़क्ट, अभी तक हमने देखो क्या किया था? a x b dot c की बात करी थी है ना, s t p जिसको हम बोलते हैं इसी तरह से अब हम वेक्टर ट्रिपल प्रड़क्ट की बात करेंगे जिसमें a x v x c होगा है ना? हाँ sir, मैंने आपको यह बात बताई थी कि यह दोनों तरह से defined है चाहे यहां bracket लगा लो चाहे आप bracket को यहां लगा लीजिए दोनों तरह से defined है और दोनों तरह से ही वेक्टर ट्रिपल प्रड़क्ट होगा और दोनों तरह से ही answer अलग-अलग आएंगे तो अब एक छोटी सी बात तुमें ध्यान रखनी है वेक्टर ट्रिपल प्रड़क्ट को लर्न करने का एक ट्रिक है ठीक है, इसके फॉर्मले को लर्न करने का एक ट्रिक है वो आया कहां से उस पे नहीं जाएंगे हम वो ट्रिक थोड़ा सा बाइपार्ट्स जैसा है जैसे बाइपार्ट्स में तुम एक statement की तरह लर्न करते हो है ना बाइपार्ट्स, integration बाइपार्ट्स याद करो first function into integral of second minus whole integral of derivative of first into integral of second ऐसे करके अंग्रे जी का एक statement लर्न किया हुआ है वैसे ही VTP में भी हम अंग्रे जी का एक statement लर्न करेंगे ठीक है? ठीक है सर कैसे करेंगे अब देख उससे पहले statement को समझने से पहले एक चीज समझनी है कि जिसमें भी bracket लगा होगा A x B में पहले bracket लगा है तो ये जो भी vector आएगा co-planar with A and B आएगा ये होता ऐसा बस याद रख लो उसका logic, logic सब है बट जरुवत नहीं है कि जिसपे bracket लगा होगा उसके co-planar vector आएगा जैसे A x B x C में किसपे bracket लगा है B और C पे तो ये co-planar आएगा B and C के B and C vector के co-planar आएगा ये वाला वो A and B के आएगा ये B and C के co-planar जिसपे bracket लगा है उसके co-planar vector आने लग जाएगा ठीक है सर और अब बेटा अगर co-planar होता है तो तुम्हें एक बात पता है कि भई co-planar में लिनियर combination कि भई ये वाला vector A और B के plane में है यानि ये जो है something A something B form में लिख सकता हूँ मैं है ना ऐसे ही तो लिखते है X A plus Y B form में आएगा ये और ये वाला जो आएगा something B something times B plus something times C form में लिख सकता हूँ क्योंकि B और C के co-planar बोल रहे है आप यान से सुनना भई अब हाँ यान से सुनना तो अब फिर होगा क्या सर होगा ये वेटा तो तुम्हें कैसे statement याद रखना है ये statement याद रखना है dot product of extremes times middle vector minus तुम्हें क्या statement याद रखना है dot product of extreme vectors times times मतलब multiply middle vector और उसके बाद minus करके कुछ होगा क्या होगा सर वो देखेंगे अभी dot क्या statement याद रखना है dot product of extremes times middle vector minus तो जैसे मान लो तुम्हें इसका निकालना है ध्यान से देखेंगे सब लोग carefully अगर इसका लिखना है तो पहले क्या लिखोगे dot product of extreme extreme मतलब कोने वाले कोने वालों का dot product times middle vector बीच वाला vector minus ठीक है अब minus क्या आगे क्या आएगा वो कहानी तुम्हें अप अपने आप समझ आ जाएगी ठीक है क्या आएगी देखो कि something भी आ गया भी मैंने तुम्हें एक बात बोली थी कि इसमें bracket A और B में लगा है तो ये coplanar with A and B आएगा यानि ये something A, B आ चुका है तो अब something A आएगा ध्यान से सुनियो something A आएगा क्योंकि coplanar with B and A आना था something times B आ चुका है तो something times A आएगा और something times A A के लावा क्या-क्या बचे B और C उनका dot यहां रख दो दुबारा सुन लो कैसे मैंने VTP याद किया हुआ है dot product of extremes कोने वाले का dot times middle vector minus minus के आगे जो term आएगी वो तुम्हें अपने आप समझ आ जाएगी कैसे कि भाई क्योंकि ये A और B के coplanar थी ये वाली A और B के coplanar थी something times B आ गया था planar मतलब something times A आएगा तो A वाहर लिख दिया बचे जो वो यहां पर dot लिख दिया ठीक है ऐसे ही देख अब इसका करते हैं अगर समझ आ गया तो देखो A cross B cross C में अगर bracket B और C में लगा होता सब भी बिलकुल same funda लगा देंगे कोने वाले का dot dot product of extremes A dot C times middle vector minus इतना तो याद करी लो dot product of extremes times middle vector minus minus के आगे वाली term में जरा थमो और सोचो something B आ गया क्योंकि B C में bracket something C आएगा और C के लावा जो दो बचे A dot B उनका dot यहां लगा दिया बस इतना सा है ना सान देख इतना easy है for example अब एक और ले ले लेते हैं मानलो A cross B cross A suppose ऐसा दे देता हूँ इसका पूछता हूँ dot product of extremes A dot A times B vector minus B और A में bracket है तो something B आ गया something A आएगा और A के लावा A और B बचे तो A dot B लगा दो बस यहां पे यह इस तरह से आप VTP को create करेंगे ठीक है भाई साब जी सर आप गलत पढ़ा रहे हैं गौरफ जी कह रहे हैं ठीक है बेटा आप सही पढ़ लीजे फिर या आप पढ़ा दीजे लोगों को सही तुझे लगता है अगर तुझे गलत है बेटा इतना मत बोल ठीक है इतने बड़े बड़े शब्द ना बोल पढ़ाई कर ले नहीं करनी तो चले जाए यहां से फ्री में पढ़ाई हो रही है तो इसका है मतलब नहीं है कि कुछ भी आके करेगा चलो भाई अब देखते हैं VTP को कैसे हम दील करेंगे क्वेस्टन्स 2019 का एक सवाल ABCB3 unit vectors magnitude 1 है alpha and beta भी the angles with vector A makes with B and C respectively भी देखिए यहां VTP दिया है इसको खोलते हैं जड़ा dot product of extremes times middle vector minus C और C में bracket है तो अब यहां C आएगा A dot B आएगा और यह दिया है half times B से compare करेंगे coefficients B का coefficient इदर half है इदर A dot C है तो A dot C बराबर half और C का कुछ है ही नहीं तो A dot B बराबर 0 होगा ऐसा कुछ हो जाएगा हाँ अब देख बिटा आगे क्या पूचा है alpha and beta are the angles with vector A makes with B A dot C देख magnitude तो 1 है तो सीदे cos A और C के बीच में angle beta था जायद हाँ cos beta cos beta तुमारा half हो गया यानी beta तुमारा 60 degree हो गया और यहां से A और B के बीच में angle alpha था हाँ, A और B के बीच में alpha है तो alpha हो गया 90 beta हो गया 60 तो alpha minus beta 30 हो गया भाई alpha minus beta तुमारा 30 हो गया, कितना easy question था सीदे सीदे VTP लगाया coefficients compare करे, और क्योंकि magnitude 1 है, तो ये जो A.C.I.A. सीदे cos बीटा आ गया, A.V. सीदे सीदे cos alpha आ गया, 0 यानि alpha 90 degree हो गया बेटा ठीक है हम चल, एक और लेते हैं अब थोड़ा सा थोड़ा सा टेड़ा लेंगे अब इसको देखिए, अब हाँ, VTP के कुछ बड़ी application दिखा रहा हूँ, जो जिसमें VTP दिखता नहीं है, बट actually VTP से बड़े असानी से solve हो सकता है, तुम लोग कहते हो न, VTP तो सर syllabus में नहीं है, देख मैं ये question दिखा रहा हूँ तुझे, जो कि कहीं VTP का जिकर नहीं है, देख, A vector दिया है, B दिया है, C is a vector such that A plus B cross C is 0 and B dot C is 5, जो अब जिने VTP नहीं आता, वो क्या करते हैं, C को X A plus Y B plus Z C लेके फिर तीन equations बनाते हैं, बट मैं तुमें इसकी बढ़िया technique बता रहा हूँ, देखो क्या technique है सर, देख बेटा B dot C दिया है, तो देख, हमें कौन सा vector create करना है, C निकालना है C basically vector हमें पता नहीं है तो C को अलग कैसे करेंगे VTP की मदद से, कैसे देख, इस पूरे की cross with cross with cross with B ले ले ठीक है, cross with B ले रहा हूँ पूरे का, तो उससे क्या होगा A cross B, post cross ले लिया और 0 में तो 0 ही रहेगा अब देख, इससे फाइदा क्या होगा ध्यान से देखना, इसमें VTP लग जाएगा, तो A cross B B dot B times C vector minus B dot B times C vector minus, सोच क्या आएगा dot product of extremes times middle vector minus B vector इधर C dot B यहाँ पर equal to 0, है ना भई तो अब फाइदा क्या हुआ, जो C vector एक तरह से वो अकेला हो गया, निकल गया और C dot B तो तुझे दिया ही है 5 तो यहाँ पे तो तुमने 5 डाल दिया तो basically A cross B plus B dot B B dot B तो देखिए रहा, mod B square 3 यहाँ 3 लिख दिया तो 5 B minus A cross B whole by 3 कर दिया यह वाला, तो C की value एक तरह से A B के terms में हमने निकाल ली और A और B तो known है हमें तो इसलिए हम C directly A की equation से solve करके निकाल सकते हैं, देख अगर तो C को X, A cap, Y, J cap, Z के cap लेता, तीन equation बन जाती इससे क्या हुआ, VTP लगाने से जट से question solve हो जाएगा, बहुत lengthy question भी बहुत short में बेटा solve हो जाएगा समझ पा रहे हो 5 B क्योंकि तुम्हारे पास है और A cross B minus करके Y3 कर दोगे तो पहले A cross B निकाल लेता हूँ जल्दी से C निकालते हैं 1 minus 2, 3, 1, 1, 1 minus 5, minus J cap, 1 minus 3, plus K cap, 1 plus 2 minus 5 I cap, plus 2 J cap, plus 3 K cap यह हमारा A cross B एक तरह से निकाल कर आ गया सर, dot with C both side करके तो C निकालता ना बेटा dot with C करते, तो B cross C dot C यह 0 हो जाता तो A dot B, हमारा A dot C 0 आ जाता हाँ, एक second है A dot C यह तो data inconsistent हो जाता, खेर यह कह रहा है कि dot with C कर देते, सर सीधे ही इस equation का A dot C आता, B cross C dot C 0 हो जाता, A dot C तो 0 यह आ जाता हाँ, तो मतलब data inconsistent हो रहा है, सही कह रहे हो थोड़ा सा, क्योंकि बेटा यहाँ पे जैसे ही है, dot with C कर देते, दोनों तरफ A dot C A dot C और B cross C dot C 0 A dot C तो 0 आ गया है, मतलब data inconsistent है, समझ रहे हो तुम, यहाँ से बेटा तुमारे पास अब C निकल कर आ जाएगा C निकल कर आ जाएगा, देखो A cross B C हो गया 5B minus A cross B upon 3 10 I cap plus 3 J cap plus 2 K cap by 3 हो जाता C vector C vector ऐसा हो जाता ठीक है? अब देख C dot A करना है, last में क्योंकि C dot A हमें निकालना है, तो C dot A करेंगे तो 10 by 3 आएगा तो C dot A 10 by 3 into 1 तो 10 by 3 हो गया तो 3 times C dot A की value 10 आ गई, इसलिए answer 10 दिया हुआ है, बट I am sure तुम समझ गए हो कि इसमें data क्यों inconsistent हो रहा है समझ गए, क्योंकि अगर मैं सीधे ही dot with C ले ले लेता, यह कह रहा है, तो A dot C B cross C dot C तो B, C, C का box बन जाता और तो 0 यह होता है भई, तो A dot C 0 आ जाता, इसलिए data थोड़ा सा गढ़बढ है data थोड़ा सा इसका inconsistent बन रहा है चलो, एक और देखते हैं, ऐसा ही एक और देखते है A is a vector which is perpendicular to vector this ठीक है, फिर से अब देखो, यह सारे सवाल तुम cross product के मान सकते हो और कह सकते हो कि भई, A को मैं x i cap, y j cap, z k cap करूँगा और फिर cross product से J तुमसे पूछ सकता है बट VTP से ही इनके solution fast हो जाएंगे ठीक है, जैसे मान लेते हैं इसको बोल देता हूँ B vector तो A cross B बराबर C कुछ दिया हुआ इसको C बोल दिया और इसको D बोल दिया, अब ताकि बाद में देख लेंगे तो हमें, basically B, C, D पता है A निकालना है ठीक है ठीक है समझ गए तो अब हमें क्या करना है एक तरह से A vector create करना है तो अब मैं फिर से इसको क्या कर रहा हूँ D के साथ cross कर देता हूँ A cross B cross with cross with देख कौन सा दिया है A का vector perpendicular हाँ D.A दिया है न, क्योंकि D.A हमें 0 दिया है तो बेटा D के साथ इसको cross कर दो पूरी question को D के साथ cross कर दिया D के साथ ही क्यों किया क्योंकि देख अब VTP लगाएंगे जब A.D बनेगा बड़ा अच्छा सा dot product of extremes times middle vector B.D times A ठीक है और A.D क्योंकि 0 है ये हट गया B.D तुम निकाली लोगे तो minus B.D times A is C cross D C cross D भी निकाल लोगे तो A की value आ जाएगी minus C cross D upon B.D A vector बड़ी प्यार से निकल आएगा क्योंकि C cross D निकल जाएगा क्योंकि D पता है C पता है और B.D भी निकल जाएगा ये B था तो D था तुमारे पास बहुत असानी से A vector create हो जाएगा तो VTP की मदद से ये फाइदा हो जाता है सर स्क्वेर रूट ले लो है स्क्वेर रूट क्यों ले लो भाई कैसी बात कर रहा है और B स्क्वेर लिखा है ना मैंने क्या हो गया तुझे सर क्रॉस्वेर देख कर देते तो हमें ये देखना होता है कि वो VTP लगा के क्या data दिया है जैसे इसमें क्रॉस्वेर डी करा है मैंने ताकि A.D बने और A.D मुझे दिया था 0 दिया हुआ था राइट ये हमने ये किया है इसलिए हमने ये किया है तो बस अब answer निकाल लोगे A निकलाएगा ना मिया से C को ये रहा C C cross D निकाल लेना पहले I, J, K C है तुमारा 2, minus 13, minus 4 D है 3, half 2 C cross D आएगा और B dot D निकलाएगा B का उसके साथ D के साथ dot कर लेना वाइ थिंग तुम कर लोगे B dot D तो तुमारा सीधे-सीधे 2I और 3 तूजा 6 ये वाला 0 है 2 into 1 plus 2 तो B dot D तो 8 हा रहा है यहाँ पे value डाल लेना, right? तो ये VTP के फाइदे हैं जो तुमको शायद लग रहा होगा कि मैं बिना VTP पढ़के जाऊंगा एक्जाम में तो भी मैं question कर लूँँगा कर लेगा ये question एको X, I, Cap, Y, J, Cap, Z, Cap मानेगा, बड़ी-बड़ी equations बनाएगा और फिर solve करेगा तीन equation, तीन unknown बेटर तरीका है, VTP पढ़के जाओ ये question अभी भी पूछे जा सकते हैं कि VTP के through easily solve हो जाएंगे बाकि बिना VTP के भी हो जाएंगे बड़ लंबा होगा एक और देखते हैं अब देखो हाँ, एक और तरीके के question दिखा रहा हूँ एक और तरीके के question दिखा रहा हूँ तुम्हे सर, unknown vector के साथ cross कर सकते हैं न सर? बिलकुल जिसके मर्जी की सार करवर्ष तेर को मिल जाए उससे कुछ ना कुछ, जैसे देख यहाँ पर A vector दिया है B vector दिया है, तो इनी को vector equation solve करना कहते हैं, R dot A दिया है R dot C पूछा गया है R cross B plus B cross C equal to 0, है ना बई? ऐसा कुछ दिया हुआ है ऐसा कुछ दिया हुआ है अब क्या करें? अब देख क्या कर सकते हैं मैं इसका cross with A कर देता हूँ R cross B cross A is plus B cross C cross A cross with A किया, राइट ताकि R dot A times B R dot A times B बनेगा, dot product of extreme times middle vector minus B dot A times R और यहाँ पे तो बेटा B dot A times C minus C dot A times B बन जाएगा clear हो गई यह बात? हाँ यह देखिए, तो R dot A तो 0 दिया है यह ली time हट गई B dot A निकाल लोगे, देखो यहाँ से B dot A क्या है? B dot A 1 into 1 plus K वाला है बस 2 B dot A 3 हो गया तो minus 3 R vector plus 3 C vector minus C dot A भी निकाल लो C dot A C dot A 7 into 1 plus 2 into 4 8, 8, 7, 15 हो गया 15 हो गया बेटा तो minus 15 B equal to 0 था equal to बेटा 0 था, राइट तो यहाँ से तुमारा 3 R vector आगया 3 C minus 15 B 3 B कट गया R vector आगया C minus 5 B R vector आगया C minus 5 B बस अब तो निकाल ले बेटा C minus 5 B सर, GDBD क्या GDBD हो गई यार देख ले, हो सकता है कहीं कुछ हो गई हो चेक कर लो जड़ा R हो गया C vector minus 5 B B था तुमारा I plus J plus K ठीक है और अब निकाल लेते हैं तो 2 I cap minus 8 J cap minus K cap यह R vector की value आगया R dot C पूछा गया है C था तुमारा 7 I minus 3 J plus 4 K तो R dot C तुमारा हो जाएगा 14 plus 24 minus 4 34 34 आ गया भई मेरा तो A option आ भी गया तू कहां GDVD करे जा रहा है है answer भी आ गया तू GDVD में ही लगा हुआ है हाँ तो sir cross with C करते तो देख बेटा cross with C मैंने जानके नहीं किया क्योंकि R dot C नहीं दिया न मुझे R dot A दिया हुआ है R dot C तो निकालना है मुझे तो जो दिया हुआ है उसको use करूँगा इसलिए मैंने यहाँ पे cross with cross with A किया यही तो tricks है बेटा हाँ देख लीजिए तो आगे बढ़ते हैं 2023 का यह question हो गया अब बिल्कुल ऐसा ही question तुम्हारे लिए एक दे रहा हूँ homework में बिल्कुल सेम ही actually देख फिर से P dot A 0 दिया है फिर से तुम्हे cross with A करना होगा बिल्कुल ही same question homework में कर लेना 2024 में आया है अब यह देख 23 वाला यह था बिल्कुल ही same मतलब data ही change करके दे देते हैं एक equation दी थी R dot A 0 था R dot C पूछा था इस बार भी R dot P dot A 0 दिया है और एक equation दिया है तो फिर से क्या करोगे cross with cross with जल्दी बोलो cross with A करेंगे सर्ता की P dot A की term बनेगी P cross B cross A equal to C cross B cross A और VTP लगाते ही P dot A की term 0 बनते ही बहुत प्यार से P vector निकल कर आ जाएगा कर लोगे कर लोगे ना भाई अब ये VTP के कुछ applications मैं तुमें बता रहा हूँ interesting से जो आप खुद से कर सकते है कैसे understand करें कि immediately की A के साथ cross करना भी तो बताया तुझे देख क्योंकि P dot A बनेगा अगला step का सोचना है P dot A अल्रेडी दिया हुआ है जो दिया है माल ले या P dot B दिया होता मुझे तो मैं cross with B करता ताकि P dot B की term बने समझ रहा है ना जो दिया होगा यहाँ पे उसका इस्तिमाल करने के लिए VTP के अगले step में वो यूज होना चाहिए तुझे ऐसा कुछ करना है ठीक है चल बेटा अब तुम कहे देंगे ये वाला question तो जेही ये बोल देगा कि भई हमने तो cross product कर दिया है बताओ कहा है इसमें VTP अब जिसको VTP आता है वो जटसे कर देगा इसे जिसे नहीं आता वो बैठके P को let P B X I cap plus Y J cap plus Z K cap X Y Z में तीन equations बनाएगा तीन unknown solve करेगा फिर लेंदी calculation होंगी इसलिए बोल रहा हूँ VTP पढ़ लो कोई बहुत लंबा थोड़ी ये कितना सा formula है खलका फुलका सा formula नहीं था हाँ तो last question अब ये VTP में फिर आगे बढ़ेंगे हम फिर हम बढ़ेंगे आगे view दिया है V दिया है ठीक है Q.W दिया है Q.W दिया है view प्लस lambda V then U.V पूछा है देख क्या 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 है भाई बहुत सारी कुछ हो गया 2.W W.U. प्लस lambda times V ठीक है Q.W अच्छा तो dot with W करता हूँ पहले तो dot with dot with W ताकि U.W की term create तो हो और ये तो zero ही हो जाएगी V dot W is U.W plus lambda V.W तो देख ये तो भाई zero हो गई क्योंकि box product बन गया V W का box product बन गया तो ये तो zero हो गया भाई Q.W ये तो निकालना इसको तो कुछ कह देते हैं चलो X कह देते हैं lambda V.W V.W तो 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 में दिया हुआ एरा 2 तो एक equation तो बन गई ये वाली एक equation तो बेटा ये बन गई अब lambda निकालना एकिसी तरह है न तो अब मुझे समझा रहा है क्यों ना VTP का इस्तिमाल करूँ VTP का इस्तिमाल करूँ VTP का इस्तिमाल करूँ प्रशिश करी जाए कि दुबारा से इस equation को ले लेते हैं, v cross w is u plus lambda v, अब किस के साथ करूँ देखो, यही तो तुम्हें समझना है, कि मुझे दिया है, देख, v dot w दिया है, तो clearly अगर मैं इसका w के साथ cross कर लूँ, या v के साथ, तो lambda यह उड़ जाएगा, खेर, v cross w, cross w is u cross w plus, अच्छा बट, u cross w भी नहीं दिया, u cross w भी नहीं दिया, भाई, क्या करें फिर बताओ, इसके साथ लिया जाए, dot with v ले लेता हूँ, हाँ, dot with v लेता हूँ, देख, क्योंकि dot with v लेते ही, जरूरी थोड़ी यह cross ही लेना है, dot with v लेते ही, क्या हो जाएगा, फिर से यह 0, और इधर u dot v, plus lambda times v dot v, क्योंकि देख, मुझे तो ultimately lambda निकालना है, lambda निकाल के यहाँ, डालूँगा, तो x भी निकलाएगा, तो मैंने सोचा, vtp की जगा, क्यों न, vtp से बना नहीं, देख, पहले cross लिया, तो वो early term, unknown term बन गई, 2 dot v है, v dot v, मेरे पास है, देख, u dot v, dot v, nिकाल लो, 2, minus 1, plus 2, यानि की 3 आ गया, यह हो गया, 3, v dot v, मतलब, mod v square हो गया, 4, 6, तो 6 lambda equal to minus 3, 2 lambda equal to minus 1, 2 lambda की जगा यहाँ, डाल दो minus 1, तो 0 equal to x minus 1, x की value, 1, 1 गई बेटा, 1 होना चाहिए answer, 1 होना चाहिए, तो जरूरी नहीं है कि vtp ही बनाना है, तुमने, जो भी equation दिया है, उससे किसी तरह manipulation करके, unknown vector को create करना है, और solve करना है, जैसे यहाँ पर unknown vector क्या था, इस बार, इस बार w था, एक तरह से unknown vector, क्योंकि u दिया है, v दिया है, w के साथ यह dot दिया है, बस तो उसका इस्तिमाल करके मैंने निकाल लिया, देख लेते हैं, आंसर यह है ना भई, चलो, अब तीन vector के product की बात हो गई, अब four vector के product की बात की जाए, पहले हम बात करेंगे, vector product of four, अब ध्यान से देखना कुछ नया नहीं है, जैसे triple product की है ना, बिलकुल वैसे ही है, तो अब ध्यान से सुनेंगे, कोई formula नहीं, बस method learn कर करना है, A cross B cross C cross D, माल लो, ऐसा कुछ है, यह निकालना है अब तुमने, vector product of four vector, चार चार आगए ABCD, तो तुने बेटा कुछ नहीं करना, VTP का ही, फंडा लगाना है, देख, इसको पहले V माल ले, एक vector को V, चाहिए इसको माल ले, चाहिए इसको V माल ले, तो हो क्या तुमारा चार vector का question, तीन vector में change हो गया है ना, क्योंकि तुमने A cross B को तो, क्या माल लिया, V माल लिया, तो चार की जगा तीन मन गया, अब इसमें VTP लगा दे, तो V dot D times C, तुम इसको भी V मान सकते थे, एक ही बात है, minus V dot C times D बन जाता, है ना भई, something C, something D, और अब V की value बे जाता है, V की जगा A cross B, A cross B dot D, मतलब A, B, D times C, और A, B, C times D, तो ये तुमारा रटना नहीं है, formula की तरह नहीं, याद करके बैठ गया, इसको learn कर लेता हूं, सर नहीं, सिर्फ ये याद रखना है, एक को V मानेंगे, और फिर VTP लगा देंगे, चाहे इसको V मान ले, चाहे इ simplify कर लिया हमने, अभी देखेंगे question में कैसे solve होगा, right, इसको बोलते हैं, vector product of four vector, vector product of four vectors, कोई VTP का ही funda लग गया, बिल्कुल ऐसे ही बेटा, scalar product of four vector भी होता है, कि अब बीच में बस dot लग जाएगा, तो इसको भी बिल्कुल same technique से करना है, इसका भी कोई formula learn नहीं करेगा, कही लोग इसका result learn करके बैठ जाते हैं, फिर exam में फसते हैं, तुम बस method समझो, मैं क्या कह रहा हूँ, इसको V माना था पहले, हाँ सर, अभी भी ऐसे ही करूँगा, इसको V मान के एक तरह से, अब STP बन गया विटा, ये देख, V dot C cross D, अब सर क्या करूँ, इसमें फस गया मैं, तो देख, बड़ी मज़ेदार बात बता रहा हूँ, बहुत interesting step, star mark कर लो यहाँ पे, की dot cross तो interchange हो सकता है, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, हाँ सर, ये तो कर सकते हो, dot cross interchange, और अब V की value वापस डाल दे, V की जगा, A cross B वापस डाल दे, समझें क्यों कि रहा है, तो पहले वी माना, dot cross interchange किया, वापस वी डाला, ताकि अब देख, VTP बन गया, अब यहाँ पे VTP बन गया, dot cross interchange करने से, तो dot product of extremes, times middle vector, minus B dot C times A, और इस पूरे का dot with D लेना है, और dot with D खोल लो, तो A dot C तो बहार है, इस scalar, P dot D हो जाएगा, minus B dot C, A dot D हो जाएगा, तो यह एक तरह से तुमारा बन गया, vector product of four vectors, vector product of four vectors बन गया, ठीक है, तो ट्रिक क्या है, sorry, scalar product of four vectors बन गया, scalar वाले में पहले V मानना है, dot cross interchange करना है, फिर VTP लगाना है, vector वाले में, तुम्हें सिर्फ V मानना है, और सीधे ही VTP बन जाएगा, और वो लगा देना है, तो ultimately 4 हों, 5 हों, सभी में ऐसे ही करना है, और तुम्हें ultimately, उसको triple product के में ही सवाल को तोड़ना है जैसे सर, एक करवा दीजिए question, देखिए, सवाल के थुरू समझाता हूं, तो मैं बहुत प्यार से concept, सारा clear हो जाएगा, जो अभी तक मैंने discuss किया है, देखो, V dot C 0 दिया है, यह तो VTP दिखी रहा है, इसको लगाओ जल्दी से VTP, dot product of extremes, times middle vector minus, A dot B times C, is Vy2 minus CY2, coefficient compare करें, B का coefficient A dot C, A dot C हो गया half, A dot B भी हो गया half, इतनी बात तो समझ गये, यहां से A dot C और A dot B आ गये बेटा, अब आगे देख, D is a vector such that, B dot D equal to A dot B, A dot B तो हमारा half आ गया है, तो B dot B भी एक तरह से half आ गया है, और अब अगर तुम इसको देखो, तो देखो, क्या बना हुआ है, वह गया, scalar product of four vectors बना हुआ है, देखो, A cross B dot C cross D, तो A cross B dot C cross D, अभी इसमें हमने क्या किया था, एक को V माना था, सर इसको मान लो तो, इसको मान ले, कोई फरक नहीं पढ़ने वाला, चल इसको मान के दिखा देता हूँ इस बार, कोई फरक नहीं पढ़ने वाला, इसको V मान ले देते हैं, फिर मैंने बोला था, dot cross पलट दो, V की value वापस डाल दो, और VTB का इसमें formula चिपका दीजिए, dot product of extremes, times middle vector minus B dot C times D, right, अच्छा, B dot C तो देख, 0 दिया हुआ है, यह तो वैसे ही उड़ा दो, सर, B dot C तो उड़ा दो, तो basically हमारे पास A dot A dot C, B dot D बन गया यह, A dot C हमने निकाल लिया था, half है, B dot D भी निकाल लिया, half है, half into half, 1 by 4, D option हो गया answer, D option हो गया बेटा, ठीक है, देख रहा है, VTP, वही वाला VTP के concepts, यहाँ पर लग गए है, product of four vectors में भी same कहानी लगा दी है, मैंने, same चीज़ विलकुल, सर, why two vectors are always co-planer, वो तो skew हो सकते हैं, वो lines हो सकती हैं, skew, vector कभी skew नहीं होते हैं, क्योंकि vector को parallelly shift कर लेते हैं, वो lines में पढ़ेंगे 3D में अभी छोड़ तू, वो 3D में पढ़ेंगे, don't worry, समझ रहे हो की नहीं समझ रहे हो भई, चलो अब जरा, एक इस साल का भी question करा दिया जाए, इस साल का भी question करा दिया जाए, a, b दिये हैं, c को देखो कैसा खतरनाक, यहाँ vtp, फिर vtp, 4 का, फिर 5 का, कोई दिक्कत नहीं हैं, हम एक एक करके करेंगे, पहले a x b x i खोलेंगे, यह वाला, dot product of extremes, times middle vector, minus, b.i, times a, है ना, यह सबसे अंदर वाला यह वाला bracket, मैंने एक तरह से इसकी value लिखी है, अभी, अभी मैंने इसकी value लिखी है, a.i, a.i तो यह वाला होता है, minus 5, इसकी जगा लिख लो, minus 5, i, b.i, b.i, यह वाला होता है, one, minus a, इसका cross i करना है, और इस पूरे का भी cross i करना है, समझ रहा है वेटा, खेल समझ रहा है, क्या हो रहा है, क्योंकि अभी तो मैंने यह निकाला है, इसका cross i, अब फिर vtp बन गया, अगर मैं इसको एक तरह से v vector बोल दूँ, इसको v बोल देता हूँ, कि इसको minus 5b, minus 5b, minus a को मैंने v बोल दिया, तो यह v cross i, cross i लिखा हुआ है, फिर से बेटा, dot product of extremes, times middle vector minus i.i into v vector, i.i तो 1 होता है, v dot i यहाँ से निकाल लेंगे, minus 5v dot i का मतलब हो गया, इसका dot ले ले न, v dot i, minus 5b dot i, minus a dot i, p dot i तो 1 था, a dot i था तुमारा, minus 5, तो यह तो भाई, 0 ही हो गया, यह तो 0 ही हो गया, देखो, v dot i तुमारा एक तरह से 0 निकल कर आ गया, तो यहाँ पे 0 रख दो, तो minus of v बन गया, यह minus of i dot i तो 1, minus v का मतलब हो गया, 5b plus a, तो यह वेक्टर जो है c, तुमारा 5b plus a simplify हो गया, देख रहा है कैसे vtp के लग गए, तर distribute कर दो, मेरे भाई, plus थोड़ी ना जो distribute कर दूँ, और brackets का भी तो ध्यान रखना है मुझे, ऐसे थोड़ी i cross i को तू पहले 0 कर देगा, यह देख, जो 1024 का question है, vtp कौन कह रहा है नहीं लगेगा इसमें, vtp लगा के कितनी easily हो गया, बिना vtp के हो जाएगा, लंबा बड़ा पड़ेगा, अपने को यह techniques use करनी है, बस अब तो 5b प्लस a निकाल लो, 5b प्लस a, c की value हो गई, 5 times, प्लस a, इस तरह का, तो i cap का तो कट गया, 0 हो गया, 10 plus 1, 11 j cap, और minus 23, minus 23 k cap, देखो ऐसा कुछ आ रहा है, 11 j cap, minus 23 k cap आ रहा है, और इसके साथ dot लेना है, तो देखो क्या हो गया भाई, क्या हो गया, j के साथ 11, तो c dot this आ गया, answer, 11 into 1, और minus 23, तो 11 minus 23, minus 12, answer हो गया, a option, answer हो गया, वेटा, a option, ठीक है, ऐसे करना है, देख ले, वी टीपी का बिलकुल इसमें काम आया, एक बार नहीं, दो दो बार आया, चलिए, अब वी टीपी में एक बड़ी interesting property होती है, ऐसी, box, a cross, b, b cross, c, c cross, a का box, होता है, box, a, b, c का whole square, याद करो, यहाँ जब plus था, तब भी एक आया था, ऐसा, स्टीपी में आई थी वो property, स्टीपी में आई थी एक property, दिखाता हूँ तुझे, break से पहले हमने discuss की थी, यह वाली, देखो, जब plus होता है, तो तो double हो जाता है, अब मैं कह रहाँ, plus की जगा cross है, अगर, अगर यहाँ cross है, a cross, b, b cross, c, c, cross, a का box, box, a, b, c, का whole square होता है, चलो, देखते हैं कैसे, तो भाई, वही, proof important है, बिल्कुल तभी करा रहा हूँ, box को पहले खोलते हैं, this cross, this, dot, this है, न, box की definition लगाते हैं, दो का cross, तीसरे के साथ dot, इसमें product of four vector पहले लगाएंगे, यह v मान लेते हैं, v cross, b cross, c, dot product of extreme, v dot c, v की जगा a, b, c, times b, minus, a, b, b, times c, a, b, b, times c, right, यह तो 0 ही हो गया, यह तो 0 हो गया, है न, तो अब यह क्या बना, a, b, c, और b dot c cross a, तो b, c, a, बन गया, यह तो होई गया, prove यहार, दो line में, a, b, c, b, c, a बराबर होते हैं, तो box a, b, c, का whole square बन गया, प्रूव हो गया, चार line के अंदर, देखने में इतना खतरनाक था, बट प्रूव करने गये, जब vtp के थूखोला, तो यह तो 0 ही बन गया, और इसको खोलते ही, bracket खोलते ही, box a, b, c, whole square, हाँ, चल बेटा, यह हो गया, अब हमारा यह हो गया, चल यह, अब थोड़े से pyqs कर लेते हैं, यह वाले main important है, वाकि जो चीजें उपर बची है, यह 3D में करवाँगा, तुम्हें कुछ vectors के application, 3D के अंदर, वो 3D geometry में करेंगे, ठीक है बई, कुछ pyqs करते हैं, बस इतना ही है, ज़्यादा नहीं है हमारा, चलो, देखते हैं अब, pyqs पर आएंगे, बिटा, कुछ extra pyqs अब एक साथ मिलाके करते हैं, क्योंकि जो concept इतने करा दिये, देख, वैसे बहुत चीजें हैं कराने को, vectors में बहुत सारी चीजें, अगेन हम जा सकते हैं, बट नहीं आती हैं, जो आती हैं वो important है, वो हमने कर ली हैं, abv2 vector such that mod b is 1, mod b cross a is 2, p cross a minus b ka whole square is equal to, अच्छा, ये देखो, ये निकालना है, तो भई, अब इसमें तो वही formula देख, ये p minus q whole square, तो mod b cross a, p square, plus q square, minus 2, b dot b cross a, 2ab की जो term होगी, वो फिर से 0 हो जाएगी, b dot b cross a, ऐसा हुआ था आज देख, पहले भी, है ना, तो इसको मैंने खोल दिया, ये चीज तो 2D है, तो 2 का square, और mod b 1, अरे ये क्या question है, इसमें भी अगर तुम ध्यान से देखो, फिर से STP लग रहा है, देख, STP लगा, फिर से 2014 का question है, 5 अगया answer, b option, ये तो यार, बहुत ही असान आया है, बहुत जादा easy question आया है, 30th January को, ठीक है, सर, पैरली लो पिपिड वाला advance 2023 का करवा दो, यार, में पास वो question अभी है नहीं, वरना तो जरूर करा देता, जो है भी वही करा सकता हूँ, वाकि आगे कही करा देंगे, वहाँ देख लिए हो, A vector दिया है, P is a vector such that, angle between A and B is pi by 4, अच्छा, ठीक है, समझ गए, A dot b दिया है 3 root 2, तो यहां से mod A mod B, cos pi by 4, 3 root 2 हो गया, अच्छा, तो mod B square तो 6 दिया है, तो यानि mod A निकल आएगा, एक तरह से root 6, into 1 by root 2, is 3 root 2, so mod A root 6, equal to 6, so mod A की value root 6 आगई, असान लग रहे हैं यहां रिए आले question तो देख, 2024 के, mod A create हो गया, अब देखते हैं क्या निकालना है हमें, इधर देखो, value of alpha square प्लस beta square, अच्छा, ठीक है, तो यह वाली चीज तो भाई देख, lagrangis से निकल जाएगी, mod A cross B whole square प्लस A dot B whole square, तुमारा होता है, mod A square mod B square, राइट, तो यह वाली चीज, mod A square है तुमारी 6, mod B square भी 6 है, और यह वाली A dot B कितनी थी, 3 root 2, A cross B एक तरह से निकल गया, A cross B whole square तुमारा यहां से निकल जाएगा, 36 minus 9 to the 18, 18 हो गया वेटा, A cross B का whole square तो 18 हो गया है ना, इतनी term निकल गया, अब यह निकाल ली है, यह कहा है, यहाँ है सर, mod A square में बनेगा यह तो, स्क्वेर प्लस बीटा स्क्वेर बनेगा, mod A square तुमारा अच्छे है, तो alpha square प्लस बीटा स्क्वेर तो 5 बन गया, यह हो गया 5, यह हो गया 118, देख लो भाई, 90 आना चाहिए आंसर, 18 फाइजा, 90 हो गया आंसर, 90 हो गया आंसर, A option, समझ गया क्या किया, पहले मैंने यहां से angle निकाल के mod A निकाल लिया, mod A की मदद से मैंने mod A cross भी निकाल लिया, mod A cross भी आगया और mod A की मदद से alpha square प्लस बीटा स्क्वेर भी create हो गया, देख लो भाई, चल, अगले पे आते हैं, अगला देखते हैं एक, advance 2018 का question है भई, ज्यान से देखेंगे, A and B be two unit vectors, unit vector है, underline कर लिया करो, A dot B zero है, C दिया है, XA plus YB plus A cross B, C दिया है, XA plus YB plus A cross B, तो देख अब इसमें, A plus B plus C whole square लगाऊंगा, तीन का वाले whole square लगाऊंगा, mod C निकालने के लिए, mod C की जुरत तो पढ़ेगी न, mod C two दिया है, तो mod C square हो जाएगा, X square A square, A square तो one है, unit vector है, Y square B square वो भी one है, mod A cross B whole square, और देखो बेटा, मजे की बात क्या है, 2AB, B, C, C, A की time आती है है न, 2A dot B देख zero होगा, क्योंकि A dot B zero दिया है, B dot C ये वाले का, B dot A cross B ये भी zero, और A dot A cross B ये भी zero, तो 2AB, 2BC, 2CA, सारी मिला के आगे, zero, zero, zero बन रही होगी, वो तीनों, समझ गए न, तो बहुत ही प्यार से, A cross B, A cross B के बारे में, हाँ A cross B में तो देख, A dot B क्योंकि zero है, तो theta तुमारा 90 हो गया, तो A cross B, तुमारा 1 into 1 into, ये भी 1 हो गया एक तरह से, तो mod C square 4, X square plus Y square plus 1, तो X square plus Y square 3 आगई, एक equation, अब देखते हैं आगे, ये तो जो हमें दिया था, हमने simplify कर लिए, आप पूछा क्या है, vector C is inclined at same angle alpha to A and B, अच्छा, तो अब C का, मुझे angle निकालना है बेटा, तो C dot A लेता हूँ इसमें, C dot A dot with A लेता हूँ पूरी equation का, तो dot with A लिया जाए, तो C dot A हो जाएगा, X, A dot A तो 1 है, Y, B dot B, A तो 0 हो गया, ये भी 0 हो गया, तो X हो गया, dot with A लेते ही, C dot A तुमारा बेटा X हो गया, है ना, C dot A तेरा X निकल कर आगया, ठीक है सर, similarly dot with B करता, C dot B तुमारा, C dot B, ये 0 होता, ये वाला इस बार Y बच जाता, ये भी 0 होता, तो C dot B भी Y है, C dot A X है, C dot B Y है, अब मज़ेद की बात क्या है, ये दोनों तो देख equal होंगे, क्योंकि उसने बुला है, vector C is inclined at same angle alpha to both, ये न भी तो C dot A 13 क्या होगा, mod C, 2 था, 2 cos alpha, ये भी 2 cos alpha होगा, तो दोनों को मिटाके, 2 cos alpha यहां रख दीजिए, वाकि तो unit vector है, तो 4 cos square alpha की value, sorry, 1 minute, 4 cos square alpha, 4, 8 cos square alpha की value, 3 आ गई भाई, 8 cos square की 3 आ गई, answer यही पूछा हुआ है, कितना easy question आया है, देख advanced में, इस तरह का concept, mains में भी तुम्हें दिख सकता है, इस वाद ध्यान रखना ऐसा कुछ दिख सकता है, mains में, 3 का linear combination बना हुआ है वो, easy था, repeat कर दो sir, I couldn't understand, देख भाई, धीरे धीरे सुन ले, a, b, 2 unit vector है, पहले मैंने क्या किया, c को whole square किया, x square, a square हुआ, a square को 1 ले लिया, क्योंकि mod a 1 है, mod v b 1 है, unit vector है, y square, a cross b का whole square, 2 a dot b 0, क्योंकि a dot b 0 दिया है, b dot c b 0, ये भी 0 आएगा, ये भी 0 आएगा, stp की वज़ा से, फिर मैंने देखा, क्योंकि a dot b 0 है, मतलब theta 90 है, तो a cross b में भी mod a, mod b 1 1, sin 90, ये भी 1 ही हो जाएगा, इसको 1 कर दिया, 4 equal to x square plus y square plus 1, x square plus y square, बराबर 3 आ गया, ठीक है, इसके बाद मैंने कहा, मुझे आगे दिया, vector c को same angle है, a and b से, तो मैंने c का dot भी दे ले लिया, a dot a बचेगा, बस ये 0, b dot a 0, a cross b dot a 0, तो c dot a सिर्फ x बच जाएगा, a dot a तो 1 है, क्योंकि c dot a x हो गया, mod c 2 है, mod a 1 है, तो 2 cos alpha हो गया, s a c dot b b 2 cos alpha हो गया, यहां रख दे बेटा, बहुत easy बन गया, चलिए, अगला देखते हैं, 2024 का अगेन, जेई मेंन का एक question, तर internal angle by sector property बता दो, question आया था, भाई देख, तेरी बात सकते हो गई, मान ली गई, यही question निकला अगला, consider a triangle a b c, जिसमें 3 vertex दिये है, if the angle by sector of angle b a c, b a c का जो angle by sector है, meets the line b c at d, ठीक है भाई, 1, 3, 0, 1, 3, 2, minus 2, 8, 0, 3, 6, 7, यह angle by sector है, ठीक है, तो angle by sector की property क्या होती है भाई, दस्वी क्लास में बताई जाती है, angle by sector जो है, base को divide करता है, इसी case ratio में, मतलब, base का जो ratio है, b d is to d c, वो same होता है, a b is to a c के, यह होती है, angle by sector थियो, और हम बसको लियाद रखना, कि angle by sector, base को divide करता है, in the ratio of sides, ठीक है, उच्छा क्या है, length of projection of a d on a c, projection तो निकाल लेंगे, पहले a d चाहिए, मतलब d k coordinates चाहिए, तो भई, section लगाऊंगा, a b distance से निकाल लेता हूँ, a b distance, formula, तो नौ चार, 13 प्लस पच्चिस, 38, ऐसे ही a c निकाल लो, क्यों निकाल रहा हूँ यह, ताकि यह distance निकाल लूँगा, तो यह ratio आ जाएगा, base का section लगा के d निकलाएगा, a c निकाल लेता हूँ, 2 square plus 3 square plus 5 square, same ही बन गया, in fact, root 38 ही बन गया, यही तीनों term बन गयी, यानि ये भी ऐसी बराबर है बेटा, यानि कि अगर ये भी ऐसी बराबर है, तो b d और d c भी इस particular question में बराबर हो गई, बहुत ही बड़िया question बन गया, कि भई ये तो, ये दोनों sides बराबर बन गया, यानि d midpoint हो गया, तो d के coordinates, निकालना है ac पे तो ad vector निकाल लो, ad vector हो गया, ad vector, final minus initial, minus half i cap, plus 4 j cap, 7 by 2 minus 2, 7 by 2, होता है 3,5, तो 1,5, 3 by 2 k cap, और ac पर निकालना है, ac vector है हमारा, 2 i cap, minus, sorry, plus 3 j cap, plus 5 k cap, तो ad का projection ac पर, यानि ad dot ac cap, यही तो होता है भई, आज बताया था, यही तो value निकालनी है, ad का projection ac पर, ad dot ac cap, जल्दी से dot लो, तो minus 1 plus 12, plus 15 by 2, अपन इसका magnitude, root 2 square 3 square, 5 square, 3 square, 5 square 38 आया था, तो 11 plus 15 by 2, upon root 38, 20 और 15, 37 upon 2 root 38, a option बन गया, a option बन गया, आपका calculation है यार, बस देख, calculation तुने अच्छी तरह कर ली, तो फिर इसमें कुछ भी नहीं है, देख लो, वोई projection, वोई dot product, cross product, STP, VTP, चार्च पाच चीजे हैं, इन ही को घुमाते रहेंगे, बार बार, ठीक है, dot, cross, projection, ये तीन, और एक linear combination, चार, फिर उसके बाद, triple product से related, STP, VTP, 6 concept बस, 6 concept पर ही, बार बार question घुमे जा रहे हैं, चलो, एक ये देखते हैं, इस बोथ vector and 3D covered नहीं, अभी तो 3D शुरूई नहीं करी हमने, 3D को हम अलग से करेंगे, one shot एक अलग करेंगे, 3D का, भी vectors पहले अच्छी तरह पढ़ लो, फिर 3D भी तुमें अच्छी तरह से करवा दूँँगा, चलो, A और B vector दिया है, C फिर से दिया है, 3 vector B cross A, equal to C cross A, angle between C and the vector, this is theta, C निकालना है, फिर वोई बिटा, भी vector equation solve करनी है, देख, A दिया है, B दिया है, C निकालना है, B cross A, is C cross A, ठीक है, angle between C and the vector, this is theta, then the greatest integral is then, समझ गए, अब क्या करें देख, C निकालना है, है ना, क्या करना है, C निकालना है, तो देखो, इसके दो तरीके, एक तो वही VTP बनाए, कि किसी से cross करें, उससे भी आ जाएगा, देख, ऐसा नहीं है, उससे नहीं आएगा, बट इसका एक better approach भी होता है, हर बार नहीं लगता हो, क्योंकि ये दोनों में देख, ये same दिख रहा है मुझे, जिस question में same दिखेगा न, मैं एक चीज़ और लगा सकता हूँ, देख, VTP तो करी सकता हूँ, दोनों तरफ cross with, A cross with B करके, किसी से भी try कर सकता हूँ, कि दो ये vector given है, A और B, बिल्कुल, बट इसमें आप क्या कर सकते हो, देखो, क्योंकि ये दोनों vector same है इदर, एक trick और लगा सकते हो, B minus C, cross A बन गया है, ऐसा कुछ लिख लिए इसे, है ना, B minus C cross A 0 लिख लिए बिटा, आज बताया था, अगर ये 2 का cross 0 है, मतलब वो parallel है, आज ये trick बताई थी तुझे, बोला भी था, J के सवाल में use होगा, कि B minus C cross A, तो यानि B minus C, is collinear with, A, क्योंकि A के साथ collinear होगा, तभी तो cross product 0 आएगा, और collinear का मतलब होता है, lambda time से, तो B minus C lambda time से हो गया, आया ना मज़ा, हम, B minus C lambda time से, तो यानि की, C की value एक तरह से, C की value तुमारी एक तरह से क्या बन गई, B minus lambda A बन गई, B minus lambda A बन गई, C की value, ठीक है भई, अब lambda निकालने के लिए क्या करूँगा, वो देख, यह दिया हुआ है, तो डाल दें हाँ पर बस, C की value थी, 4i cap, plus C2 j cap, plus C3 k cap, equal to B minus lambda A, B था यह, plus lambda, plus lambda A vector, I, J, K, so coefficients compare करना है और कुछ भी नहीं, 4 है I cap का, इधर से है lambda minus 1, so lambda हो गया 5, similarly J cap का इधर से है C2, और इधर से है lambda minus 8, lambda तुमारा 5 था, तो C2 हो गया minus 3, and K cap का C3 है, 2 plus lambda, lambda तुमारा 5 था, तो C3 हो गया, तुमारा 7, देख रहा है कितनी प्यार से आ गया, बहुत fast हो गया, इससे यह trick कब लगा नहीं है, जब जो cross में equation दी है, बुसरा vector या, एक vector उनमें से same हो रहा है, तो fast trick लग जाती है, यह भी एक trick है, ठीक है, इसको पिछले में दिखाता हूँ भी कहा लग सकती थी, पहले इसको solve कर लेते हैं, complete, आगे क्या पूछा था भई, C vector तो निकल आया बस, C vector हो गया, 4i cap, minus 3j cap, plus 7k cap, हमें पूछा गया, इसके और इसके बीच में angle निकालना है, एक नया vector d दे दिया है, 3i, 4j, k, C dot d देखो क्या है, C dot d, 4, 3s are 12, 4, 3s are 12, 7 है C dot d, 7 बच गया बेटा, और cos theta का formula, तुम सबको पता है, C dot d upon mod C, mod d, cos theta, C dot d, 7 upon mod C, mod d, 3 square, 4 square, 1 square, तो 7 upon, कितना हो गया, 25 और 49, root 74, into 26, ये cos theta आए बेटा, बट हमें निकालना है, tan square theta, तो इसका उल्टा कर ले, sec theta आजाएगा, राइट, तो sec theta हो गया, root 74, 4 into, root 26, by 7, sec square theta, एक तरह से आगया, but tan square theta, पुछा है, तो वो होता है, sec square theta, minus 1, यहां से निकाल लेना है, ये रब, जो भी आएगा, tan square theta का, gif, पुछा गया है, तुम से, हम, तो बेटा देखो, इसमें क्या था, ये trick लगी, क्योंकि ये दोनों में, AA सेम था, और कहां लग सकती थी ये, दिखाता हूँ देख, जिस question में, हमने already, एक में VTP से किया था, वहाँ पर भी ये लग सकती थी, जहाँ पर भी, सेकेंड वेक्टर सेम दिखेगा, देखते हैं, कहां था, कहां था भई, इसमें था ये देख, इस वाले में भी ये trick लग जाएगी, क्योंकि यहां B और B सेम है, तो इसका alternate method हो जाएगा, देख, एक तो ये हो गया, cross करके, एक method to ये हो सकता था, कि तुमने P cross B minus C cross B equal to 0 लिख दिया, और P minus C cross B 0 रख दिया, यानि अगर ये दोनों का cross 0 है, यानि P minus C को lambda times B कर सकता हूँ, तो P को C plus lambda B लिखकर भी कर सकता हूँ, ऐसे भी question, आप शुरू कर सकते हो, दोनों trick आने चाहिए बेटा, क्योंकि अगर ये दोनों में last वाला same हो रहा है, तब ये trick हर बार लग जाये करेगी, एक vector basically same हो रहा है, पहला वाला भी हो जाये, कोई दिक्कत नहीं, बट कई बार नहीं होता same, देख जैसे इस वाले में भी same हो रहा था, एक एक B और B था, इसको पलट दे, माइनस करके तो B भी same हो जाएगा, इसमें भी ये trick लग सकती थी, राइट, कहां नहीं लगती सर, होट जगा नहीं लगेगी, तो जहां पे same आगया, वहां लग जाएगी, जैसे इसमें नहीं लगती हो trick, यहाँ पे कहीं ही नहीं वैसी equation में, वैसा कुछ है नहीं, इसलिए नहीं लगी वहाँ पे, ठीक है, I hope समझ गए हो, कब यह वाली trick लगानी है तुम्हें, चलिए, वापस आजाते हैं इस question पर, वापस आजाते हैं, हम, चलो भई, अगला सवाल देखते हैं, 2024 का, फिर से एक vector equation दिये, देखो, A दिया हुआ है, B दिया हुआ है, C बी अ वेक्टर, such that A cross C बराबर B है, फिर से देख, कहने को इस question को बोल देंगे, कि भई, नहीं है, जे, उसका question ही नहीं है, अच्छा, इसकी value पूछी है, A dot C cross B, थोड़ा सा दिमाग लगाने की कोशिश कर रहा हूँ, A dot C दिया हुआ है, 3, ठीक है, समझ गए, सोच रहूं, थोड़ा सा यार, क्या किया जाए, कुछ अच्छा सा, तो देखो, इसको अगर खोलेंगे, A dot C cross B, minus A dot B, minus A dot C, है ना भई, A dot C तो मुझे दिख रहा है, या 3 दिया हुआ है, ये value तो 3 दिया है, A dot B, वो भी निकल जाएगी सर, यहां से, A dot B, जो है निकल जाएगी, A dot B हो गई, 3 minus 6 plus 3, मज़ा आई आगया, 0 बन गई, ये वाली चीज तो, 0 बन गई, तो यानि, A dot B, तुम्हारा एक तरह से 0 हो रहा है, A dot B, तुम्हें 0 दिया हुआ है, ठीक है, अब ये पूछा हुआ है, A dot C cross B, minus 3, एक तरह से, A dot C cross B, minus 3, भी पूछा हुआ है, हम, समझ गया, समझ गया, तो देखो, dot C cross तो, interchange कर सकते हैं, है ना भई, एक सेकेंड, तो data में, हम, सर प्रिवियस question में, lambda minus 5 होगा, अरे ऐसा क्यों कह रहा है, पूरा तो solve कर दिया, पूरा answer आगया, तो उसमें लगा हुआ है, चो lambda minus 5 होगा, ये बता, चो, C equal to, B minus lambda A हुआ, C equal to B minus lambda A, तो C equal to B, B की जगा ये, ओह, सही बोल रहा है भई, बता देता हूँ, क्योंकि एक तरह से समझ ले, हाँ, ये समझ ले कि मैंने minus lambda को नया lambda माल लिया, समझ रहा है, ये तो मैं करी सकता हूँ, इसको minus lambda A बोल दिया, बोल दिया, lambda को minus lambda A इसे replace कर दिया, फरक थोड़ी पढ़ रहा है, lambda तो एक constant ही था ना, तो minus lambda भी तो एक constant होगा, इसलिए मेरे answer में कोई गलती नहीं है, तहीं बोल रहा है, lambda अगर मुझे यह minus लेना होता, तो minus 5 आता, बट मैंने यह plus कर दिया, lambda कोई फरक नहीं पढ़ता, lambda 5 आएगा, last में क्योंकि c1, c2 भी उसी के हिसाब से निकाले हैं, तो बिल्कुल सही आएगा, तो मैं अगर लग रहा है, lambda minus 5 रख लो, बट यहाँ पर फिर minus लगा देना, ultimately same आएगा, कोई फरक नहीं पढ़ेगा, ठीक है, same आएगा, में गड़बड क्यों है, गड़बड इसलिए लग रही है, देख, dot खोला, a.c cross b, minus a.b, वो तो 0 है, minus a.c, वो तो 3 है, अब dot cross तो interchange हो सकता है, dot cross interchange हो सकता है, तो a.c.b लिख सकता हूँ इसको, बट a.c तो मुझे b दिया हुआ है, यह क्या मतलब हुआ है, अच्छा, b.b बन गया, ठीक तो है, तो यह b हो गया, और b.b बन गया, आतो गया, b.b अब यहां से निकाल लो, b.b का मतलब हो गया, odd b whole square, 3 square plus 3 square plus 3 square, 27 minus 3, 24, देख किता फास्ट आ गया, यह वाला answer, पास्ट हो गया, क्यों क्योंकि मैंने इसमें, यह trick लगा दी, dot cross interchange करते ही, मेरे mind में आया, क्योंकि एक cross cdA, बाकि vtp से भी हो जाएगा, इसमें cross with b कर ले, cross with a, जो भी करना है, से भी answer आएगा, यह fast method है, यह वाला fast method है, देख लेते हैं, प्लाद कर लेते हैं, पहले linear combination वाला, जो मैं तुम्हें कह रहा था, linear combination वाला, बढ़ो question देखो, linear combination हिंट भी दे दी देख, ओक्यू को उसने पहले ही, alpha u प्लस, beta v करके दे दिया है, और सब के magnitude वेता, क्योंकि radius होंगे, बराबर होंगे, यह 45, यह 45, mod u, mod v, सब बराबर, radius के, ठीक है, अब क्या करूं सर, तो देख, oq vector dot with u, dot with u, dot with oq ले लो, जैसे अच्छा लगे ले लो, oq ले लो पहले, oq dot oq, mod oq square, alpha u dot oq, plus beta v dot oq, oq square तो r square है, तो equation बनानी है, बस और कुछ नहीं, q dot oq, देख, u dot oq, क्योंकि 90 एंगल है, यह वाला सीधे 0 हो जाएगा, इसलिए मैंने लिया यह वाला, beta into, v dot oq, r, v और oq के बीच में एंगल 45 है, cos 45, तो r square कट गया, तो beta equal to 0, beta equal to 0 आगया, है ना भई, नहीं सॉरी, beta 0 कैसे आगया, क्या कर रहा हूं मैं भी, यह 1 है, beta cos 45, तो beta तुमारा root 2 आगया, beta, beta जो है root 2 आगया, ऐसे यह alpha निकाल ले अब जल्दी से, beta निकाल लिया, alpha निकालेंगे, जैसे dot with मैंने oq लिया, किसी और के साथ dot ले ले, dot with suppose, dot with suppose मैं कर देता हूं, q कर ले, q के साथ कर लेते हैं, v के साथ कर लो, फरक नहीं पढ़ता, oq dot u, 0, alpha u dot u, r square, beta, v dot u, v dot u, यह v है, यह u है, तो r square cos 45, beta root 2 था, यह root 2, root 2 भी 1 by root 2 कट गया, so alpha तो plus 1 बराबर 0, so alpha minus 1 हो गया, alpha minus 1, beta root 2, alpha and beta square are the roots, beta square 2 हो गया, minus 1 and 2 किस किस के root है, sum of roots देख लो, minus 1, a option दिख रहा है, sum minus 1 product, sum minus 1 का 1 हो गया, sum to, minus 2 और, minus 1 और 2 का sum 1, product minus 2, b option, b option सही हो गया, ठीक है भाई, linear combination का सीधा सीधा सवाल, यह सब बेटा scoring है, वह वाला question है, जो मैं तुम्हें कह रहा था, कि मैंने छोड़ दिया, बट जेई में आ गया था, वही वाला question है, यह, यह वाला तो homework में करना, अब यह वाला ज़्यादा मुश्किल नहीं है, असान सा आया था, यह वाला अब आप बेटा homework में निप्टा सकते हैं, ठीक है, सार, how to prepare for IIT from class 10th starting, maths कर ले बेटा थोड़े अच्छे लेवल की, अपने आप तेरी बढ़िया हो जाएगी, 11, 12 में, जेई की तैयारी, 10 में अगर maths थोड़ा, 10 से भी plus level का अच्छी किताब है, plus 11 का भी थोड़ा सा अगर कर लोगे, trigonometry, quadratic, equations, baby curve, modulus, यह सब कर लोगे, तो तुम्हें easy रहेगा, हम, तर last question बता दीजिए, ले बेटा, last question बड़ी देर से तू रो रहा है, बता देता हूँ, यह वाले में तेर को दिक्कत हो गई ना, क्योंकि मैंने बड़िया trick लगा थी, पहले तो dot खोल दिया, a dot c cross b, a dot b, a dot b देखा, 0 आ रहा है, a dot c दिया था 3, तो यहां 3 लिख दिया, फिर इसमें मैंने देखा है, a dot c cross b बन रहा है, बट यहां a cross c जैसी चीज दी थी, तो मेरे mind में आया, क्यों न, dot and cross को interchange कर लिया जाए, कर सकते हम, stp में, a cross c dot b, by the way, देख लो भाई, 2024 का सवाल है, कैसे, कौन कह रहा है कि stp नहीं है, syllabus में, a cross c को b लिख दिया, b dot b, b dot b थो mod b square होता है, वो यहां से निकाल लिया, mod b square आया, 27, 27-3, 24 हो गया, चलो भाई, अब last के थोड़े इस type के question करा देते हैं, आज कल ऐसे कई बार आ रहे हैं, statement 1, statement 2 वाले, j main के अंदर, ये दो question करेंगे, last अब बिल्कुल, ठीक है, एक ये वाला, और एक ये वाला, बिल्कुल similar से हैं, statements दो दिये हैं, कौन कौन से true है, ये बताना है, ठीक है भाई, चलो इधर देखो, a cross b की value 2 है, फिर से इसको square करने का अबन कर रहा है, दिल्कुल करेंगे सर, square a cap plus b cap, plus 2 a cross b, का magnitude 2 दिया है, तो वही a b c का, a plus b plus c में लगाएंगे, a square 1, ये भी 1, 4 a cross b whole square, plus 2 a dot b, b dot c वाला 0, c dot a वाला b 0, equal to 4, squaring both sides कर दिया मैंने, अच्छा, अब अगर मैं angle theta माल लेता हूं, theta तो दिया ही है, चलो अच्छी बात है, तो 1 plus 1, 2 plus 4, 1, 1 sin square theta, plus 2 cos theta, 4 sin square theta, plus 2 cos theta, अच्छा, ये 4 उधर ले जाओ न, 2 plus 2 cos theta, equal to 4, basically theta में एक equation बन गई, जिसको solve कर लोगे, 2 plus 2 cos theta, is 4 cos square theta, पाट दो, ये बन गई, बेटा equation, एक quadratic equation सी, T में बन गई, हाँ, सर, नीट वाले देख सकते हैं क्या, देख तो बेटा, कोई भी सकता है, बात ये समझ भाहेंगे क्या, बहुत basic से, अगर तूने नहीं पढ़ा है, तो दिक्कत होगी, तो ABCD vector की आनी चाहिए, तभी समझ पाएगा, तो 2T plus 1, into T minus 1, तो T की value, minus half और 1, T1 नहीं लूँगा, क्योंकि वरना cos theta, T को क्या माना था, cos theta माना था है, तो cos theta कभी 1 नहीं हो पाएगा, क्योंकि angle 0 से πाई के बीच में दिया है, cos theta minus half हो गया, cos theta minus half हो गया है, मतलब angle between vectors, बेटा, minus half आ गया है, मतलब 120 degree आ गया, angle between vectors, अब statement 1 कह रहे हैं, 2 A cross B का mod, अच्छा, चलो statement 1 की बात करते हैं, 2 mod A cross B, क्या सेम है, mod A minus B के, उसको squaring both sides करके देखते हैं, 4 A cross B का square, A square plus B square, minus 2 A dot B, 1 into 1 sine, square 120, क्योंकि theta तुमारा 120 आया था, राइट, क्या ये इसके बराबर आएगा, देखते हैं, 1 plus 1 minus 2, into minus half, तो ये तो, 1 plus 1 plus 1, ये तो 3 आ गया, क्या ये 3 आ रहा है, चेक कर लेते हैं, 4 into 3 by 4, बिल्कुल ये भी 3 आ रहा है, ये भी 3 आ रहा है, यानि कि LHS equal to RHS, statement 1 तो true आ गया है, statement 1 तो true आ गया है, जी, चल, अगला देखते हैं, statement 2, projection of A on A plus B, projection वोई रोद होके, वोई दो concept, तो A cap का projection on A cap plus B cap, क्या होता है, this dot this upon mod this, है न, ये तो होता है, projection of A cap on this, is half check करनी है, तो A dot A, plus A dot B, upon mod A plus B, A dot A तो 1 है, और ये minus half है, mod A plus B देख लेते हैं, क्या है, तो mod A plus B निकालने के लिए, फिर से इसको squaring both sides कर दो, 1 plus 1 plus 2 A dot B, इसकी value थी minus half, तो A plus B की value, तो 1 ही आ गई यहां से, इसको 1 नीचे रख दो, तो half upon 1, half आ गया, यानि की बेटा, ये चीज जो projection है, ये भी half है, सही है, तो both statements 2 आ रहे हैं, C option correct हो गया, C option तुमारा correct हो गया, ठीक है ना भई? जी हाँ, तो इस तरह का statements वाले थोड़े लेंदी जरूर होते हैं, बट कर सकते हो आप, चलिए, लास्ट सवाल है अब आज का, काफी सारे कर लिए हैं, आज हमने कितने सारे PYQ तुमें करा दिये हैं, मैंने 22 के, 23 के, 24 के, 24 के तो सारे ही करा दिये, 22 के भी almost 80% करा दिये हैं, 23 के थोड़े कम करें हैं, वो तुम कर सकते हो practice में, ABC is a triangle, अब triangle की बात कर रहे हैं, तीन साइड्स दी हुई है, ये वाला BC जो है A vector है, ये B vector है, और ये C vector है, ठीक है सर, तो closed figure बन रही है, A plus B plus C तो 0 होगा, ऐसे situation में तुम्हें पता है, A plus B plus C, 0 होता है बेटा, है न, आगे क्या लिखा है, अच्छा, statement 1 बड़ा खतरना के भाई, mod C निकालना है, और इसका mod निकालना है, चल देखते हैं, पहले mod C के लिए क्या करेंगे, C को minus of A plus B लिख लेंगे, बट A dot B तो दिया नहीं, न, क्या दिया है, B dot C दिया है, तो एक काम करते हैं, B plus C को minus of A लिख लेते हैं, समझा, ताकि B dot C create हो, अब इसको squaring both sides कर लेता हूँ, B square plus C square, plus 2 B dot C, is A square, C square कितना है, 12, C square तो निकालना है, B dot C 12 दूनी 24, A square है तुमारा, 37, 72, तो मौड C square आ गया, 12, 36, 36 गया, 36 हो गया, तो मौड C तो 6 आ गया, मौड C तो तुमारे पास 6 आ गया, ये वाली value 6 आ गयी है, ठीक है भाई, चल, अब देखते हैं जरा, ये भी तो निकालना है सरी, ये क्या खतरनाक सी चीज़ है, चल, इसका भी देखते हैं, मौड A cross B, plus C cross B, तर ये दूसरा वाला सेम है, तो इसे common निकाल लो, A plus C, cross B जैसा लिखा है, फाल तू डराने को लिखा है, देख, B तो मैंने बाहर common निकाल लिया, और A plus C तुमारा, माइनस 6 होना चीए था, ये तो गलत दिया है, इनोंने, तो statement 1 तो false हो गया, क्योंकि हमारी इसकी value 0 और इसकी 6, तो minus 6 आ रहे ही है value, अब statement 2 की बात करते हैं जरा, angle A C B, A C B, A C B, ये वाला, तो ये तो cosine rule से ही आ जाएगा भाई, cosine rule से ही cos C की value आ जाएगी, cos C होता है, B square plus A square minus C square upon 2 A B, है न, cosine rule लगा दिया, देख मैंने सीधे सीधे triangle में, B square का value 12, A square का value 72, C square का value 36, upon 2, 6 root 2, 2 root 3, यहां से calculate कर लीजे, calculate कर लीजे भई, 36 और 12 हो गया, 48, 48 upon, 6, 4 जा, 24 root 2, root 3, 24, 2 जा, 48 root 2 कटा, so root 2 upon root 3 आ रहा है मेरा तो, root 2 upon root 3, ये वाला statement हो, बिलकुल सही है, so only S2 is true आ रहा है, statement 1 false आया, statement 2 मेरा true आया है, बढ़िया question, again, थोड़ी सी cosine rule लग गया यहां पर, देख लिजे भई, ठीक है, हो गया है देखो, हो गया है, तो आज के class में मैंने तुम्हें vectors काफी basic से लेकर, पूरा advance level तक सारा करा दिया है, एक बार quick recap दे रहा हूँ, तमरी क्या-क्या तुम्हें इसमें है, देखो, समरी में अगर तुम देखोगे, तो हमने सबसे पहले collinear vector पढ़े, collinear vector क्या होते हैं, जिसमें a को lambda times b कर देते हैं, उसके भी सवाल आते हैं, ठीक है, उसके बाद हमने dot पढ़ा, dot, dot के अंदर हमने एक बहुत important पढ़ी, बात पढ़ी, projection, scalar projection, vector projection, ठीक है, एक समरी दे रहा हूँ, ताकि तुम्हें पता रहे, क्या क्या पढ़ना है, फिर हमने cross product पढ़ा, cross product पढ़ा, उसके अंदर हमने area of parallelogram, area of general quadrilateral, यह सब पढ़ा, है न, और उसके बाद हमने क्या पढ़ा, linear combination पढ़ा, linear dependence या linear combination, x a plus y b plane में, 3D में, उसके बाद बेटा हमने क्या पढ़ा, stp पढ़ा, very very important, stp, scalar triple product, फिर हमने vector triple product पढ़ा, फिर हमने four vectors का product पढ़ा, फिर हमने vector equation solve करनी सीखी, जिसमें, vtp, stp की मदद से बना के, हमने एक unknown vector को solve किया, काफी सारे questions में, और last में हमने PYQ करें, तो देखा जाए, तो यही 6-7 concept, actually 7 वा तो question ही है, 6 concept है main least chapter के अंदर, जैसा कि मैंने आपको बोला था, ठीक है, तो इसको दुबारा से अच्छी तरह revise कर लो, यह 8-10 question और लगा लो, बहुत हो जाएगा, बहुत जादा इसमें जाने की ज़रुवत नहीं है, यह नहीं कि बैठके 2-4 घंटे बिलकुल, या पूरा-पूरा दिन लगा रहे हो vectors में, vectors में आपको बहुत सारी practice की ज़रुवत नहीं है, जितनी class में करा दी है, इसको पढ़ लीजिए अच्छी तरह सारे questions complete कर लीजिए, और 15-20 questions भी और अगर आपने लगा लिए, काम चल जाएगा, आपका question हो जाएगा, इसी के around ही question बनने वाला है, अरे यार, कैसी बात कर दी बेटा, closed figure है न, physics में भी तुझे बताई जाती है, closed figure जब भी बनती है, vector से resultant zero हो रहा है, ultimately वहीं पहुँच गए, तो वापस से sum of vector zero होगा, ठीक है, चलिए, तो आप जाने का समय आ गया है बच्चों, जाने का समय आ गया है, मज़ा आया आज के lecture में बताओ, मंजल सीरीज में जो हमने पढ़ाई करी, आज vectors को काफी depth में in depth, और एक-एक question मैंने तुम्हें कराया है, मुझे तो बड़ा मज़ा आया, तुम्हें कैसा लगा पढ़ने में, I am sure अच्छा लगा होगा, इसी तरह से बच्चों बहनत करते रहेना, 3D geometry का part आगे मैं करवाऊंगा, मिक्स करने का कोई मतलब नहीं था, क्योंकि बहुत जादा फिर आपका खिचडी मज़ जाती, 3D को हम अलग से detail में करेंगे, पुरा main advance का पूरा करेंगे, उसके अंदर भी बहुत मज़ा आएगा, मिलेंगे बच्चों अब हम लोग अंजिल में आगे, की तरह से, पढ़ते रहो, मेहनत करते रहो, और success तुम्हें बिटा जरूर मिलेगा, बस effort करने की बात है, देख जितना effort करेगा, life में उतना successful होता जाएगा, अभी भी काफी बच्चे पूछ रहे थे, कि सर, words के बाद अब मैं दुबारा से लगा हूँ, क्या अभी भी time sufficient है, अगर मैं 5-7-8 chapter भी करके चले जाऊं, तो भी चल जाएगा, देख हो जाएगा, अगर अभी भी महिना भर है, last महिने में अगर तुमने 5th gear पे गाड़ी चलाई, 100% अपना दिया, 12-12, 15-15 घंटे एक दिन में पढ़ाई करी, तो अभी भी हो सकता है, बढ़ी या नंबर आ जाएं, अंजल सीरीज के जो आपने lectures मिस करें हैं, उसको देखिए दुबारा से revise करिए, या पहले कहीं नहीं पढ़ा हुआ है, तो आप उसको पहले पढ़ा हुआ है, तो अपने notes में से revise करिए, questions लगाई है, थोड़े बहुत PYQs लगाई है, यही तरीका है बेटा, देख और कोई तरीका नहीं है, ठीक है? चल बेटा, तो अब मिलते हैं हम लोग, अगले lecture में बच्चों, तिल देन टेक केर, गुडबाई, लव यू आल, सी यू. झाल, सी यू.